जेस्टी के बारे में समझने से पहले हमें टैक्स के बारे में समझना होगा कि टैक्स क्या होता है सरकार को देश की प्रगती के लिए जैसे सड़क, पुल, स्कूल, अस्पताल, आधी के निर्मान के लिए विकास की योजनाओं के लिए, देश की सुरक्षा के लिए रक्षा उपकरनों, हतियारों को खरीदने, बनाने के लिए इसे तरह अन्य सभी क्षेत्रों में काम करने के लिए धन की आवशक्ता होती है इसलिए सरकार प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से देश के नागरिकों से धने कठा करती है, इसे टेक्स कहते हैं भारत में दो तरह के टेक्स लगते हैं, डिरेक्ट टेक्स यानि प्रत्यक्ष कर और इंडिरेक्ट टेक्स यानि अप्रत्यक्ष कर Direct Tax से तातपर ऐसे Tax से है जो सरकार सीधे हमसे वसूल करती है जैसे Income Tax, Gift Tax, Wealth Tax Direct Tax को समझने के लिए हम आपको Income Tax का उधारन दे रहे हैं Income Tax हमारी आय के उपर लगने वाला Tax है इसके अंतरगर्द हमें किसी निश्चित सीमा के बाद हमारी जो भी आय होती है उस पर किसी निश्चित दर से सीधे सरकार को Tax देना होता है Indirect Tax से तातपर ऐसे Tax से है जो सरकार सीधे हमसे वसूल नहीं करती बलकि जब हम कोई वस्तु खरीदते हैं या किसी से कोई सेवा यानि सर्विस लेते हैं और उसके बाद वो व्यापारी या सर्विस प्रोवाइडर जब हमें उसका बिल देता है तो उसमें माल या सर्विस के मूले के साथ कुछ Tax भी जूडता है और बाद में वो व्यापारी या सर्विस प्रोवाइडर हमसे वसूला गया Tax सरकार को देता है इस तरह के Tax को Indirect Tax कहते हैं इसके अंतरगत GST, Way, Excise Duty इत्यादी आते हैं चलिए आप समझते हैं GST क्या है GST का फुल फॉर्म है Goods and Services Tax ये तीन शब्दों से मिलकर बना है Goods यानि माल या वस्तुएं Services यानि सेवाएं और Tax यानि कर इस तरह से Goods and Services Tax का मतलब हुआ माल या वस्तुओं और सेवाओं पर लगने वाला कर अब सवाल ये है कि वस्तुओं और सेवाओं पर तो पहले से ही Tax लगते आ रहे हैं तो फिर GST की जरूरत क्यों पड़ी और इसे क्या लाब है तो इसको लगाने के कुछ मुख्य कारणों को समझ लेते हैं पहला कारण है GST लागू होने से पहले हमारे देश में व्यवसाई की प्रकृती के हिसाब से राज़य सरकारे और केंद्र सरकार कही तरह के Tax लगाती थी इन्हें समाप्थ करके एक Tax लगाना था सरकार ये Tax किस तरह लगाती थी इसे समझने के लिए हम व्यवसाई को तीन मुख्य श्रेणियों में बाट रहे हैं पहली श्रेणी है Manufacturers ऐसे डीलर्स या कमपनिया जो कच्चा माल खरीद कर उससे उप्योग करने लायक माल या वस्तूओं का निर्माण करते हैं और फिर उस तैयार माल को अपने व्यापारियों या ग्रहकों को बेशते हैं तो इस प्रकार के डीलर्स या कमपनिया Manufacturers की श्रेणी में आते हैं दूसरी श्रेणी है Traders की Traders से ताथ पर ऐसी कमपनियों या डीलर्स से हैं जो केवल माल का व्यापार करते हैं यानि तैयार माल खरीदते हैं और प्रॉफिट लेकर उसे बेश देते हैं यहाँ पर माल से ताथ पर ऐसी वस्तू से है जिसका हम व्यापार करते हैं जैसे कोई व्यापारी कपड़े का व्यापार करता है तो कपड़ा उसके लिए माल है तीसरी श्रेणी है Service Providers की Service Providers से ताथ पर ऐसी कमपनियों से हैं जो केवल सेवा यानि सर्विस देने का काम करती हैं जैसे टेलीकॉम सर्विसेज, ट्रांसपोर्ट कमपनिया, एडविटीसमेंट सर्विस, इंस्टॉलेशन सर्विस आदी तो इस परकार से हमने देखा कि काम के आधार पर व्यवसाय को तीन श्रिनियों में बाटा जा सकता है जब भारत में GST लागू नहीं हुआ था तो उस समय कमपनियों या डीलर के नीचर और माल के आधार पर अलग-अलगतर हके टेक्स लगते थे सर्विस प्रोवाइडर पर सर्विस टेक्स इत्यादी सरकार ने 1 जुलाई 2017 को इन सारे टेक्स को खतम करके इनकी जगह पर एक टेक्स GST लगा दिया इसमें अभी कुछ अपवाद भी हैं जैसे टीजल, पैट्रोल, शराब इत्यादी पर अभी भी वेट और अन्य टेक्स ही लग रहे हैं अभी इन्हें GST में नहीं लिया गया है पहले देश में कई तरह के टेक्स थे और हर टेक्स के लिए व्यापारी को अलग अलग काज़ी खाना पूर्ती करनी होती थी बलगे कई तरह के व्यापारी को जैसे मैनुफेक्टर्रेस को तो पर्चस टेक्स, एक साइज वेट, सेंट्रल सेल्स टेक्स सभी देना होते थे और इन सभी के लिए तरह तरह के कागजी रिकॉर्ड भी रखना पड़ते थे ये सब करना व्याफसाई करने वालों के लिए एक बड़ा भारी सिर्दर था जेस्ट आने के बाद इस तरह की अलग-अलग कागजी खाना पूरती खतम हो गई है अब व्याफसाई को सिर्फ जेस्ट का एक ही रिकॉर्ड रखना ह होता है साथ ही इसमें एक महत्वपुन बात ये है कि जेस्टी इतना सरल है कि इससे संबंदित सभी काम व्याफारी खुद बगेर किसी मदद के आसानी से कर सकते हैं अब हम आपको बताते हैं जेस्टी लगाने का दूसरा कारे इसकी अवधारना है वन नेशन वन टेक्स या जैसे कि पूरे देश में एक जैसी कर प्रनाली हो इसको भी हम थोड़ा विस्त्रत रूप से समझ लेते हैं हमारे पूरे देश में अलग-अलग राज्य सरकारें एक ही आईटम पर अलग-अलग दशेटासे टेक्स लगाती थी उससे ये होता था कि एक ही आईटम अलग-अ जमें अलग-अलग मुल्य पर मिलता था, जिस स्टेट में टेक्स रेट कम होता था, वहां माल का मुल्य भी कम होता था, और जिस स्टेट में टेक्स रेट ज्यादा होता था, वहां उस माल का मुल्य भी अधिक होता था, उधारन के लिए एक टीवी बनाने वाली कमपनी पूर में 25 प्रतिशत और मध्य प्रदेश में 15 प्रतिशत था तो ग्राहक को एक ही कंपनी का एक ही प्रडक्ट उत्तर प्रदेश में बारहा हजार पांच सो में और मध्य प्रदेश में 11500 रुपए में मिलता था GST लागू करके सरकार का उद्देश इस विसंगती को दूर करना था इस तरह के tax difference के कारण जिस state में tax rate कम होता था कई व्यापारी वहां से माल खरीद कर जिस state में tax rate ज्यादा होता था वहां बगैर बिल के माल बेश देते थे बिना बिल के माल बेचने से मतलब है tax चोड़ी करना और यही कारण था कि जिस राज्य में tax rate ज्यादा होता था वहां tax चोड़ी भी बड़े इस तरपर होती थी इसे भी एक उधारन से समझ लेते हैं कई व्यापारी मध्य प्रदेश से 11,500 रुपए में टीवी खरीते थे Ini उत्तर प्रदेश ले जाते थे ले जाने का खरचा 100 रुपए आता था और उस टी वी को 400 रुपए का मुनाफ़ा लेकर 12,000 रुपए में उत्तर प्रदेश में बेश देते थे और इस तरह टीवी बेचने पर वो बिल नहीं देते थे अब इसका बड़ा नुकसान उत्तर प्रदेश के इमानदार व्यपारियों को होता था जो कि 10,000 रुपए का टीवी और उस पर यूपी गवर्मेंट का 25 प्रतिशत वेट यानि 2500 रुपए कुल मिलाकर 12,500 रुपए में एक टीवी बेचते थे जबकि बिना बिल का टीवी 12,000 में बिक रहा था तो ऐसे में इमानदार व्यापारी का माल कैसे बिकेगा और बस यही कारण था कि इमानदार व्यापारी दु यही हाला देश के अन्य राजियों के भी थे जेस्ट आने के बाद देश के सभी राजियों में किसी भी प्रोड़क्ट पर लगने वाला टैक्स एक समान हो गया है अब आप देश के किसी भी राजियों में कोई भी प्रोड़क्ट खरी दें उस पर एक ही टैक्स रेट है ज से इमानदार व्यापारी भी खुश है और समान टेक्स होने से जिस प्रदेश में माल बिक रहा है टेक्स भी उसी प्रदेश की सरकार को मिल रहा है चलिए अब बात करते हैं कि GST नंबर किसे लेना आवश्यक है GST नंबर के लिए भारत सरकार ने देश की सब ही राज्यों को दो कैटेगरी में बाटा है नॉर्मल कैटेगरी और स्पेशल कैटेगरी पहले बात करते हैं नॉर्मल कैटेगरी की अगर किसी व्यापारी के माल का टन ओवर किसी financial year में यानि किसी वर्ष के 1 अप्रेल से लेकर के अगले वर्ष के 31 मार्ष तक की अवधी में 40 लाग का हो जाता है तो उस व्यापारी को GST नंबर लेना अनिवारे है इसी तरह सर्विस प्रोवाइडर के लिए टन ओवर की ये लिमिट 20 लाग रुपे की है इसके अंतरगत ये सभी राजे आते हैं इसमें तेलंगाना के डीलर्स को ये छूट दी गई है कि वे चाहें तो नॉमल कैटेगरी में जाएं और चाहें तो स्पेशल कैटेगरी में जा सकते हैं अब बात करते हैं स्पेशल कैटेगरी की अगर किसी व्यापारी के माल का टन ओवर किसी फैनेंशल एर में 20 लाग से अधिक हो तो उस व्यापारी को GST नंबर लेना अनिवारे है इसी तरह सर्विस प्रोवाइडर के लिए ये लिमिट 10 लाख रुपए है इसके अंतरगत पुदुचेरी, मिखाले, मिजोरम, त्रिपुरा, मनिपुर, सिक्केम, नागा लेंड, अरुनाचल प्रदेश और उत्तराखन ये सब राज्या आते हैं अब यहाँ पर आपके मन में एक सवाल आ सकता है कि टरन ओवर क्या होता है तो चलिए ये भी बता देते हैं आपके व्यापार में किसी भी फैनेशियल एर में जो टोटल सेल होगा यानि सभी तरह के सेल्स जैसे कैश सेल्स, क्रैडिट सेल्स मिलाकर चाहे वो टेकसिबल हूँ, चाहे एक्जेम्टेट हूँ या अनि किसी भी तरह के हूँ, इन सभी को मिलाकर उस वर्ष का टरन ओवर कहलाएगा उपरोक्त लिस्ट में आप अपने राज्य का नाम और बताए गए टरन ओवर को देखकर ये निर्ने ले सकते हैं कि आपको GST नमबर लेना ज़रूरी है या नहीं यदि लेना है तो किस कैटेगरी में यदि आपका टरन ओवर जो हमने बताया है उसके अनुसार नहीं है और फिर भी आप GST नमबर लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं अब हम आपको बता देते हैं कि GST registration के लिए कितने प्रकार की schemes हैं यदि आपको GST नमबर चाहिए तो उसके लिए आपको GST registration करवाना होगा GST registration की दो schemes हैं Composition scheme और Regular scheme आप अपनी बिजनस की ज़रूरत के हिसाब से इन में से किसी में भी अपना registration करवा सकते हैं। इन दोनों schemes को हम detail में बता देते हैं। पहले बात करते हैं composition scheme के बारे में। Composition scheme छोटे व्यापारियों के लिए है। इसे भी तीन भागों में बाटा गया है। पहला, manufacturers and traders, दूसरा, restaurant जहाँ पर alcohol serve नहीं किया जाता है। और तीसरा, service providers। अब आपको पहले बताते हैं manufacturer और trader के लिए composition scheme के बारे में। इसकी अंतरगत वो dealers आते हैं जो किसी भी तरह के माल का निर्मान करते हैं या व्यापार करते हैं। इसके अंतरगत आने वाले व्यापारी के turnover की अधिकतम limit किसी भी financial year में 1.5 करोड है। यानि उसका turnover 1.5 करोड से अधिक नहीं होना चाहिए। यहाँ पर एक बात ध्यान रखें कि North Eastern States यानि उत्तरपूर्वी राजियों और उत्तरा खंड के लिए ये limit 75 लाग रुपए है। और अब बताते हैं service provider के लिए composition scheme के बारे में। इस scheme में वो dealers registration करवा सकते हैं जो service देने का काम करते हैं। service provider के turnover की limit 50 लाग है यानि उसका turnover किसी एक financial year में 50 लाग से अधिक नहीं होना चाहिए। अब चलिए बात करते हैं उन नियमों की जो composition scheme लेने के बाद आपके company पर लागू होंगे। पहला नियम है इस scheme में आने वाला व्यापारी केवल अपने राज में ही माल बेच सकता है। यानि राज के बाहर माल नहीं बेच सकता। हाँ वो अपने राज से और दूसरे किसी भी राज से माल खरीच जरूर सकता है। दूसरा नियम है no ITC available यानि composition scheme में व्यापारी को कभी भी ITC मतलब input tax credit का लाब नहीं मिलता है। अब इसको समझने के लिए पहले समझना होगा input tax credit का मतलब क्या होता है। जब भी कोई dealer goods या service purchase करता है तो उस purchase पर GST भी देता है और जब वो government को अपना GST पे करता है तब खरीद पर दिये गए tax की छूट लेता है और इस तरह की मिलने वाली छूट को ITC यानि input tax credit कहते हैं। Composite dealer के मामले में purchase पर चुकाए गए tax की छूट नहीं मिलती। जैसे किसी Composite dealer ने 10,000 में एक टीवी खरीदा जिस पर अठारा सो रूपए GST दिया है। अब जब वो अपना GST भरेगा तो उसमें purchase पर दिये गए GST के अठारा सो रूपए की छूट नहीं ले सकता। तीसरा नियम है No GST Charge. Composition scheme में registered dealer जो भी sell करता है उस sell पर वो ग्राहक से GST वसूल नहीं कर सकता। यानि वो बिल में GST लगा कर goods और service नहीं बेच सकता। जैसे कि उसने 10,000 रुपए में एक TV खरीदा जिस पर 1800 रुपए GST चुकाया और इस तरह से उसने supplier को कुल 11,800 रुपए का payment किया और इसमें अपना profit 1200 रुपए जोड कर उस TV को ग्राहक को 13,000 रुपए में बेच दिया। अब वो इस 13,000 रुपए पर ग्राहक से किसी तरह का GST नहीं ले सकता। चौथा नियम है, composition scheme में manufacturer और traders को अपने कुल सेल का 1 प्रतिशत, restaurant जहाँ पर की alcohol serve नहीं किया जाता है उनको 5 प्रतिशत, और service provider को 6 प्रतिशत का GST अपने पास से भुक्तान करना पड़ता है। जैसा कि अभी हमने आपको बताया था कि composite dealer ने 13,000 में एक TV बेचा और यदि वो trader की श्रेणी में आता है, तो उसे 13,000 रुपए पर 1 प्रतिशत यानी 130 रुपए GST भरना होगा। और जैसा कि हम आपको पहले ही बता चुके हैं, ट्रेडर ये GST ग्राहक से वसूल नहीं कर सकता, ये उसे अपने पास से ही भरना होगा। पाच्वा नियम है, जैसे ग्राहक को मालुम पड़ सके कि उसने जिससे माल खरीदा है, वो composition डीलर है। च्छटवा नियम है, composition scheme में व्यापारी को quarterly यानि तीन माह में एक बार tax का भुगतान करना होता है। साथवा नियम है, composition scheme में व्यापारी को हर बिल का हिसाब नहीं रखना होता है, क्योंकि उसने ग्राहक से कोई tax ही नहीं वसूला है, तो फिर सरकार उससे प्रत्यक बिल का हिसाब क्यों ले। उसे तो केवल हर तीन माह में GST, CMP 8 और साल में एक बार GSTR 4 रिटन फाइल करना होता है। यहां रिटन से तात्पे रहे हैं आपने जो भी transactions किये हैं उनकी समरी देना। अब है हमने composition scheme के बारे में बात की। आए अब regular scheme के बारे में समझ लेते हैं। regular scheme में turnover की कोई अधिकतम सीमा नहीं है और इसके अंतरगत आने वाला व्यापारी राज्य के अंदर और राज्य के बाहर दोनों जगह पर माल खरीद और बेच सकता है। regular scheme के अंतरगत कुछ rules और regulations भी हैं आए उन्हें समझ लेते हैं। पहला है regular scheme के अंतरगत आने वाले व्यापारियों द्वारा जो भी माल या सेवाओं की खरीद की जाती हैं। और उस खरीद पर जो भी GST चुकाया जाता है उसका ITC यानी input tax credit प्राप्त हो जाता है। इसका मतलब यह हुआ कि government को tax pay करते समय खरीद पर दिये गए GST की छूट मिलती है। दूसरा नियम है regular scheme के अंतरगत आने वाला व्यापारी जो भी माल अपने ग्रहक को बीशता है उस पर वो ग्रहक से GST वसूलता है। इस तरह cell पर वसूल किये गए GST को output GST कहते हैं। तीसरा नियम इस scheme में dealer अपने cell के output GST से purchase के input GST यानी input tax credit को घटाता है और इनके difference का भुकतान सरकार को करता है। सरल शब्दों में हम यह कह सकते हैं कि वो अपने cell पर वसूले गए GST में से purchase के समय दिये गए GST को कम करके बकाया GST का भुकतान सरकार को कर देता है। इसे एक उधारन से समझ लेते हैं, मान लीजिए कि आप एक regular scheme में registered dealer हैं और आपने एक TV 10,000 रुपे मुले का खरीदा, जिस पर 18% से 1800 रुपे GST दिया, यानी TV के लिए कुल 11,800 रुपे का भुकतान किया। अब इस TV को आपने 10,000 के ओपर 3,000 रुपे का प्रॉफिट लेकर 13,000 रुपे में बेचा। जिस पर ग्राहक से 2340 रुपे GST भी वसूला यानी कुल 15,340 रुपे लिए। अब इसमें 2340 रुपे आउटपुट GST कहलाएगा और 1800 रुपे इनपुट GST कहलाएगा। और आपको इन दोनों का difference यानी केवल 540 रुपे ही सरकार को देना होगा। इस तरह GST पे करने का फार्मूला हुआ आउटपुट GST माइनस इनपुट GST इस एक्वल टू GST पेएबल। चौथा नियम है रेगिलर स्कीम के अंतरगत व्यापारी अपने ग्राहकों से GST अलग से वसूल करता है। इसलिए उसे सरकार को बताना होता है कि उसने किस बिल पर कितना टैक्स वसूला है यानी उसे प्रतेक बिल का हिसाब देना होता है। पांचवा नियम रेगिलर स्कीम में व्यापारी अपने ग्राहक को जो इन्वोईस देता है उस पर टैक्स इन्वोईस लिखा होना चाहिए। छटा नियम है इसमें प्रतेक व्यापारी को हर मा टैक्स जमा करना होता है। और साथवा नियम इसमें व्यापारी को कुछ रिटन्स जैसे GSTR 3B और GSTR 1 फाइल करना होते हैं। यदि व्यापारी का टर्न ओवर पांच करोड से ज्यादा है तो हर मा और यदि पांच करोड से कम है तो क्वार्टरली GSTR 3B और GSTR 1 भरना होते हैं। इसी तरह कुछ और रिटन्स भी हो सकते हैं जिने अलग-अलग कंडिशन के हिसाब से भरना होते हैं। यहाँ पर हमने आपको GSTR के Registration की दोनों स्कीम, Composition और Regular स्कीम के बारे में बता दिया है। आई अब देखते हैं GSTR के लिए Dealers को Registration कहां और कैसे करवाना होता है। सरकार नी One Nation One Tax के रूप में GSTR को लागू कर दिया है। साथ ही इस Tax की पूरी प्रक्रिया को आसान बनाने के लिए Goods and Services Tax Network बनाया है जिसे शॉर्ट में GSTN कहते हैं। GSTN ने एक GST Portal www.gst.gov.in बनाया है। इस पोर्टल पर Dealers स्वयम GST से संबंधित अपने सभी काम ऑनलाइन कर सकते हैं। इसके लिए उन्हें पोर्टल पर Registration करवाना होता है। Registration करवाने पर उन्हें एक GST Identification नंबर दिया जाता है जिसे शॉर्ट में GSTIN कहा जाता है। ध्यान रखें GSTIN यानि GST नंबर Pen Card के आधार पर ही मिलता है। बिना Pen Card के Registration नहीं करवा सकते। GST Registration के लिए आपकी फर्म जिस भी तरह की है जैसे Proprietorship, Partnership, HUF या Company उसके नेचर के हिसाब से आपको डॉक्यमेंट सब्मिट करना होंगे। तो चलिए अब समझते हैं GST नंबर का Format कैसा होता है। GST नंबर 15 डिजिट का होता है जिसमें आगे के दो डिजिट State Code होते हैं। जैसे कि हम मध्यप्रदेश के व्यापारी हैं तो यहां हमारा State Code 23 आ रहा है। फिर यह 10 डिजिट हमारे Pen के होते हैं। तेरवे नंबर का डिजिट हमें यह बताता है कि किसी एक Pen से कितने रिजिस्ट्रेशन हुए हैं। चौधवे नंबर पर जो डिजिट है वो Automatically Generate होता है और लास्ट डिजिट को Check Code कहा जाता है जो Error को Detect करता है। चलिए अब हम आपको बताते हैं GST नंबर कितने दिन में मिलता है। GST Registration के लिए Online Apply करने के बाद आपको एक Reference नंबर दिया जाता है, जिसके साहता से आप GST Portal पर अपने सिधी देख सकते हैं। अगर GSTN यानि Goods and Services Tax Network को कोई आपती नहीं होती है, तो तीन से चार दिनों के अंदर आपके email और mobile नंबर पर GST-IN यानि GST नंबर जारी कर दिया जाता है। चलिए अब देख लेते हैं GST में कितने प्रकार के डीलर्स होते हैं। इसमें दो प्रकार के डीलर्स होते हैं, Registered Dealers और Unregistered Dealers। Registered Dealers से तातपर है ऐसे व्यापारी जो GST नंबर लेते हैं यानि GST का Registration करवाते हैं। इसके भी दो प्रकार होते हैं। जैसा कि हमने आपको पहले बताया था, यदि व्यापारी ने Registration करते वक्त Regular Scheme ली है, तो वो Regular Dealer कहलाता है। और यदि उसने Composition Scheme ली है, तो वो Composition Dealer कहलाता है। अब बात करते हैं URD यानि Unregistered Dealer की। Unregistered Dealer उन्हें कहते हैं जिन्होंने GST नंबर नहीं लिया होता है। यानि Customers या कोई बहुत ही छोटे व्यापारी। वैसे Government इन दोनों को ही Consumer बानती है। अब बात करते हैं कि GST कितने प्रकार के होते हैं। अभी तक हमने GST क्या है, इसमें कितनी स्कीम्स होती हैं और कितने प्रकार के डीलर्स होते हैं। इत्यादी अनिक जनकारी प्राप्त की। अब बात करते हैं GST कितने प्रकार का होता है। तो ये तीन प्रकार के होते हैं SGST यानि State GST, CGST यानि Central GST और IGST यानि Integrated GST. जब कोई regular dealer अपनी ही राज में किसी को माल बेशता है या किसी regular dealer से माल खरीदता है, तो इस माल की क्रे और विक्रे पर SGST और CGST लगाया जाता है। राज के अंदर इस प्रकार के क्रे विक्रे को Intrastate Purchase या Cell कहते हैं। माल लिजे किसी register dealer ने 1000 रुपए का माल बेचा। जो माल बेचा है उस पर 18% GST applicable है। तो register dealer उस ग्राहक से 1000 रुपए माल के और 180 रुपए टेक्स के लेगा। यानि कुल 1180 रुपए लेगा। यहां पर एक महत्पुन बात ध्यान रखें कि अपने ही राजी में माल बेचने पर इस टेक्स के दो हिस्से हो जाते हैं। जिसमें आधा यानि कि 9% CGST और आधा 9% SGST में विभाजित हो जाता है। तो बिल इस प्रकार बनेगा माल का मुल्य 1000 रुपए, SGST और रेट 9% 90 रुपए, CGST और रेट 9% 90 रुपए, कुल 1180 रुपए। कहने का मतलब ये है कि अपने राज में लेंदेन होने पर, GST का आधा हिस्सा स्टेट गवर्मेंट के पास SGST के रूप में और आधा हिस्सा सेंट्रल गवर्मेंट के पास CGST के रूप में चला जाता है। जो व्यापारी Union Territory में आते हैं, जैसे अंडमान निकोबार, लक्षद्वीब, इत्यादी में, तो वो अपने सेल्स पर SGST के पजाए UTGST लगाते हैं। इसी तरह जब कोई Regular Dealer एक राजे से दूसरे राजे में किसी व्यापारी को माल बीचता है, या किसी Regular Dealer से माल खरीकता है, तो इस माल के क्रे और विक्रे पर केवल IGST लगाया जाता है। एक राजे से दूसरे राजे में इस प्रकार के क्रे विक्रे को Interstate Purchase या Sell कहते हैं। माल लिजे किसी Register Dealer ने दूसरे राज्य में 1000 रुपए का माल बेचा, जो माल बेचा है उस पर 18% GST applicable है, तो बिल बनेगा माल का मूले 1000 रुपए, IGST at the rate 18% 180 रुपए, कुल 1180 रुपए, ये जो IGST है वो Central Government के पास जाता है और बाद में Central Government उसके दो भाग करती है। एक वो खुद रखती है और एक भाग उस State Government को देती है, जिस State में वो माल बिका है। चले अब बात करते हैं GST के अंतरगत आने वाले Tax Slap की। कौन से वस्तुपे कितना Tax लगेगा। ये निशित करने के लिए सरकार ने GST के अंतरगत आने वाले Goods और Services पर उनके उपयोग के हिसाब से उन्हें अलग-अलग समुहों में बाट कर Tax Rate निशित किये हैं। सरकार ने GST के अंतरगत 0%, 5%, 12%, 18% और 28% के Tax Slap निशित किये हैं। दो चित्रों के माधियम से हम आपको बता रहे हैं कि सरकार ने कौन से आइटम्स पर कितने प्रतिशक टेक्स लगाया है। ये है पहला चित्र। और ये है दूसरा चित्र। अभी हमने जो इस वीडियो में बताया उसकी माध्वन बातों को हम फिर से चार्ट के माध्यम से दिखा रहे हैं। हुआ। है झाल देश में जब से GST लागू हुआ है व्यापवार पर इसका बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ा है अब केवल कुछ छोटे पैमाने पर छोड़ कर किसी भी manufacturer, trader या service provider के लिए बगैर GST के काम करना संभव ही नहीं है बस यही कारण है कि अब हम आपको GST के साथ यानि GST लगा कर purchase और sales करने और उससे संबंधित अन्य काम करने के बारे में बताया नहीं जा रहे है GST पर काम करने के लिए सबसे पहले आपको अपनी company में GST activate करना होता है तो चलिए देख लेते हैं कि टैली में नई company बनाते समय GST कैसे activate करते हैं यहाँ पर हम अपनी company का नाम टाइप कर रहे हैं हमारी state है मध्यप्रदेश तो यहाँ हम list of states में से मध्यप्रदेश सेलेक्ट कर रहे हैं इसी तरह हमने बाकी की details भी type कर दी है यहाँ financial year beginning from में 1 अप्रेल 2021 आ रहा है और यह सही है तो हम आगे बढ़ रहे हैं books beginning from में भी 1 अप्रेल 2021 आ रहा है हम अपनी company की books इसी तारीक से maintain कर रहे हैं इसी लिए यही date रहने देंगे अब जैसे ही हम company save करते हैं देखे हमारे सामने company features alteration की screen आ रही है यहां हम accounting और inventory के अंतरगत आने वाले features पर पहले ही काम करना सिखा चुके हैं और आज taxation के अंतरगत आने वाले feature enable goods and services tax पर काम करने वाले हैं यहां ध्यान दें कि enable goods and services tax option यस तो है पर इसका मतलब यह नहीं है कि इसके अंतरगत GST के जो options आते हैं वो भी activate हो उन options को देखने के लिए हमें इस पर जाकर enterprise करना होगा यह देखिए ऐसा करते ही हमारे सामने company GST details की screen आ रही है इसमें हमें GST से संबंदे बहुत से options दिखाई दे रहे हैं चलिए हम एक एक करके इन सभी options को समझ लेते हैं यहां GST details को तीन main heads में बाटा गया है इसमें सबसे पहले है GST registration details दूसरा है additional features और तीसरा है invoice features चलिए पहले हम GST registration details को समझ लेते हैं इसमें सबसे पहले है state इसके सामने उसी state का नाम आ रहा है जो अभी हमने company बनाते समय select की थी और यह सही है तो हम enterprise करते हुए आगे बढ़ रहे हैं अगला है registration type इसके आगे दो options दिखाई पढ़ रहे हैं composition और regular इन दोनों registration scheme के बारे में हम आपको पिछली वीडियो में विस्तार से बता चुके हैं अभी हम GST registration की regular scheme पर काम करने जा रहे हैं इसलिए यहां regular select कर रहे हैं आगे आने वाली वीडियो में हम आपको composition scheme के बारे में भी बताएंगे इसके बाद है Assessy of other territory यदि आपका व्यवसाय exclusive economic zone के अंतर गताता है तो इसे yes करें अनिता no ही रहने दें अगला है GST applicable from इसका मतलब है कि आपकी company में GST कब से applicable यानि लागू हो रहा है हमने अपनी company 1 April 2021 से शुरू की है और इसी तारिख से हमारी company पर GST भी applicable है इसलिए यहाँ पर हम 1 April 2021 ही रहने दे रहे हैं और enterprise करके आगे बढ़ रहे हैं इसके बाद है GSTIN या UIN यहाँ पर GSTIN से तातपर है Goods and Services Tax Identification Number यानि GST Number और UIN यानि Unique Identification Number से तातपर है ऐसे नंबर से जो GST की एक विशेश कैटिगरी जैसे की Foreign Diplomatic Missions and Agencies को दिये जाते हैं GSTIN अपलिक UIN के आगे हम GST Department से प्राप्त अपना 15 डिजिट का Registration Number टाइप कर रहे हैं इसके बारे में हम आपको दीटेल में पिछली वीडियो में बता चुके हैं यहां ध्यान रखें यदि आप कोई गलत GSTIN डालेंगे तो इस तरह का Message आएगा और यदि आपने सही GSTIN डाला होगा तो इस तरह का कोई Message नहीं आएगा यदि गलत नंबर है तो आप उसे ठीक कर लें यहां पर एक बात और बता दें यदि आप सिर्फ सीखने के लिए कोई GST डालना चाहते हैं तो Google पर उसको कैसे सर्च करें यह बता देते हैं जैसे कि हम मध्यप्रदेश के व्यापारी हैं तो हम टाइप करेंगे मध्यप्रदेश GST डाला पर टेस्टिंग आप भी अपने स्टेट के नाम के साथ इसी तरह सर्च करके वहां से कोई नंबर लेकर काम कर सकते हैं इसके बाद है इसका मतलब है कि आप GST 1 रिटन कब फाइल करने वाले हैं मंतली या क्वाटली हम क्वाटली सेलेक कर रहे हैं आप बात करते हैं दूसरे हैडिंग एडिशनल फीचर्स के अंदर गताने वाले ओप्शन्स की इसमें सबसे पहले है सेट अबलेक ऑल्टर जी एस्टी रेट डीटेल्स आप जिन वस्टों का व्यापार करते हैं यदि वो सब किसी एक ही कैटेगरी की हैं और उन सभी पर एक ही टेक्स रेट है तो आप इसे यस करके उस कैटेगरी से संबंदि टेक्स की डीटेल्स दे सकते हैं ऐसा करने से भविश्य में आपको प्रतेक आइटम पर अलग-अलग टेक्स रेट नहीं डालना होंगे इसके बारे में डीटेल में हम आगे की वीडियो में समझाएंगे हमारी कमपनी में हाँ अलग-अलग टेक्स रेट वाले आइटम्स में डील करने वाले हैं इसलिए हम इसे नो ही रहने दे रहे हैं इसके बाद है इसका मतलब यह है कि यदि आप किसी पार्टी से गुद्स या सर्विस के अगेंस्ट एडवांस ले रहे हैं, तो क्या GSTR 1 रिटन भरते समय उस एडवांस को रिटन में दिखाना चाहते हैं? अभी यह option no है और हम इसे no ही रहने दे रहे हैं। आगे की वीडियो में हम इस option के बारे में समझाएंगे। और प्रोवाइड एल्यू टी अबलिक बॉंड डिटेल्स यह भी अभी हमारे किसी काम के नहीं है, इस लेने भी no रहने दे रहे हैं। अब बात करते हैं तीसरे हैं इंवाइस फीचर के अंतर गताने वाले options की। इसमें सबसे पहले है e-way bill applicable जो कि अभी yes है। हम इसे no कर रहे हैं क्योंकि इस वीडियो में हम आपको सिर्फ GST एक्टिवेट करना बता रही हैं। e-way bill और e-invoice GST का advanced part है जिसे हम आगे की वीडियो में विस्तार से समझाएंगे। अब हम इस screen को save कर लेते हैं। और अब company features alteration screen को भी enterprise करते हुए accept कर लेते हैं। तो इस तरह हमने GST को activate करते हुए company create कर ली है। अब हम इस company को बंद कर देते हैं। आईए अब देखते हैं कि यदे आपने पहले से कोई company बना कर रखी है और उसमें GST activate नहीं किया हुआ है। तो उस पहले से बनी हुई company में GST कैसे activate करें। उसके लिए पहले अपनी company open कर ले। और फिर F11 press करें। ऐसा करते ही company features alteration screen आ जाएगी। अब यहां से आप पहले बताए अनुसार काम करके GST activate कर सकते हैं। GST के हिसाब से हम purchase को दो भागों में बांच सकते हैं। पहला intra-state purchase और दूसरा inter-state purchase। जब हम अपने प्रदेश की सीमाओं के अंदर किसी व्यापारी से माल खरीते हैं। तो वो intra-state purchase कहलाती है। और जब हम अपने प्रदेश के बाहर अन्य किसी भी प्रदेश के व्यापारी से माल खरीते हैं। तो वो intra-state purchase कहलाती है। इसे हम एक उदारन से समझ लेते हैं। माल लिजे कि हम मध्यप्रदेश राज्य के शहर इंदर के व्यापारी हैं। और हमने मध्यप्रदेश के ही भोपाल के किसी व्यापारी से माल खरीता। तो इस तरह की अपने ही प्रदेश से की गई खरीदी intra-state purchase कहलाती है। इसी तरह यदि हम मध्यप्रदेश में इंदर के व्यापारी हैं। और हमने उत्तर प्रदेश के कानपुर के व्यापारी से माल खरीदा। तो इस तरह की खरीद जो की प्रदेश के बाहर से की गई है या यूँ कहें कि दूसरे प्रदेश से की गई है वो inter-state purchase कहलाती है। यहाँ पर हम आपको एक बिल दिखा रहे हैं। यह बिल सुधाकर ट्रेडर्स भोपाल का है। इससे हमने 5 प्रिंटर 10,000 रुपए के भाव से उधार खरीदे हैं। बिल में सबसे उपर tax invoice लिखा है, इसका मतलब है कि यह regular dealer है। उसके बाद party का नाम और उसका GST नंबर है। और buyer में हमारा नाम और हमारा GST नंबर आ रहा है। यहाँ पर समझने के लिए खास बात यह है कि party के GST नंबर में state code और हमारे GST नंबर का state code दोनों एक ही है। इसका अर्थ यह हुआ कि यह जो purchase है वो राज्य के अंदर की गई है। मतलब यह कि यह intra-state purchase है। Tax invoice और regular dealer इत्यादी महतुपुन बातों के बारे में हम आपको GST introduction वाली वीडियो में detail में बता चुके हैं। और अगर आप इस वीडियो को अच्छे से समझना चाहते हैं तो वो वाली वीडियो ज़रूर देखें। नीचे description of goods में product का नाम है। उसके बाद उसका hsn, quantity, rate, amount, tax का amount और आखिर में total bill amount दिखाई पढ़ रहा है। साथ ही नीचे की और GST से संबंधी details भी दिखाई पढ़ रही है। यहां आगे बढ़ने से पहले हम आपको hsn, sac code का मतलब समझा देते हैं। hsn मतलब harmonized system of nomenclature और sac यानी services accounting code होता है। hsn से आशय है कि प्रते goods को identify करने के लिए एक विशेश नंबर। सरल शब्दों में हम कह सकते हैं कि GST में product के नाम के स्थान पर hsn नंबर ही उसकी पहचान होती है। जिस तरह goods को identify करने के लिए hsn code दिये जाते हैं। उसी तरह अलग-अलग service के लिए जो code दिये गए हैं उन्हें SAC कहते हैं। चलिए अब इस bill के आधार पर अपने यहां भी entry कर लेते हैं। अभी हम gateway of tally पर हैं वाउचर के लिए V प्रेस करेंगे। अब purchase voucher के लिए F9 प्रेस कर रहे हैं। सबसे पहले यदि voucher की date बदलना है तो F2 प्रेस करके बदल सकते हैं। हमें यही date रखना है इसलिए हम आगे बढ़ रहे हैं। यहां supplier invoice number टाइप कर रहे हैं। यहां पर supplier के bill की date टाइप कर रहे हैं। और अब enter प्रेस करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। यहां हमें party account name में party का ledger सेलेक करना होगा चुकि अभी बना हुआ नहीं है। हम alter और C प्रेस करके party का ledger बना लेते हैं। यहां पर party का नाम टाइप करें। अंडर में sundry creditor group सेलेक करेंगे क्योंकि यह हमारा supplier है। maintain balance bill by bill को यसी रखना है। यहां पर हमें party की mailing details देना होंगी। जिसे हम bill पर देखकर type कर रहे हैं। state में मध्यप्रदेश आ रहा है और देखिए यह supplier भी मध्यप्रदेश का ही है। मतलब यह ठीक है। अब हम enter press करते हुए tax registration details पर आ गए है। यह देखिए जैसे ही हम registration type पर आते हैं। यहां हमको चार अलग-अलग registration types दिखाई देते हैं। इनके बारे में भी हम आपको GST introduction वाली वीडियो में बता चुके हैं। अभी हमने जिस party से माल खरीदा है। वो regular dealer है और उसकी पहचान यह है कि उसने bill के उपर tax invoice लिखा है। और bill में GST अलग से लगाया है। उसके बाद यहां हमको party का GST IN type करना है। अब set और alter GST details को no ही रहने दे। जब हमें party के ledger में GST से संबंधित कोई additional details देना होती है। तब इसे yes करते हैं। इसके बारे में हम आगे समझेंगे। अब इस screen को save कर लेते हैं। एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे। हमारे सामने party details की window आ रही है। यहां पर एक बात का ध्यान रखें। जो details हमने party के ledger में दी हैं वही यहां भी दिखाई देगी। हम पूरी details फिर से चेक कर लेते हैं। यहां हमें purchase का ledger select करना है जो की बना हुआ नहीं है। हम इसे बना लेते हैं। उसके लिए हमें create पर जाना होगा। यह देखिए create selected है। हम enterprise कर रहे हैं। नेम के आगे purchase account टाइप कर रहे हैं। अंडर में purchase account group select कर रहे हैं। अब enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे। हम statutory details में इस GST applicable पर आ गए हैं। यहां हमें कुछ नहीं करना हैं। GST को applicable ही रहने दे। इसके बाद है set और alter GST details। यहां पर भी हम no ही रहने देंगे। क्योंकि इस वीडियो में हम आपको आइटम पर tax rate define करना बता रहे हैं। और भविश्य में लेजर में भी tax rate define करना बताएंगे। इसके बाद है type of supply इसमें हम goods select कर रहे हैं क्योंकि इस company में हम goods पर काम कर रहे हैं। अब इस screen को accept कर लेते हैं। अब हम name of item पर आ गए हैं। लिस्ट of stock items देखने के लिए space bar प्रेस करेंगे। हमने stock items भी नहीं बनाए हैं। वो बनाने के लिए create पर जाकर enter प्रेस करेंगे। अब यहां name में बिल के अनुसार जो भी item खरीदा है उसका नाम type कर रहे हैं। प्रिंटर अंडर में primary ही रहने दे रहे हैं। यहां हमको units create करना होगी। unit creation screen आ रही है। symbol में हम nos type कर रहे हैं। formal name में हम numbers type कर रहे हैं और enter press कर रहे हैं। ऐसा करते ही हम unit quantity code पर आ गए हैं। वैसे तो हम आपको सभी तरह की units create करना पहले बता चुके हैं। पर यहां पर एक नया option आ रहा है। जो कि GST enable करने के बाद ही activate होता है। GST में किसी भी unit को measure करने के लिए उस unit को standard form में लाना होता है। और इसके लिए UQC का उपयोग किया जाता है। जैसे कुछ supplier kg लिखते हैं और कुछ kg लिखते हैं पर यहां दोनों का मतलब है kg से। इसलिए GST ने इसे kgs kg से denote किया है। अभी हमारी measurement unit numbers है जिसका UQC भी NOS numbers ही होता है। इसलिए हम यहां पर NOS ही select कर रहे हैं। number of decimal places में 0 ही रहने देंगे और अब control और A की से इसे save कर लेते हैं। हम फिर से stock item creation screen पर आ गए हैं। इस पर हम statutory details में GST applicable पर हैं जिसके आगे applicable लिखा हुआ है। हम इसे ऐसा ही रहने दे रहे हैं और enter press करके आगे बढ़ रहे हैं। set और alter GST details जो कि अभी no है उसे हम yes कर रहे हैं। क्योंकि यहां हम item के साथ GST set करना चाहते हैं। यह देखिए हमारे सामने GST details for stock item की window आ रही है। इसमें सबसे उपर item का नाम आ रहा है। यहां पर हमें कुछ configuration करना होगा। उसके लिए हम F12 press कर रहे हैं। यह देखिए यहां पर कुछ options दिखाई पड़ रहे हैं। इन मेंसे जो options हमें चालू करना हैं। उन्हें yes करना होगा। हम allow HSN oblique SAC details, set type of goods और show all GST text types options को yes कर रहे हैं। और इसे save कर रहे हैं। यह देखिए अभी हमने जो options चालू किये थे वो यहां पर दिखाई पड़ने लगे हैं। description में हम item से संबंदित कुछ details दे सकते हैं। यहां पर हम type कर रहे हैं printing machine और enterprise कर रहे हैं। HSN oblique SAC में हमें item का HSN code type करना है। ध्यान रखे, HSN code हर item के लिए अलग-अलग होता है। हमारा item printer है, जिसका code 8443 है, जो कि अभी हमने supplier के bill से लिया है। आप चाहें तो Google पर कोई भी HSN SAC सर्च कर सकते हैं। इसके बाद है is non-GST goods, यानि आप जिस stock item को बना रहे हैं, क्या वो GST में नहीं आता है। हमारा item GST में आता है, इसलिए हम इसे no ही रहने दे रहे हैं। अब हम text details पर आ गए हैं। इसमें सबसे पहले है calculation type, जिसमें 2 options दिखाई दे रहे हैं। पहला है on item rate और दूसरा है on value। अभी हम यहां पर on value select कर रहे हैं। जिसका मतलब है कि GST के जो भी calculation हो वो item के मुल्य पर ही हूँ। on item के बारे में हम आगे की वीडियो में समझाएंगे। अगला है taxability, इसमें भी चार options दिखाई दे रहे हैं। unknown, exempt, nil rated और taxable। अभी हम इस item पर अलग से tax दे रहे हैं। इसलिए यह taxable कहलाएगा। बाकी इन तीनों के बारे में हम आगे की वीडियो में बताएंगे। यहां पर हम taxable सेलेक्ट कर रहे हैं। अब हम tax type पर आ गए हैं। इसमें integrated tax के आगे हम 18 type कर रहे हैं। क्योंकि printer पर 18% tax है। और enter press कर रहे हैं। यह देखिए, नीचे 18% का आधा आधा, central tax 9% और state tax 9% में डिवाइड हो गया है। integrated tax, central tax और state tax के बारे में हम आपको GST की introduction वाली वीडियो में बता चुके हैं। SES में अभी हमें कुछ भी type नहीं करना है। तो अब हम इसको save कर लेते हैं। अब यहां type of supply में goods सिलेक कर रहे हैं। अब इस stock item creation screen को save कर लेते हैं। हम वापस purchase voucher पर आ गए हैं। यहां पर quantity type करेंगे। यहां पर rate। यह देखिए amount में वही amount आ गया है जो bill में इस item का है। हम enterprise कर रहे हैं। यदि हमारी खरीद में और भी item होते तो अभी के बताय अनुसार उन्हें भी हम यहां पर ले सकते थे। हमने एक ही item खरीदा है इसलिए हम enterprise करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। ऐसा करते ही end of list लिखा दिखाई पड़ेगा। ऐसी इस्थिती में हमें backspace की press करना होगी। यह देखिए ऐसा करते ही list of ledger accounts आ रही है। यहां हमें इस bill पर GST लगाना होगा जिसके ledgers अभी हमने नहीं बनाए हैं। तो चलिए पहले उन्हें बना लेते हैं। हमने माल की खरीदी स्टेट के अंदर से की है। इसलिए जैसा की हमने आपको GST इंट्रोडिक्शन वाली वीडियो में बताया था। इस पर दो टेक्स लगेंगे। पहला CGST और दूसरा SGST। पहले हम CGST का ledger क्रियेट कर रहे हैं। यहां पर टाइप करेंगे CGST और Enterprise करेंगे। अंदर में Duties and Taxes का ग्रुप सिलेक्ट करेंगे क्योंकि हम टेक्स का ledger बना रहे हैं। टाइप ऑफ ड्यूटी अबलिक टेक्स में GST सिलेक्ट करेंगे। टेक्स टाइप में Central टेक्स सिलेक्ट करेंगे। और Ctrl और A की से इसे सेव कर लेंगे। यह देखिए CGST के आगे 4500 लिखा हुआ आ रहा है। मतलब 50,000 के उपर 9% CGST calculate हो गया है। हम आगे बढ़ रहे हैं। अब SGST का लेजर भी create कर लेते हैं। यहां पर SGST टाइप करेंगे। यह भी duties and taxes में आएगा। यहां GST और फिर यहां state tax select कर रहे हैं। अब इस screen को भी save कर लेते हैं। यह देखिए SGST के आगे भी 4500 लिखा हुआ रहा है। मतलब 50,000 के उपर 9% SGST भी calculate हो गया है। इस तरह हम देख सकते हैं कि 50,000 रुपए पर 18% tax rate के हिसाब से 9,000 रुपए tax हुआ जो दो बराबर भाग में 4.5,000 CGST और 4.5,000 SGST में बढ़ गया है। यहां आप देख सकते हैं invoice की total value 59,000 हो गई है। देखिए bill wise details की screen आ रही है। यहां हम आपको बता दें कि bill wise details और उसकी चारू methods, new reference, advance, against reference और on account के बारे में हम आपको पहले की videos में detail में बता चुके हैं। देखिए bill wise details में यहां new reference selected है और हमें यहीं चाहिए। चलिए अब इस entry को save कर लेते हैं। अब हम GST के report में इस purchase को देख लेते हैं। यदि हम voucher को open रखते हुए ही report देखना चाहते हैं तो हमें go to पर जाना होगा। हम go to पर mouse से click कर रहे हैं। यहां पर हम type करेंगे GST और फिर GSTR2 पर जाकर enter press करेंगे। यहां आपको बता देएं कि हमने purchase के entry की है और GST की purchase report GSTR2 में दिखाई पड़ती है। यह दिखिए हमने जो entry की थी वो B2B invoices के अंतरगत आ रही है। B2B का मतलब है business to business सरल शब्दों में माल बेचने और खरीदने वाले दोनों ही regular dealer हैं तो इस तरह की खरीद B2B में दिखाई पड़ती है। चलिए अब यहां से escape key press करके बाहर आ जाते हैं। अभी हमने जो माल खरीदा है वो credit में खरीदा है और अब हम जो माल खरीद रहे हैं वो नगद में खरीद रहे हैं। चलिए देखते हैं कि इसकी entry कैसे करेंगे। अभी हम purchase voucher पर हैं। यह देखिए voucher की date एक अपरेल आ रही है। और यही date हमें चाहिए इसलिए हम इसे बिना change किये आगे बढ़ रहे हैं। यहां हम supplier invoice number डाल रहे हैं। यहां supplier के bill की date डाल रहे हैं। और अब enterprise कर रहे हैं। यहां party name में cash select कर रहे हैं क्योंकि यह माल हमने cash payment करके खरीदा है। enterprise करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। देखिए party details की screen आ रही है। यहां supplier में हमें उस party का नाम type करना है जिससे हमने cash में माल खरीदा है। enterprise करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। यह देखिए mailing name में भी supplier का नाम आ रहा है। अब हमें यह supplier का पता type करना है। यहां state के आगे मध्यप्रदेश आ रहा है। इसका कारण यह है कि हमारी company मध्यप्रदेश में बनी हुई है। इसलिए जब भी हम किसी party की details देने जाते हैं तो वहां मध्यप्रदेश अपने आप लिखा हुआ आ जाता है। च्योंकि यह party भी मध्यप्रदेश से ही है इसलिए हम enterprise करके आगे बढ़ रहे हैं। GST registration type में regular select कर रहे हैं क्योंकि हमने यह माल regular dealer से purchase किया है। इसके बाद है GST IN oblique UIN। हमें इसके सामने party का GST number type करना है। और उसके बाद enterprise करते हुए हम वापस purchase voucher पर आ गए है। यहां हमें पहले की ही तरफ purchase account select करना है। अब हम name of item पर आ गए है। इस bill में भी हमने printer ही खरीदे हैं इसलिए यहां printer select कर रहे है। यहां पर quantity और यहां rate type कर रहे है। अब enterprise करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। ऐसा करते ही end of list लिखा हुआ दिखाई पढ़ रहा है। ऐसी स्थिति में हमें backspace की press करना होगी। यह देखें list of ledger accounts आ रही है। इसमें हमें CGST और उसके बाद SGST का ledger select करना है। यह देखें यहां पर CGST 1620 रुपए और SGST 1620 रुपए आ रहा है। यानि 99% से कुल 18% GST लग गया है। पहले invoice value 18,000 थी और अब text चुड़ने के पाथ यह 21,240 हो गई है। अब इस entry को save कर लेते हैं और escape की press करते हुए gateway of tally पर चलते हैं। यहां से GST report देखने के लिए हमें display more report पर जाना होगा। उसके लिए D press कर रहे हैं। यहां statutory report के अंतरगत GST reports के लिए O press कर रहे हैं। अब GST R2 पर जाकर enter press करेंगे। यहां पर एक बात ध्यान रखें। रिपोर्ट देखने के पहले period अवश्य चेक कर लें। अभी हमने जो entries की हैं वो अप्रेल मैने की हैं और यह report भी अप्रेल की ही है। यानि period सही है। अब हम B2B के अंतरगत जाकर हमारी purchase देख सकते हैं। यह देखिए यहां अप्रेल माह की दोनों खरीद दिखाई पड़ रही है। GST के हिसाब से हम purchase को दो भागों में बाट सकते हैं। पहला intra-state purchase जिसके बारे में हम आपको पिछली वीडियो यानि वीडियो नंबर 76 में बता चुके हैं। और दूसरा है inter-state purchase जिसके बारे में हम आज बताने जा रहे हैं। जब हम अपनी प्रदेश के बाहर किसी भी अन्य प्रदेश के व्यापारी से माल खरीदते हैं तो वो inter-state purchase कहलाती है। चलिए इसको हम एक उदारण से समझ लेते हैं। हम मध्य प्रदेश के इंदौर के व्यापारी हैं और हमने उत्तर प्रदेश के कानपूर के व्यापारी से माल खरीदा। तो इस तरह की खरीद जो की प्रदेश के बाहर से की गई हैं इंटर-state purchase कहलाती है। यहाँ पर हम आपको एक बिल बता रहे हैं। यह बिल सुरेश ट्रेडर कानपूर का है, इनसे हमने 10,000 रुपए प्रती नग के हिसाब से 5 नग मॉनिटर के उधार खरीदे हैं। बिल में सबसे उपर tax invoice लिखा है, उसके बाद party का नाम और buyer में हमारा नाम आ रहा है। दोनों ही नाम के नीचे उनके GST नमबर दिखाई पढ़ रहे हैं। यहाँ पर ध्यान देने के बाद यह है कि दोनों GST नमबर के state code अलग-अलग हैं। इसका मतलब यह है कि हम जो माल खरीद रहे हैं, वो दूसरे राज्य से खरीद रहे हैं। नीचे description of goods में product का नाम, उसके बाद उसका hsn, quantity, rate, amount, tax का amount और आखिर में total bill amount दिखाई पढ़ रहा है। साथ ही सबसे नीचे की और GST से संबंदित details भी दिखाई पढ़ रही है। चलिए, अब इस bill को देखते हुए हम tally में entry कर लेते हैं। अभी हम gateway of tally पर हैं, voucher के लिए V प्रेस करेंगे, अब purchase voucher के लिए F9 प्रेस कर रहे हैं। यदि आपको voucher की date change करना हो, तो F2 प्रेस करके कर सकते हैं। हमें यही date चाहिए, तो हम आगे बढ़ रहे हैं। यहां हम supplier invoice number टाइप कर रहे हैं। यहां पर suppliers के bill की date टाइप कर रहे हैं। और अब enter press करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। party account name में हमें party का ledger select करना होगा, जो की बना हुआ नहीं है। हम alter और C press करके party का ledger बना लेते हैं। यहां party का नाम सुरेश traders टाइप कर रहे हैं। अंडर में sundry creditor group select कर रहे हैं। maintain balance bill by bill को यस ही रखना है। यहां address में supplier का पूरा पता जो bill पर है वो टाइप कर रहे हैं। यह देखें list of states आ रही है। इसमें से हमें state select करना है। हम उत्तरप्रदेश सेलेक कर रहे हैं क्योंकि यह supplier कानपूर का है जो की उत्तरप्रदेश में आता है। अब हम enterprise करते हुए tax registration details पर आ गए हैं। यह देखिए जैसे ही हम registration type पर आते हैं। यहां हमको चार अलग-अलग registration types दिखाई दे रहे हैं। इनके बारे में और GST से संबंधित अन्य महत्तुपून बातों के बारे में, हम आपको GST introduction वाली वीडियो में और interstate purchase वाली वीडियो में बता चुके हैं। यदि आपने उन वीडियो उसको नहीं देखा है तो पहले उन्हें देख ले। ऐसा करने से आपको यह वाली वीडियो समझने में आसानी होगी। अभी हमने जिस पार्टी से माल खरीदा है वो regular dealer है और उसकी पहचान यह है कि उसके बिल में ऊपर की और tax invoice लिखा है और बिल में GST अलग से लगाया गया है। यही कारण है कि यहां पर हम regular select कर रहे हैं। उसके बाद यहां हमको पार्टी का GSTIN टाइप करना है। यहां पर set oblique alter GST details option को no ही रहने दें। अब इस screen को save कर लेते हैं। हम enter press करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। यह देखिए पार्टी details की window आ रही है। यहां पर एक बात का ध्यान रखें। जो details हमने पार्टी के laser में दी हैं वही यहां भी दिखाई देखगी। यहां पर हमें purchase account select करना है। GST के हिसाब से purchase account कैसे बनाते हैं यह हमने intra state purchase वाली वीडियो में बताया था। यहां हमने जो item खरीदा है उसका नाम select करना है जो कि अभी नहीं बना हुआ है। तो पहले हम alter और c press करके उसे बना लेते हैं। यहां हम item का नाम monitor टाइप कर रहे हैं। Under में हम primary ही रहने दे रहे हैं। Units में numbers ले रहे हैं। Set oblique alter GST details जो की अभी no है इसे हम yes कर रहे हैं। यह देखे हमारे सामने GST details for stock item की window आ रही है। जिसमें description में हम electronics type करेंगे। अब enterprise करेंगे, HSN oblique SSE के आगे हम item code 8528 type कर रहे हैं। ध्यान रहें, प्रत्यक item का HSN code अलग होता है। इसके बाद है is non GST goods, इसे हम no ही रहने देंगे। अब हम text details पर आ गए हैं। Calculation type में दो options दिखाई दे रहे हैं। पहला on item rate और दूसरा on value, अभी हम यहां पर on value सिलेक कर रहे हैं। On item के बारे में हम आगे की वीडियो में समझेंगे। Taxability में 4 options दिखाई दे रहे हैं, unknown, exempt, nil rated और taxable। हम यहां पर taxable सिलेक कर रहे हैं। अब हम text type पर आ गए हैं। Monitor पर 18% GST है, इसलिए हम integrated text के आगे 18 type कर रहे हैं और enter press कर रहे हैं। यह देखिए, नीचे 18% का आधा आधा यानी 9% Central Tax और 9% State Tax में डिवाइट हो गया है। चलिए अब इसे save कर लेते हैं। हम वापस stock item creation screen पर आ गए हैं। यहां हम type of supply में goods select कर रहे हैं और इस screen को भी save कर लेते हैं। ऐसा करते ही हम वापस purchase voucher पर आ गए हैं। यहां quantity और यहां rate type करेंगे, अब enter press करेंगे। यह देखिए, total cost पचास हजार आ रही है। अगर कोई और item select करना हो तो enter press करके वो item select कर लें। अभी हमें और कोई item select नहीं करना हैं तो हम enter press करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। यह देखिए, यहां पर end of list लिखा हुआ आ रहा है। हम backspace प्रेस करके list of ledger accounts पर आ गए हैं। यह माल हम दूसरे state से खरीद रहे हैं। इसलिए यहां हमें IGST यानि Integrated Goods and Services Tax का ledger select करना होगा। हमने अभी यह ledger नहीं बनाया है तो चलिए पहले उसे बना लेते हैं। यहां IGST टाइप कर रहे हैं। एंटर प्रेस करके under में duties and taxes group select कर रहे हैं। टाइप of duty में GST select कर रहे हैं। टैक्स टाइप में Integrated Tax select करेंगे और फिर Ctrl और A से इसे save कर लेंगे। यह देखिए 50,000 पर 18% के हिसाब से 9,000 IGST calculate हो गया है और अब invoice की value 59,000 हो गई है। देखिए Bill wise details में यहां new reference selected है और हमें यहीं चाहिए। चलिए अब इस entry को save कर लेते हैं। अब इसकी GST report भी देख लेते हैं। हम voucher पर रहते हुए report देखना चाहते हैं तो उसके लिए go to पर mouse से click कर रहे हैं। और यहां type कर रहे हैं GST। और फिर GSTR2 पर जाकर enter press कर रहे हैं। ध्यान रखें GST की purchase report हमें GSTR2 में दिखाई पड़ती है। सबसे पहले report का period चेक कर लें। अभी हमने जो entry की है वो April मा की है और report भी इसी period की आ रही है। हम आगे बढ़ते हैं। यह देखिए हमने जो entry की थी वो B2B invoice के अंतरगत आ रही है। B2B का मतलब है business to business। सदल शब्दों में माल बेचने और खरीदने वाले दोनों ही regular dealer हैं। तो इस तरह की खरीद B2B में दिखाई पड़ती है। चलिए अब हम escape की press करके वापस purchase voucher पर चलते हैं। अभी हमने जो entry की थी वो credit purchase की थी। अब हम एक entry cash purchase की भी कर लेते हैं। यहां हमारे सामने एक cash purchase का bill है। आईए इसके हिसाब से entry कर लेते हैं। purchase voucher open है। यहां हम supplier का invoice number और यहां supplier के bill की date टाइप कर रहे हैं। party account name में cash सेलेक कर रहे हैं क्योंकि हमने ये माल नगत देकर खरीदा है। हम enterprise करते हुए party details पर आ गए हैं। supplier में हमने जिस party से माल खरीदा है उसका नाम टाइप करना है। इसके बाद यहां party का address टाइप करेंगे। अब यहां state में supplier का state जोकी महराश्र है वो सेलेक करना होगा। GST registration टाइप में regular सेलेक करेंगे। अब यहां उसका GST number टाइप करेंगे। और अब enter प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे। यहां purchase account सेलेक करेंगे। अब यहां list of stock items में से हमने जो item खरीदा है वो सेलेक करेंगे। यहां quantity और यहां rate टाइप करेंगे। अब enter प्रेस करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। यह देखें यहां पर end of list लिखा हुआ आ रहा है। हम backspace प्रेस करके list of ledger accounts पर आ गए हैं। यहां IGST सेलेक कर रहे हैं। देखें ऐसा करते ही 18% के हिसाब से IGST 81,000 रुपई calculate हो गया है। पहले invoice की value 4,500,000 रुपई थी जो की अब 5,300,000 रुपई हो गई है। अब हम इस entry को save कर लेते हैं। और अब escape की press करते हुए gateway of tally पर चलते हैं। एक बार फिर से GST की report देख लेते हैं। उसके लिए पहले D और फिर O की press करेंगे। अब यहां GSTR 2 पर जाकर enter press करेंगे। यह देखिए B2B के अंतरगेत अभी हमने जो खरीद की है वो दिखाई पड़ रही है। इसके अंतरगेत हम आपको बताएंगे यानि वीडियो नंबर 76 में बताया था कि इंट्रा स्टेट पर्चस किसे कहते हैं। ठीक उसी तरह जब हम अपने राज्य की सीमाओं के अंदर माल बेशते हैं तो उसे इंट्रा स्टेट सेल कहते हैं। इसे हम एक उधारण से समझ लेते हैं। जैसे कि हम मध्यप्रदेश राज्य के इंदौर के व्यापारी हैं और हमने मध्यप्रदेश के ही भोपाल शहर के किसी व्यापारी को माल बेचा। तो इस तरह अपने ही प्रदेश में किये गए विक्रय को Interested Cell कहते हैं, ये Cell तीन तरह की हो सकती है, Regular Dealer को की गई Cell, Composite Dealer को की गई Cell या फिर किसी Unregistered Dealer या Consumer को की गई Cell, ध्यान रखें, हम इन में से किसी को भी माल बेचें, हर बिल में Tax लगा कर ही माल बेचना होगा, यानि हमारे लिए ये सभी sales taxable होंगी आई अब एक एक करके इन सभी को समझ लेते हैं पहला है किसी regular dealer को माल बेचना इसे हम एक उधारण से समझ लेते हैं हमने दीपक ट्रेडर को जो की इंदोर का ही regular dealer है दो अप्रेल को 15,000 रुपए प्रती नक के हिसाब से 5 printer उधार बेचे जिस पर 18% के हिसाब से GST चार्ज किया चलिए अब हम इसका बिल बना लेते हैं अभी हम gateway of tally पर हैं voucher के लिए V प्रेस करेंगे और फिर sales voucher के लिए F8 प्रेस करेंगे हमने ये माल 2 अप्रेल को बेचा है तो हम F2 प्रेस करके voucher की date चेंज कर लेते हैं हमने दीपक ट्रेडर को उधार माल बेचा है इसलिए उसका लेजर बना लेते हैं अंडर में sundry data select करेंगे maintain balance bill by bill को यसी रखना है address में party का address टाइप करेंगे और यहां state मध्रदेश ही रहने देंगे अप इनकोड टाइप कर देंगे यहां हम party की contact details भी देना चाहते हैं पर यहां पर उसका कोई option दिखाई नहीं पड़ रहा है इसके लिए हमें F12 प्रेस करके अब यहां party details के अंतरगर दिखाई पड़ रहे provide contact details option को yes करना होगा अब हम इस screen को accept कर लेते हैं यह देखिए mobile number और provide contact details options आ गए हैं mobile number में हम party का mobile number डाल देंगे provide contact details option अभी no है तो हम इसको yes कर देंगे ऐसा करते ही देखिए contact details की screen आ गई है हम जिस party का laser बना रहे हैं और यहां हम जिस व्यक्ति के संपर्क में रहने वाले हैं contact person में उसका नाम type करना होगा यहां उससे संबंधित अन्य जानकारी type करके इस screen को accept कर लेंगे अब enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे और registration type में regular select करेंगे यहां party का gst number type करेंगे इसके बाद है set oblique alter gst details इसे no ही रहने देंगे और इसे save कर लेंगे देखिए हम enterprise करते हुए party details की window पर आ गए हैं यहां पर party का नाम address और gst number एक बार फिर से चेक कर लें यहां हमें sales इस ledger में sales account select करना है जो कि हमने नहीं बनाया है तो हम इसे बना लेते हैं अंडर में sales accounts group select कर रहे हैं enterprise करते हुए हम type of supply पर आ गए हैं यहां पर हम good select करेंगे और फिर इसे save कर लेंगे item में हम printer select कर रहे हैं quantity में 5 और rate में 15,000 टाइप कर रहे हैं यह देखें यहां पर amount में 75,000 आ रहा है यदि हमने कोई और item भी बेचा होता तो उसे भी इसी तरह select कर लेते हमने और कोई item नहीं बेचा है इसलिए हम enterprise करके आगे बढ़ रहे हैं ध्यान दें हमने यह cell अपने ही state के अंदर किया है इसलिए यहां पर हमें CGST और SGST लगाना होगा CGST और SGST के लेजर कैसे बनते हैं यह हमने आपको intra state purchase वाले वीडियो में बताया है यह देखिए जैसे ही हमने CGST सिलेक किया 9% के हिसाब से 6,750 रुपीज आ गए हैं अब SGST सिलेक करेंगे यह देखिए SGST में भी 9% के हिसाब से 6,750 रुपीज आ गए हैं और अब बिल की total value भी 88,500 आ रही है देखिए bill wise details की screen आ रही है यहां हम आपको बता दें कि bill wise details और उसकी चारो methods new reference, advance, against reference और on account के पारे में हम आपको पहले की videos में detail में बता चुके हैं देखिए bill wise details में यहां new reference selected है और हमें यहीं चाहिए अब इस entry को save कर लेते हैं अभी हमने जो bill बनाया है page up press करके उसका print preview देख लेते हैं हम इसे zoom कर लेते हैं अब हम GST की report देख लेते हैं उसके लिए alter और G press कर रहे हैं यहां GST type कर रहे हैं और GSTR1 पर जाकर enter press कर रहे हैं क्योंकि GST की cell report हमें GSTR1 में मिलती है यह देखिए अभी हमने जो cell की थी वो P2B में दिखाई पड़ रही है अब हम escape की press करके वापस voucher पर आ गए हैं अब दूसरे type का bill जो की composite dealer को माल बेचने का है उसे बना लेते हैं composite dealer भी एक registered dealer है और इसके बारे में हम आपको GST introduction वाली वीडियो में बता चुके हैं हमने एक composite dealer अशोक traders को जो की मदप्रदेश के उज्जेन शहर का dealer है दो अप्रेल को 15,000 रुपए के भाव से एक printer उधार बेचा अभी हम sales voucher पर हैं सबसे पहले हमें party का laser create करना होगा यहां हम अशोक traders टाइप कर रहे हैं अंडर में sundry data group सेलेक कर रहे हैं यहां address टाइप करेंगे यहां state मदप्रदेश ही रहने देंगे अब enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे यहां registration type में composition सेलेक करेंगे और यहां उसका gst number टाइप करेंगे अब इस leisure को save कर लेंगे हम enterprise करते हुए आगे बढ़ रहे हैं party details की window आ रही है इसे भी check करके save कर लेते हैं हम वापस sales voucher पर आ गए हैं यहां हम sales account select करेंगे और enterprise करेंगे अब name of item में printer select करेंगे यहां पर quantity type करेंगे यह देखे rate में वही rate आ रहा है जिस rate में हमने माल बेचा है इसके अलावा हमने और कोई item नहीं बेचा है इसलिए enter press करके आगे बढ़ रहे हैं यहां हमें text के laser select करना होंगे याद रखें यह cell भी state के अंदर ही की गई है इसलिए हम यहां cgst और sgst के laser select कर रहे हैं चलिए इसे save कर लेते हैं अब gstr1 पर जाकर इसकी gst report देख लेते हैं देखिए अभी हमने जमाल बेचा वो gstr1 में b2b में दिखाई दे रहा है ध्यान रखें जब हम gst की purchase report gstr2 के b2b में देखते हैं तो उसमें सिर्फ regular dealer से की गई खरीद ही दिखाई पड़ती है जबकि यहां हम gst cells की जो report gstr1 के b2b में देख रहे हैं इसमें किसी भी register dealer यानी regular dealer और composite dealer दोनों को बेचे गए माल की report दिखाई पड़ती है अभी हमने आपको regular dealer और composite dealer को माल बेचना बता दिया आई अब तीसरे type की cells को भी समझ लेते हैं आपको ध्यान होगा कि हमने gst introduction वाली वीडियो में बताया था कि जिन dealers के पास gst registration नहीं होता है उन्हें unregister dealer कहते हैं इस तरह के dealers का कारोबार बहुत छोटे पैमाने पर होता है इसी तरह prior जो भोगता यानी consumer होते हैं उनके पास भी gst registration नहीं होता है इन दोनों के बिल बनाने की process एक ही है चाहे हम unregistered dealer का बिल बनाए या consumer का बिल बनाए दोनों की report b2c में दिखाई पड़ती है चलिए दिखते हैं हमारे पास एक customer आया और उसने कहा कि उसे एक monitor चाहिए जिसका payment वो हमें तुरंत कर रहा है इसका मतलब हम जो बिल बनाएंगे वो नकद का बनाएंगे यानी की cash sell का हम sales voucher पर है party name में cash select करेंगे यह देखिए order details की screen आ रही है चुकि party ने ये माल cash में खरीदा है इसलिए यहाँ mode oblique terms of payment में हम cash type कर रहे हैं enterprise करते हुए हम party details पर आ गए हैं यहाँ हम buyers के आगे buyer का नाम type कर रहे हैं यहाँ उसका address type करेंगे state में मध्यप्रदेश ही रहने देंगे क्योंकि वो मध्यप्रदेश के भोपाल शहर का ही है यहाँ यदि buyer unregistered dealer है तो हमें unregistered select करना होगा और यदि consumer है तो consumer select करना होगा हम consumer select कर रहे हैं अब इस screen को save कर लेते हैं पहले की तरह ही यहाँ हम sales ledger select करेंगे item name में monitor लेंगे quantity 1 और rate 12,000 रुपीज टाइप करते हुए हम नीचे आ गए हैं अब हमें cgst और sgst के ledger select करना होगे यह देखिये हमने दोनों text लगा दिये हैं अब इस entry को save कर लेते हैं हमें customer को bill देना है तो आए उसका preview देख लेते हैं यदि यहाँ buyer के आगे party की details आ रही है तो ठीक है पर कई बार ऐसा भी होता है जैसा कि हम यहाँ देख रहे हैं यहाँ बनाते समय हमने party की पूरी details दी थी पर वो यहाँ दिखाई नहीं पड़ रही है उसके जगर केवल cache लिखा हुआ है तो अब ऐसे में क्या करना होगा तो यहाँ हमें वापस print screen पर जाकर कुछ configuration करना होगा उसके लिए यहाँ पर हम type करेंगे party यह देखे यहाँ show name and address from party master option yes है हम इसे no करके इस screen को save कर लेते हैं और फिर से preview देख लेते हैं यह देखे कैश की जगर अब party की पूरी details आ रही है आई अब इसकी GST report देख लेते हैं उसके लिए GSTR 1 पर जाएंगे यह देखे अभी हमने जो bill बनाया था उसकी report B2C small में दिखाई पड़ रही है जब हम अपने राज से किसी दूसरे राज में माल बेचते हैं यानि अपने राज की सीमा के बाहर कोई cell करते हैं तो उसे interstate cell कहते हैं इसे हम एक उदारण से समझ लेते हैं माल लेजे हम मधिप्रदेश के व्यापारी हैं और हम अपना माल राइपुर जो की 36 गड़ स्टेट में आता है वहां की व्यापारी को बेच रहे हैं तो इस तरह की cell को हम interstate cells कहते हैं ध्यान रखें हम regular dealer हैं इसलिए हमारे जितने भी cell होंगे चाहे वो किसी regular dealer को हो composition dealer को हो किसी unregistered dealer को हो या फिर consumer को हो ये सभी taxable होंगे यानि कि हमारा जो भी cells will बनेगा उस पर हम tax लगा कर ही माल बीचेंगे आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि GST से संबंदित सभी महत्वण बातें हम इसके पहले की वीडियोस में बता चुके हैं इसलिए इस वीडियो को अच्छे से समझने के लिए पहले उन वीडियोस को सरूर देख लें चलिए अब हम सभी तरह के sales को एक एक करके समझ लेते हैं पहला है किसी regular dealer को माल बीचना इसके लिए हम एक उधारन लेते हैं हमने 2 अप्रेल को वासू ट्रेडर्स जो की रायपूर 36 गड़ के regular व्यापारी हैं उनको monitors के 5 नग 14,000 रुपे प्रती नग के भाव से उधार बेचे जिस पर 18 प्रतिशत से GST चार्ज किया चलिए अब इसका sell bill बना लेते हैं अभी हम gateway of tally पर हैं वाउचर के लिए V प्रेस करेंगे और sales voucher के लिए F8 प्रेस करेंगे यदि आपको date बदलना हो तो F2 प्रेस करके बदल सकते हैं पार्टी अकाउन नेम में हमें वासू ट्रेडर्स का लेजर सेलेक करना है जो की बना हुआ नहीं हैं तो पहले हम इसे बना लेते हैं एड्रेस में पार्टी का एड्रेस टाइप कर रहे हैं यहां स्टेट में 36 गड़ सेलेक कर रहे हैं क्योंकि यह व्यापारी 36 गड़ स्टेट का है एंटरप्रेस करते हुए हम रजिस्ट्रेशन टाइप पर आ गए हैं यहां हम रेगूलर सेलेक कर रहे हैं अब यहाँ पर पार्टी का GST नमबर टाइप कर रहे हैं अब Ctrl और A कीज प्रेस करके इसे सेव कर लेते हैं Enter प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे यह देखें पार्टी डिटेल की विंडो यहाँ पर आ रही है यहाँ हम पार्टी का नाम, अड्रेस और GST नमबर एक बार चेक कर लेते हैं यहाँ Cells लेजर में Cells अकाउंट सेलक कर रहे हैं यहाँ हम मॉनिटर सेलक कर रहे हैं यहाँ पर क्वांटिटी और यहाँ पर रेक टाइप कर रहे हैं यहाँ देखिए, अमाउंट में 70,000 आ रहा है विगो यहाँ कोई दूसरा आईटम सेलक करना होता तो हम इसी तरह से कर सकते हमें और कोई आईटम आईटम नहीं करना है इसलिए हम आउन्यचकर कर के आगे बढ़ रहे हैं हमने यह माल State के बाहर बेचा है तो यहां हमें IGST सेलेक करना होगा IGST का लेजर बनाना हम आपको पहले ही बता चुके है देखिए यहां IGST सेलेक करते ही टेक्स की वैल्यू 18% के हिसाब से आ गई है एंटरप्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे यह देखिए Billwise Details की स्क्रीन आ रही है यहां Type of Reference में New Reference पहले से ही सेलेक्टेड है और हमें यही चाहिए इसलिए एंटरप्रेस करते हुए आगे बढ़ रहे हैं अब इस एंटरी को सेव कर लेते हैं आए अब हम Page Up की प्रेस करके Bill का Preview देख लेते हैं अब GST की रिपोर्ट भी देख लेते हैं यह देखिए अभी हमने जिस रेगूलर डीलर को सेल की थी वो यहां B2B में दिखाई पड़ रही है चलिए अब Escape की प्रेस करके वापस सेल्स वाउचर पर चलते हैं अब हम आपको दूसरा बिल जो की एक Composition Dealer को माल बेचने का है उसके बारे में बता देते हैं हमने सूर्य ट्रेडर्स जो की उतर प्रदेश का Composite Dealer है उसको 2 अप्रेल को एक नग मॉनिटर 14,500 रुपए के भाव से उधार बेचा आए इसका Cells Voucher बना लेते हैं सबसे पहले तो पार्टी का लेजर क्रियेट कर लेते हैं Under में सन्रि डेटर ग्रुप सेलेक्ट करेंगे Address में पार्टी का address टाइप कर रहे हैं यहां state में उतर प्रदेश सेलेक्ट कर रहे हैं Enterprise करते हुए हम Registration टाइप पर आगए हैं यहां हम Composition सेलेक्ट कर रहे हैं यहां उसका GST नमबर टाइप कर रहे हैं अब इस लेजर को सेव कर लेते हैं एंड़ प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे पार्टी डिटेल्स की विंडो यहां पर आ रही है इसे भी सेव कर लेते हैं यहां हम सेल्स अकाउंट सेलेक्ट कर रहे हैं नेम ओफ आइटम में मॉनिटर सेलेक्ट कर रहे हैं यहां पर क्वांटिटी और यहां रेट टाइप करेंगे हमने और कोई आइटम नहीं बेचा है इसलिए एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ रहे हैं अब हम आईजी अस्टी का लेजर सेलेक्ट करेंगे यह देखे 18% से टेक्स की वेल्यू आ गई है यहां न्यू रेफरेंस सेलेक्टिड है अब एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे अब इस एंटरी को भी सेव कर लेते हैं इसके GST रिपोर्ट देखनी के लिए हम फिर से GSTR 1 पर चलते हैं यह देखिए अभी हमने जिस कंपोजिशन डीलर को सेल की थी वो भी यहां B2B में दिखाई पड़ रही है ध्यान रखें किसी भी रजिस्टर डीलर को चाहे वो कंपोजिशन डीलर हो या रेगूलर डीलर उसको की गई सेल GSTR 1 के B2B में ही दिखाई देती है अभी हमने आपको रेगूलर डीलर और कंपोजिशन डीलर को माल बेचना बताया चलिए अब तीस्रे टाइप की सेल्स भी समझ लेते हैं आपको दिहान होगा कि हमने GST इंट्रोड़क्शन वाली वीडियो में बताया था कि जिन डीलर के पास GST रेजिस्ट्रेशन नहीं होता है उन्हें अन्रेजिस्टर डीलर कहते हैं इस तरह के डीलर का कारोबार बहुत छोटे पैमाने पर होता है इसे तरह प्राया जो कंज्यूमर यानि माल के उपभोगता होते हैं उनके पास भी GST रेजिस्ट्रेशन नहीं होता है अन्रेजिस्टर डीलर और कंज्यूमर दोनों के बिल बनाने की प्रोसेस एक ही है तो चलिए शुरू करते हैं हमारे पास एक ग्राहक आया और उसने कहा कि मुझे एक मॉनिटर चाहिए जिसका पेमेंट में नगत कर रहा हूँ इसका मतलब यह है कि हम जो बिल बनाएंगे वो कैश सेल का बनाएंगे अब ही हम सेल्स वाउचर पर ही हैं पार्टी नेम में कैश सिलेक कर रहे हैं यहां मोड ऐलिक टम्स आफ पेमेंट में कैश टाइг कर रहे हैं एंटर परेस करते हुए आगे बढ़ेंगे पार्टी डिटेल्स की स्कृरीण आ रहे है यहां हम बायर्स के आगे बायर का नाम टाइब कर रहे हैं यहां उसका अडरेस टाइब कर रहे हैं और यहां स्टेट में महाराष्र सिलेक कर रहे हैं क्योंकि पूना शहर महाराष्र में आता है एंटरब्रेस करते हुए हम GST Registration टाइप पर आ गए हैं यदि बायर अन्रजिस्टर डीलर होता तो यहां हमें GST Registration टाइप में Unregistered सिलेक करना होता पर यह कंजूमर है इसलिए हम कंजूमर सिलेक कर रहे हैं और आप इस स्क्रीन को सेव कर लेते हैं पहले की तरह ही यहां भी Cells Account सिलेक करेंगे आइटम नेम में Monitor लेंगे Quantity और Rate टाइप करते हुए हम लीचे आ गए हैं यहां IGST का लेजर सिलेक कर रहे हैं यह देखिए Tax का Amount आ गया है अब इस Entry को सेव कर लेते हैं आईए अब GSTR 1 पर चलकर इसकी रिपोर्ट देख लेते हैं यहां एक महतुपुन बात ध्यान रखें इंटरस्टेट सेल्स की स्थिती में Unregistered Dealer या Consumer के Bill का Amount कितना भी हो उसकी रिपोर्ट B2C Small में दिखाई पड़ती है जबकि Interstate Cells की स्थिती में Unregistered Dealer या Consumer का Bill यदि 5,00,000 या उससे कम है तो उसकी रिपोर्ट B2C Small में ही दिखाई पड़ती है और यदि उसके Bill का Amount 2,500,000 से ज्यादा हो तो उसकी रिपोर्ट B2C Large में दिखाई पड़ती है अभी हमने जो Bill बनाया था वो 1,500,000 से कम था इसलिए इसकी रिपोर्ट B2C Small में ही दिखाई पड़ेगी यह देखे हमने जो Bill बनाया था उसकी रिपोर्ट यहां दिखाई पड़ रही है यहाँ पर हम आपको कुछ समझाना चाहते हैं उसके लिए पहले Escape की प्रेस करेंगे और अब Page Up की प्रेस करके वापस वाउचर पर आ गए हैं यहाँ हम इस Bill की Quantity चेंज करके एक की जगह सत्रा कर देते हैं यह देखे अब इस Bill का Amount 2,60,780 हो गया है यानि धाई लाग से अधिक हो गया है अब वापस GSTR 1 पर चलकर इसकी रिपोर्ट B2C Large में देख लिते हैं देखे अब यह Bill B2C Small के स्थान पर B2C Large में दिखाई पड़ रहा है क्योंकि अब Bill Amount 2,60,000 से अधिक हो गया है इस वीडियो को हम तीन भागों में बना रहे हैं पहले भाग में हम आपको दो ऐसी परिस्थितियों के बारे में बताएंगे जिनमें Debit Note Voucher बनाए जाते हैं पहली परिस्थिति है जब खरीदा हुआ माल वापस करना हो यानी Purchase Return करना हो और दूसरी इस्थिति जब खरीदे हुए माल की Quality अच्छी ना हो और हमें Supplier को माल वापस ना करते हुए माल पर कुछ Discount लेना हो तो सबसे पहले देखते हैं खरीदे हुए माल को वापस करना यानि देबिट नूट वाउचर का उप्योग करते हुए पर्चेस रिटन की एंट्री करना हमने वीडियो नंबर 32 जो की डेबिट नूट की बेसिक वीडियो है उसमें आपको बताया था कि जब कस्टमर द्वारा किसी भी कारण से जैसे माल खराब हो जिस क्वालिटी के माल का ओर्डर दिया था वैसा माल ना हो या अन्य किसी कारण से खरीदा हुआ माल पूरा या देबिट नूट वाउचर का उपयोग किया जाता है ध्यान रखें हम जो माल वापस कर रहे हैं उसे पर्चेस में से कम किया जाता है और ऐसा करने के लिए पर्चेस रिटन का लेजर बनाया जाता है और ये लेजर पर्चेस अकाउंट्स ग्रूप के अंतरगत बनाया जाता अब सवाल ये है कि जब हम debit note की वीडियो पहले ही बना चुके हैं तो फिर से ये वीडियो बनाने की जरूरत क्यों पड़ी तो हम आपको बताना चाहेंगे कि पहले वाली वीडियो बेसिक लेवल की थी और बगैर GST की थी पर अब लगबग सभी इस्थानों पर GST के साथ ही माल का क्रह विक्रह होता है और पिछली चार वीडियो में हम GST के साथ क्रह विक्रह करना सिखा चुके हैं ये वीडियो भी उसी कड़ी का हिस्सा है इसमें हम GST के साथ debit note बनाना सिखा रहे हैं ध्यान रखें अभी हम जो माल खरीद रहे हैं वो GST लगा कर खरीद रहे हैं तो जब हम माल वापस करेंगे तो GST लगा कर ही वापस करेंगे यानि अब हम जो debit note बना रहे हैं उसका प्रभाव हमारी GST की purchase report जो की GST R2 में दिखाई पड़ती है उस पर भी पड़ेगा 2 April 2021 को 10,000 रुपे प्रतिनक के भाव से 5 तक monitor उधार खरीदे थे जिसका bill number 2 है उसमें से एक monitor खराब निकल गया वो ठीक से काम नहीं कर रहा था तो हम 2 April को debit note voucher बना कर उसे supplier को वापस कर रहे हैं यानि purchase रिटन कर रहे हैं तो आईए देखते हैं कि debit note voucher में इसकी entry किस प्रकार करेंगे अभी हम gateway of tally पर हैं accounting voucher के लिए V प्रेस करें अब debit note voucher के लिए alter और F5 keys प्रेस करें यहां देखिए debit note voucher open नहीं हो रहा है इसका मतलब है कि debit note voucher अभी activate नहीं है इसे activate करनी के लिए हमें other vouchers पर जाना होगा उसके लिए F10 प्रेस करेंगे F10 प्रेस करते ही यहां list of voucher type दिखाई पड़ेगी यहां से show inactive पर जाकर enter प्रेस करेंगे यह देखिए ऐसा करते ही सभी प्रकार के voucher types दिखाई दे रहे हैं इसमें से जो options बंद हैं वो धुंदले दिखाई पड़ रहे हैं अब इन में से आप जो option चालू करना चाहते हैं उस पर जाकर enter प्रेस करेंगे हम debit note पर जाकर enter प्रेस कर रहे हैं यह देखिए यह इस तरह का message आया है जिसमें लिखा है आपको debit note voucher type activate करने की ज़रूरत है क्या अभी activate करें अभी activate करने के लिए yes पर क्लिक करें हम yes के लिए enter प्रेस कर रहे हैं यह देखिए ऐसा करते ही debit note voucher creation screen आ रही है डेट चेंज करने के लिए F2 की प्रेस करेंगे, यहां हम वो तारिख डालेंगे जिस तारिख में हम माल वापस कर रहे हैं। यहां पार्टी अकाउंट नेम सेलेक करने के पहले एक महतुपुन बात का ध्यान रखें कि हमने जो माल खरीदा था जिसमें से हम पूरा या आंशिक रूप से माल वापस कर रहे हैं। यदि उसका पेमेंट हम सप्लायर को कर चुके हैं तो यहां पर एध्यान रखना होगा कि यदि सप्लायर गोट्स रिटरन के साथ ही हमें उस माल का पेमेंट कैश या चैक से हाथों हाथ कर देता है। तो फिर हम party account name में supplier के नाम की जगह उसने हमें जिस तरह से payment किया है उसका ledger. जैसे यदि supplier ने cash payment किया है तो cash account और यदि supplier ने हाथों हाथ check दे दिया है तो उस bank का account select करना होगा जिसमें हम उसका दिया हुआ check deposit करने वाले हैं. और यदि supplier हाथों हाथ payment नहीं करता है तो हमें supplier का ledger select करना होगा चूँकि हमने जो माल खरीदा था अभी तक हमने उसका payment नहीं किया है तो इन बातों का यहाँ पर कोई महत्व नहीं है बस आप भविश्य के लिए ये ध्यान रखें. अभी हम supplier सुरेश ट्रेडर्स का ledger select कर रही हैं. पार्टी अकाउंट नेम select करते ही dispatch details की window आएगी इसमें हम जिस तरह से माल वापस कर रहे हैं उसकी details देना हैं. हम आगे बढ़ रहे हैं अब यहाँ नीचे original invoice details में original invoice number के आगे हमें supplier का वो bill number टाइप करना हैं जिस bill का माल हम वापस कर रहे हैं. इसके बाद यहाँ पर उस bill की तारिख टाइप करें अब enter press करें यह देखे पार्टी details वाली window आ रही है यदे आपको यहाँ कोई changes करना हों तो कर ले हमी कोई changes नहीं करना हैं इसलिए हम control और A प्रेस करके आगे बढ़ रहे हैं. हम माल वापस यानि purchase written कर रहे हैं तो यहाँ ledger account में हमें purchase written का ledger select करना होगा जो कि अभी बना हुआ नहीं है. इसे बनाने के लिए alter और C प्रेस करेंगे अब यहाँ name में type करें purchase written अंडर में purchase account group select करेंगे अब इस screen को save कर लेते हैं. हम name of item पर आ गए हैं यहाँ हमें वो item select करना होगा जो हम वापस कर रहे हैं. यहाँ पर जितनी quantity में माल वापस कर रहे हैं वो type करेंगे. हमने monitor जिस भाव में खरीदा था यहाँ पर वही rate टाइप करना है. यदि हम एक से ज्यादा item वापस कर रहे होते तो उन्हें भी इसी तरह से यहाँ select कर लेते हैं. हम और कोई item वापस नहीं कर रहे हैं तो हम आगे बढ़ते हैं. देखें यहां end of list आ रहा है, हम bake space की press कर रहे हैं और list of leisure accounts में से IGST select कर रहे हैं. क्योंकि हमने यह माल कानपूर के व्यापारी से खरीदा था और खरीदते वक्त हमने IGST पे किया था, तो माल वापस करते वक्त भी हम IGST ही लगाएंगे. ध्यान रखें यदि हमने माल अपने प्रदेश के अंदर से खरीदा होता तो हम उसे वापस करते वक्त यहां पर CGST और SGST लगाते. यह देखें यहां पर IGST का amount अठारा सु रुपए आ गया है, अब enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे. यहां provide GST details के आगे yes select करना होगा. ऐसा करते ही यहां हमसे reason पूछा जा रहा है. हम sales return select कर रहे हैं. यहां suppliers debit credit note number और date blank रहने दें. जब supplier को माल प्राप्थ होगा और वो हमें इसका credit note देगा, तब हम अपने voucher को edit करके यहां supplier का credit note number और यहां पर date डाल देंगे. जब कोई customer debit note issue करता है, तो supplier उसके against credit note issue करता है. और यहां भी हम debit note बना रहे हैं, तो supplier उसके against हमें credit note बना करके देगा. इसे हम detail में credit note वाली वीडियो में समझाएंगे. हम enterprise करते हुए method of adjustment पर आ गए हैं, यहां हमें against reference select करना होगा. pending bills में सिर्फ वो ही bill दिखाई पड़ रहा है, जिसका माल हम वापस कर रहे हैं. इसे select करते हुए हम आगे बढ़ रहे हैं, यहां पर narration type करके अब इस entry को save कर लेते हैं. अब GSTR2 में जाकर इसका effect देख लेते हैं, उसके लिए हम alter और G keys को press कर रहे हैं. अब search bar में GST type करेंगे और यहां GSTR2 select कर रहे हैं. देखिए यहां credit oblique debit notes regular में 10,000 minus हो रहा है और ITC available भी 1800 minus हो रहा है. सरल शिब्दों में कह सकते हैं कि goods के साथ tax भी minus हो गया है. चलिए अब हम stock summary भी देख लेते हैं. यह देखिए हमने सुरेश traders को एक monitor वापस कर दिया है, इसलिए वो यहां पर minus में दिखाई पड़ रहा है. अब हम party का leisure देख लेते हैं. यह देखिए सुरेश traders के leisure में हमने जो माल वापस किया है उसके 11,800 रुपए debit हो गए हैं. अब हम देखते हैं वो दूसरी परिस्तिती जिसमें debit note बनाया जाता है. जब हम कोई माल खरीदते हैं और उसकी quality अच्छी नहीं होती है, तो हम supplier को माल में क्या शिकायत है यह बताते हैं, और माल वापस ना करते हुए उससे माल पर कुछ discount देने के लिए कहते हैं. supplier उस शिकायत से सहमत होकर भरपाई के रूप में customer को कुछ छूट देने की सहमती प्रदान करता है, तो इस तरह की छूट की राशी को भी customer द्वारा debit note voucher में record किया जाता है. ध्यान रखें, इस तरह के transaction से माल की quantity कम नहीं होती, इससे सिर्फ माल की value पर effect पड़ता है. इसे अच्छे से समझने के लिए पहले हम एक purchase के entry कर लेते हैं. यहां हमने सुधाकर traders से दो items खरीदे हैं, पहला 10,000 रुपए प्रतिनक के हिसाब से 5 नक printers और दूसरा 5,000 रुपए प्रतिनक के हिसाब से 3 सिलाई machine. इसमें हमने printer पर 18 प्रतिशत GST और सिलाई machine पर 12 प्रतिशत GST चुकाया है. आये purchase voucher में इसकी entry कर लेते हैं. हमारे पास stock item सिलाई machine बना हुआ नहीं है, तो पहले इसे बना लेते हैं. GST के साथ stock items कैसे बनाते हैं यह हम आपको अपनी वीडियो नंबर 76 में डीटेल में बता चुके हैं. ध्यान रखें, इसके पहले हमने जितने भी stock items बनाए थे, वो सभी 18% वाली थे और यह 12 प्रतिशत वाला है. तो integrated text में हम 12% टाइप करेंगे. आईए बस entry को save कर लेते हैं. हमें जैसे ही माल प्राप्त हुआ हमने उसे चेक किया. चेक करने पर मालूम पड़ा कि supplier ने माल जिस quality का बताया था वैसा नहीं है. हमने इस बारे में supplier सुधाकर traders से बात की कि आपने जो माल भेजा है उसकी quality अच्छी नहीं है. हम माल तो वापस नहीं कर रहे हैं पर इस माल पर हम कुछ discount चाहते हैं. supplier ने 300 रुपए प्रती printer के हिसाब से 5 printer पर 1500 रुपए और 200 रुपए प्रती machine के हिसाब से 3 सिलाई machine पर 600 रुपए discount देने के लिए सहनती प्रदान की. आईए हम इस discount के entry debit note voucher में कर लेते हैं. debit note voucher के लिए या तो alter और F5 प्रेस करें या फिर यहां क्लिक करें और यहां debit note पर क्लिक करें. यह देखे debit note voucher creation window आ रही है सबसे पहले voucher की date चेक करेंगे यदि सही है तो ठीक और यदि गलत है तो ठीक कर लेंगे. पार्टी अकाउन नेम में हम पार्टी का नाम सुधाकर ट्रेडर सेलेक करेंगे. पार्टी अकाउन नेम सेलेक करते ही dispatch details की window आएगी. इसे हम blank छोड रहे हैं क्योंकि हम कोई माल वापस नहीं कर रहे हैं. Enterprise करते हुए आगे बढ़ रहे हैं. अब यहां नीचे original invoice details में original invoice number के आगे हमें supplier का वो bill number टाइप करना है, जिस bill के माल पर supplier ने हमें discount देने की स्विक्रती प्रदान की है. इसके बाद यहां उस bill की तारीख type करेंगे और फिर enter press करेंगे. यह देखे पार्टी details वाली window आ रही है, हम control और A प्रेस करके आगे बढ़ रहे हैं. लेजर account में हमें एक नया लेजर, discount on purchase के नाम से create करना होगा. अंडर में हम purchase accounts group select करेंगे, क्योंकि हमें जो discount मिल रहा है उससे हमारा खरीद मुल्य कम होने वाला है, यानि इसका प्रभाव सीधे purchase पर पढ़ने वाला है. अब name of item में printer select करेंगे, quantity को blank ही रहने देंगे क्योंकि हम कोई माल वापस नहीं कर रहे हैं. चुकि हमें 5 printers पर 300 रुपए प्रती printer के हिसाब से 1500 रुपए discount प्राप्त हुआ है, इसलिए amount में 1500 टाइप कर रहे हैं. अब दूसरा item, sewing machine select कर रहे हैं. यहां भी हम quantity को blank ही रहने देंगे, amount में 600 टाइप करेंगे और enter press करते हुए आगे बढ़ेंगे. यह देखे हमें printer और sewing machine पर जो discount मिला है, वो हमने type कर दिया है. अब हमें इनकी tax की value भी कम करना होगी. ध्यान दें, यह माल हमने अपने ही राजे से खरीदा था और खरीदते समय cgst और sgst चुकाया था. इसलिए यह दोनो tax ही यहां हमें कम करना होंगे. हम cgst और sgst के leisure select कर रहे हैं, यह देखे cgst 171 रुपए और sgst 171 रुपए आ रहा है. अब यहां पर सवाल यह है कि दोनों item अलग-अलग tax rate के हैं, तो tax किस तरह से calculate हुआ है? तो उसके लिए हम alter और a की इसको press करेंगे, यह देखे हमारे सामने tax analysis की window आ रही है. अब इसका detailed view देखने के लिए alter और f5 press करें. यह देखें यहां पर सपश्ट हो रहा है कि कौन सा item किस tax rate का है और उस पर कितना tax बना है. जब हम enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे, यहां provide gst details के आगे yes select करना होगा. ऐसा करते ही यहां हमसे reason पूछा जा रहा है, हम other select कर रहे हैं. और यहां suppliers debit oblique credit note number के आगे, यदि हमें supplier ने credit note दे दिया है तो उसका number डाल देंगे, और यदि credit note नहीं दिया है तो अभी इन्हें blank ही रहने देंगे. जब supplier हमें इसका credit note देगा, तब हम अपने इस voucher को edit करके यहां supplier का credit note number और यहां पर date डाल देंगे. यहां method of adjustment में against reference आ रहा है, यह सही है, इसलिए हम आगे बढ़ रहे हैं. यहां हमें वो bill select करना है, जिस पर हमें discount मिल रहा है. enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे, यहां narration type करेंगे, अब इस entry को save कर देंगे. अब हम stock summary देख लेते हैं, यह देखिए यहां पर discount तो दिखाई पढ़ रहा है, जिससे माल का मुल्य कम हो गया है, पर quantity पर कोई फर्क नहीं पड़ा है. आइए अब हम इसके report GSTR2 में जाकर देख लेते हैं. यह देखिए इस debit note को बनाने से purchase की value कम हो गई है, और यही कारण है कि हमें जो ITC मिल रही थी वो भी कम हो गई है. इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी परिस्तितियों के बारे में बताएंगे, जिनमें debit note बनाया जाता है. जैसे जब हम supplier द्वारा दिया गया कोई target पूरा करते हैं और उस target पर कोई incentive प्राप्त होता है. दूसरी परिस्तिती जब हम sales invoice बनाते हैं और उसमें गलती से कम भाव से बिल बना देते हैं, तो इस भूल को सुधारने के लिए debit note बनाया जाता है. तीसरी परिस्तिती है, यदि supplier ने गलती से ज़्यादा भाव से बिल बना दिया है, तो इस गलती को सुधारने के लिए भी debit note बनाया जाता है. आगे बढ़ने से पहले हम आपको discount और incentive से संबंधे debit note और credit note बनाने की एक important condition के बारे में बता देते हैं. जब ही supplier और customer के बीच कोई sell purchase होती है, तो उस समय ही उन दोनों के बीच किसी discount या incentive के बारे में बात हो जाती है. जैसे किसी supplier ने माल बेशते समय अपनी customer से कहा कि भाई यदि आप 10 दिन में मुझे इस bill का payment कर देंगे, तो मैं आपको 2% cash discount दूँगा. या फिर इसी तरह supplier ने कहा कि आप जो आइटम खरीद रहे हैं, यदि पूरे मा में इसका quantity target 100 पूरा कर लिया, तो मैं आपको 50 रुपे प्रती आइटम incentive दूँगा. तो ये एक तरह का agreement है, इस तरह के discount या incentive को लेने या देने के लिए, जो भी credit note और debit note बनेंगे, उनमें discount या incentive पर भी GST calculate होगा. यानि discount या incentive के साथ ही उसका GST भी कम होगा. और यदि supplier और customer के बीच self-purchase के समय इस तरह का कोई agreement नहीं होता है, और बाद में supplier अपने customer को किसी कारण से कोई discount या incentive देता है, तो उस पर GST calculate नहीं होगा. अब इन बातों को हम practical के साथ और अच्छे से समझेंगे. चलिए पहली condition देखते हैं, जब कोई customer supplier द्वारा दिया गया target पूरा करता है और उस पर कोई incentive प्राप्त होता है, तो customer द्वारा उसकी entry debit note में कैसे की जाती है? इसे समझने के लिए पहले हमें एक purchase voucher बनाना होगा. आपको ध्यान होगा कि इसके पहले पार्ट में हमने सुधाकर ट्रेडर्स से एक मई को 5 printer और 3 sewing machine खरीदी थी. तब सुधाकर ट्रेडर्स ने हमसे कहा था कि यदि आप इस पूरे मई माह में 10 sewing machine या उससे अधिक sewing machine खरीद लेंगे तो मैं आपको 5000 रुपए incentive दूँगा. इसे incentive को ध्यान में रखते हुए हमने 2 मई को सुधाकर ट्रेडर्स से 8 से लाई machine और खरीद ली. चलिए आगे पढ़ने से पहले इसका purchase voucher बना लेते हैं. 31 मई को हमने सुधाकर ट्रेडर्स से कहा कि हम मई माह में आप से पहले 3 और बाद में 8 यानि कुल 11 से लाई machine खरीच चुके हैं. और जैसा कि आपने कहा था, आप हमें इसके incentive का credit note दे दें. उसने हमें 5000 और उस पर 12 प्रतिशत GST लगा कर credit note दे दिया. हमेशा ध्यान रखें, supplier द्वारा दिये गए credit note की entry, customer debit note में करते हैं. इसके बारे में हम आपको आगे credit note वाली वीडियो में detail में समझाएंगे. तो आएए इस credit note की entry हम अपने यहाँ debit note voucher में कर लेते हैं. सबसे पहले voucher की date चेक करें. पार्टी अकाउंन नेम में हम पार्टी का नाम सुधा कर ट्रेडर से लग कर रहे हैं. Dispatch details हम blank चोड़ रहे हैं क्योंकि हम कोई माल वापस नहीं कर रहे हैं. Original invoice details में, original invoice number के आगे हमें supplier के वो bill numbers टाइप करना हैं जिन bills के माल पर supplier हमें incentive दे रहा है. इसके बाद चोगी यहाँ एक ही तारिख टाइप हो सकती है, हम आखिरी बिल की तारिख टाइप कर रहे हैं. अब हम enterprise करते हुए आगे बढ़ रहे हैं. लेजर अकाउंट में हमें एक नया लेजर incentive on purchase के नाम से create करना होगा. और ये लेजर हम purchase account group के अंदर बनाएंगे क्योंकि इस incentive का सीधा संबन purchase से है. अब name of item में sewing machine select करेंगे क्योंकि हमें जो incentive प्राप्त हुआ है, वो sewing machine खरीदने का target पूरा करने से हुआ है. quantity को blank की रहने देंगे क्योंकि यहां माल का कोई transaction नहीं हो रहा है. amount में 5000 रुपे टाइप कर रहे हैं, अब enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे. यह देखिया हमें sewing machine पर जो incentive प्राप्त हुआ है, वो हमने टाइप कर दिया. अब हमें इस पर tax लगाना होगा. हम CGST और SGST के ledger सेलेक कर रहे हैं, यह देखिया CGST 300 रुपे और SGST 300 रुपे अपने आप आ गया है. प्रोवाइट GST डिटेल्स के आगे यह सिलेक करना होगा. ऐसा करते ही यहां हमसे reason पूछा जा रहा है, हम post sell discount यानी बिकरी के बाद छूट सिलेक कर रहे हैं. यहां suppliers, debit, oblique, credit note नमबर के आगे हमें supplier ने जो credit note दिया है, उसका नमबर और यहां उसकी date टाइप कर देंगे. Method of adjustment में against reference आ रहा है, इसमें हम sewing machine का जो आखरी बिल है उसे सिलेक कर लेंगे. अब enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे. यहां narration टाइप करेंगे और अब इस entry को save कर देंगे. आएब stock summary चेक कर लेते हैं. यह देखिए पहले sewing machine की average cost 4945.45 रुपए थी जो की 5000 incentive प्राप्थ होने पर कम होकर अब 4490.91 रुपए हो गई है. कहने का ताथ पर यह है कि incentive प्राप्थ होने से sewing machine की cost कम हो गई है. चलिए अब हम बात करते हैं अगली condition की. जब हम कोई sales invoice बनाते हैं और उसमें गलती से कम भाव से bill बना देते हैं. तो इस फूल को सुधारने के लिए भी debit note का उपयोग किया जाता है. इस तरह की entry को correction in invoice कहते हैं. इसे समझने के लिए पहले हम एक sell bill बना लेते हैं. हमने 1 जुलाई को दीपक ट्रेडर्स को 13,000 रुपए प्रतिनक के हिसाब से 2 monitor उधार बेची. कस्टमर को bill देने के बाद हमें ध्यान आया कि हमने तो दीपक ट्रेडर को 14,000 का भाव बताया था और bill गलती से 13,000 रुपए के भाव से बना दिया. बिल में हुई इस रेट की गलती को सुधारने के लिए हमें पार्टी का debit note बनाना होगा. यहां हम पार्टी का नाम दीपक ट्रेडर से लेक कर रहे हैं. डिस्पैच डिटेल्स ब्लैंक छोड़ रहे हैं क्योंकि हम कोई माल वापस नहीं कर रहे हैं. ओरिजिनल इन्वोईस डिटेल्स में ओरिजिनल इन्वोईस नंबर के आगे हमें अपने उस बिल का नंबर टाइप करना हैं. जो पहले हमने कस्टमर को माल के साथ दिया था. यानि जिसमें हमने गलत भाव लगा दिया था. और अब उसके सुधार के लिए हम डेबिट नोट बना रहे हैं. इसके बाद यहां उस बिल की तारिख टाइप करेंगे. यहां लेजर अकॉट में हमें सेल्स अकाउंट सेलेक करना होगा क्यूंकि हम ए जो डेबिट नोट बना रहे हैं उस cells के against बना रहे हैं, पर यहाँ एक समस्या यह है कि list of ledger accounts में cells account दिखाई नहीं पड़ रहा है, उसे लाने के लिए हम type करेंगे cells, यह देखिए ऐसा करते ही cells account आ गया है, enterprise करेंगे, यहाँ हमें वो item सेलेक करना होगा जिसका भाव हमने बिल में गलत लगा दिया था, quantity को blank की रहने दें, अब हम amount पर आ गए हैं, ध्यान रखें, हमने monitor का जो बिल बनाया था, वो 13,000 रुपए प्रतिनक के हिसाब से बनाया था, जबकि उसका rate 14,000 रुपए प्रतिनक था, मतलब यहाँ हमें 1,000 रुपए प्रतिनक के हिसाब से, दो monitors के 2,000 रुपए के difference का debit note बनाना है, हम amount में 2,000 रुपए टाइप कर रहे हैं, customer हमारे state का ही है, इसलिए यहाँ हमें cgst और sgst के laser select करना होंगी, यह देखिए, 180 रुपए cgst और 180 रुपए sgst आ रहा है, provide gst details को yes करेंगे, यहाँ reason में हम correction in invoice select कर रहे हैं, क्योंकि यह debit note हम sales invoice में rate के correction के उद्देश्य से बना रहे हैं, यहाँ method of adjustment में against reference आ रहा है, इसमें हमें वो bill number select करना है, जिसकी गलती को हम सुधार रहे हैं, देखिए यहाँ reference में bill number select करते ही debit note के amount की जगह, bill का pending amount आ गया है, और यह इसलिए आ रहा है, क्योंकि सामान यतर debit note का उप्योग supplier को purchase return करने, या supplier से purchase पर मिलने वाले discount को कम करने के लिए किया जाता है, पर यहाँ इसके विपरीत हम इसे customer के sales amount को बढ़ाने के लिए कर रहे हैं, इसलिए tally यहाँ पर थोड़ा confuse होता है, यही कारण है कि यहाँ हमें जिस amount का debit note बनाना है, वो amount टाइप करना होगा, और यहाँ CR के इस्थान पर DR टाइप करना होगा, debit हम इसलिए type करेंगे, क्योंकि हम debit note बना रहे हैं, अब हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ narration टाइप करेंगे, और अब इस entry को save कर देंगे, अब इसके report हम GSTR 1 में देखेंगे, क्योंकि यह debit note हमने sales के against बनाया है, और GST की sales report GSTR 1 में दिखती है, यह देखिए यहाँ पर taxable amount पहले 26,000 रुपए था, जो कि debit note बनाने के बाद, अब 2000 रुपए बढ़कर 28,000 हो गया है, साथ ही tax का amount भी बढ़ गया है, आईए अब हम ledger के outstanding report भी देख लेते हैं, उसके लिए alter और G प्रेस करें, यहाँ ledger type करें, और ledger outstanding पर जाकर enter प्रेस करें, यहाँ से party के नाम पर जाकर enter प्रेस करें, यहाँ reference number 7 दिखाई पड़ रहा है, हम इस पर जाकर enter प्रेस करेंगे, यह देखिए, उपर sales bill का amount, 3680 रुपए आ रहा है, और उसके नीचे हमने जो debit note बनाया है, उसका amount 2360 रुपए आ रहा है, इस तरह से अब हमें उससे कुल 33,040 रुपए लेना है, चले आगे बढ़ते हैं और आब बात करते हैं तीसरी condition की, अगर supplier ने जाने अन जाने में customer को ज्यादा भाव से बिल बना दिया हो, तो इस गलती को सुधारने के लिए भी customer debit note बनाते हैं, इसे हम एक उधारन से समझेंगे, हमने अपने supplier सुधाकर trader से 2 जुलाए 21 को 11,000 रुपए प्रतिनक के हिसाब से 5 नक प्रिंटर सुधार खरीदे, जिसका बिल नमबर 8 है, आए पहले इसका purchase voucher बना लेते हैं, purchase voucher बनाने के बाद हमें ध्यान आया कि हमने तो सुधाकर trader से printer 10,000 रुपए प्रतिनक से भावताय किये थे, और उसने 11,000 रुपए प्रतिनक के हिसाब से बिल भीश दिया, यानि 1,000 रुपए प्रति प्रिंटर के हिसाब से 5 प्रिंटर्स पर उसने 5,000 रुपए हमसे ज़ाधा ले लिये हैं, तो हमें भाव की इस गलती को सुधारने के लिए debit note बनाना होगा, यहां हम party account name में अपने supplier सुधाकर traders का नाम से लेक कर रहे हैं, dispatch details blank छोड़ रहे हैं क्योंकि यहां पर हमें कोई माल वापस नहीं करना है, original invoice details में, original invoice number के आगे हमें अपने supplier के उस bill का number टाइप करना है, जिसमें उसने हमें ज्यादा भावसे bill बना करके दे दिया था, यहां पर उस bill की तारीख टाइप करेंगे, अब हम ledger account पर आ गए हैं, यहां हमें purchase account सेलेक करना होगा, क्योंकि हम यह जो debit note बना रहे हैं, वो purchase के against बना रहे हैं, यानि purchase value कम करने के लिए बना रहे हैं, यहां हमें वो item सेलेक करना होगा, जिसका भाव supplier ने bill में गलत लगा दिया था, quantity को blank की रहने दें, अब हम amount पर आ गए हैं, यहां हम 1000 रुपए प्रति प्रिंटर के हिसाब से, 5 printers का rate difference 5000 रुपए टाइप कर रहे हैं, इसके बाद हमें CGST और SGST के लेजर सिलेक करना होगे, यह देखिए, 450 रुपए CGST और 450 रुपए SGST आ रहा है, provide GST details को yes करेंगे, यहां reason में correction in invoice सिलेक कर लेंगे, supplier's debit oblique credit note number और date को अभी हम blank चोड़ रहे हैं, जब supplier हमें इस debit note के against भूल सुधार कर credit note बना कर भीजेगा, तब हम इस voucher को edit करके उस credit note का number और यहां उसकी date डाल देंगे, यहां method of adjustment में against reference आ रहा है, इसमें हमें वो bill number सिलेक करना है, जिसकी भूल सुधार हम कर रहे हैं, यहां narration type कर देंगे, और अब इस entry को save कर देंगे, अब इसके report हम GSTR 2 में देखेंगे, क्योंकि यह debit note हमने purchase के against बनाया है, और GST की purchase report GSTR 2 में दिखाई देती है, यह देखिए taxable amount में 5000 रुपए माइनस हो गए है, साथ ही उस पर लगने वाला tax और ITC भी माइनस में दिखाई दे रहा है, आए अब इसकी laser report देख लेते हैं, यह देखिए उपर 64,900 रुपए purchase आ रही है और उसके नीचे 5,900 का debit note दिखाई पड़ रहा है, याने अब हमारी purchase 5,900 रुपए कम हो गई है, इस वीडियो में हम आपको एक बहुत ही महतुपून परिस्थिती के बारे में बताने जा रहे हैं, यह परिस्थिती है कि जब पहले से निश्चित किसी अवधी में supplier को payment करने पर cash discount प्राप्थ होता है, तो उसके लिए debit note कैसे बनाते हैं, इसे भी हम एक उदाहरण से समझ लेते हैं, हमने अपने supplier सुधाकर ट्रेडर्स से एक अगस्त 2021 को 10,000 रुपे प्रतिनक के भाव से 5 printers और 5,000 रुपे प्रतिनक के भाव से 5 sewing machine यानि 5 सिलाई machine उधार खरी दी, जसका bill number है 10, कुल बिल अमाउंट 87,000 का है, supplier ने माल देते समय हमसे कहा कि यदि आप इस बिल का payment 31 अगस्त या उससे पहले कर देंगे तो मैं आपको 2% cash discount दूँगा, चलिए पहले इसका purchase voucher बना लेते हैं, हमने 31 अगस को सुधाक ट्रेडर्स को 87,000 का 2% यानि 1740 रुपीज कम करके 85,260 रुपीज नगत दे दिये, तो आईए इस cash discount की entry debit note voucher में कर लेते हैं, यहाँ ध्यान दें, हम purchase के करिब एक महाबाद payment कर रहे हैं, पर जैसा कि GST का नियम है, यदि माल बेशते समय supplier ने कोई condition रखी थी, जैसे कि वो target पुरा करने पर incentive देगा, या निश्यत अवधी में payment करने पर cash discount देगा, की राशी के साथ GST की भी calculation होगी, आगे बढ़ने से पहले हम ये समझ लेते हैं, कि हमने 87,000 रुपए पर 2% के हिसाब से 1740 रुपए काट तो लिए, पर इसमें GST कितना है, ये भी समझना होगा, ये देखिए, माल का मुल्य 75,000 रुपए है और उस पर 12,000 रुपए टेक्स लगा है, हम माल के मुल्य और टेक्स दोनों का 2-2 प्रतिशत अलग निकाल लेते हैं, 25,000 रुपए का 2% हुआ 1500 रुपए और GST के 12,000 रुपए का 2% हुआ 240 रुपए, इस 240 रुपए में आधा 120 रुपए CGST है और बचा आधा 120 रुपए SGST है, अभी तक हमने जितनी भी डेविट नोट बनाए हैं, वो आईटम इन्वोईस मोड में बनाए हैं, जिसमें हमने आईटम सेलेक किया था और उसके आगे अमाउंट टाइप कर दिया था, इस बिल में तो दो ही आईटम्स हैं, परमाल लीजे यदि हमने एक बिल में 20 आईटम्स खरीदे होते, तो हमें आईटम इन्वोईस मोड में डिसकाउंट की एंट्री करने के लिए हर आईटम पर अलग अलग दो प्रतीशत से डिसकाउंट निकालना पड़ता, और फिर हम उसकी एंट्री कर पाते, जो की बहुत इकठिन काम होता, तो इसका हल ये है कि हम ये डेबिट नोट वाउचर आईटम इन्वोईस मोड की जगह अकाउंटिंग इन्वोईस मोड में बना ले, इससे हमें आईटम सेलेक करने की जरुरत नहीं पड़ेगी, तो आईए पहले हम इस voucher को accounting invoice mode में कर लेते हैं voucher में कितने mode होते हैं ये हम अपनी purchase voucher वाली video number 30 में विस्तार से बता चुके हैं party account name में हम supplier का नाम select करेंगे original invoice details में supplier का original invoice number और यहाँ पर date डालेंगे particular में हमें cash discount on purchase का leisure select करना होगा जो कि अभी बना हुआ नहीं है तो पहले हम वो बना लेते हैं यह भी purchase account group के अंडर में बनेगा क्योंकि इस discount का effect हमारी purchase value पर पढ़ने वाला है यहां हम 1500 type करेंगे यहां पर cgst का leisure select करेंगे amount में 120 type करेंगे इसी तरह sgst का leisure select करके amount 120 type करेंगे type of reference में against reference आ रहा है यहां हम वो bill number select करेंगे जिस पर हमें discount मिल रहा है यहां narration type करके आगे बढ़ जाएंगे यह देखिए एक warning आ रही है अभी हम इस warning को अंदेखा करके enterprise करके इस entry को save कर लेते हैं चलिए अब gstr2 देख लेते हैं पहले period change कर लेते हैं यह देखिए अभी हमने जो debit note की entry की है उसका इस report में कहीं effect नहीं दिखाई पड़ रहा है चलिए वापस voucher पर चलते हैं यह देखिए इस voucher में हमने discount और उस पर लगने वाले tax का amount type तो कर दिया है पर tally यह नहीं समझ पा रहा है कि यह tax discount पर किस तरह से calculate हुआ है इसके लिए हम voucher को alter और depress करके delete कर देते हैं और फिर से दूसरा voucher बना लेते हैं वाउचर बनाने के पहले हमें कुछ configuration करना पड़ेगा उसके लिए F12 की प्रेस करेंगे यहां से modify tax rate details of GST पर जाना होगा और इस option को yes करना होगा अब इस screen को accept कर लेते हैं चलिया voucher बना लेते हैं party account name में हम supplier का नाम select करेंगे original invoice details में supplier का original invoice number और यहां पर date डालेंगे particular में हम cash discount on purchase select कर रहे हैं यहां हम discount का amount type करके enter press कर रहे हैं देखिए ऐसा करते ही एक नई window text classification details आ गई है यदि आपके screen इस तरह की दिखाई पड़ती है तो ठीक है और यदि इसके स्थान पर इस तरह से दिखाई पड़ रही है तो F12 की press करें अब यहां दिखाई पड़ रहे options में से allow override accessible value और override tax rate को yes करें और इस window को save कर लें यहां classification nature में space bar press करेंगे और natures of transaction में से हम जिस तरह की purchase के against debit note बना रहे हैं वो select करेंगे जैसे यदि हमारी ये purchase interstate purchase यानि राज के बाहर से की गई खरीद होती तो यहां हम interstate purchase taxable select करतें चुकि हमारी ये purchase interstate purchase है यानि राज के अंदर की गई खरीद है तो उसके लिए यहां हम purchase taxable select करेंगे ध्यान रखें interstate purchase के लिए हमेशा purchase taxable select करना होता है अब आगे बढ़ने से पहले हमें एक calculation समझना होगी जैसा कि आप बिल में देख रहे हैं माल का मुल्य है 75,000 रुपए और उस पर GST लगा है 12,000 रुपए तो हमें सभी items को मिला कर average tax rate निकालना होगा इसका formula है tax का average rate is equal to GST divided by माल का मुल्य into 100 यहां पर हमारा GST है 12,000 रुपए माल का मुल्य है 75,000 रुपए into 100 is equal to 16 आ रहा है मतलब यहां पर tax rate 16% आ रहा है इसका कारण यह कि बिल में अलग-अलग tax rate के items थे और यह उनके tax का average है माल ली जी यहां पर सभी items 18% tax rate के होते तो फिर हमें इस तरह की कोई calculation नहीं करना पड़ती हम सिधे 18% लेकर आगे बढ़ जाते हम integrated tax में 16 type कर रहे हैं और enter press करते हुए आगे बढ़ रहे हैं अब particular में हम CGST और SGST के laser select करेंगे देखे पहले हमने tax का amount type किया था और इस बार tax अपने आप calculate हो गया है यहां हमें supplier का credit note number और यहां उसकी date type करनी है जो कि अभी अमारे पास नहीं है इसलिए हम इने blank छोड़ रहे हैं दिखे जैसे ही हम इस voucher को accept करने गए यहां एक छोटी window आ गई है इसमें तीन options हैं जिसमें हमें accept without conflicts यानि बगैर किसी विवाद के स्विकार करना है जिसके लिए O press करेंगे ऐसा करते ही voucher save हो गया है हम वापस GSTR2 में जाकर चेक कर लेते हैं ये देखिए अभी हमने जो entry save की थी उसका effect यहां पर दिखाई पड़ रहा है ध्यान रखें इसका कोई effect stock summary पर नहीं आएगा क्योंकि हमने इस entry में कोई item select नहीं किया था अभी हमने cash discount की entry debit note voucher में कर ली है अब हम सुधाकर traders को जो 85,260 रुपए नगत दे रहे हैं उसकी entry भी payment voucher में कर लेंगे इस वीडियो को हम दो भागों में बना रहे हैं पहले भाग में हम आपको कुछ ऐसी परिस्तितियों के बारे में बताएंगे जिनमें credit note voucher बनाए जाते हैं पहली परिस्तिती है बेचा हुआ माल वापस आना यानी sales return होना दूसरी परिस्तिती है जब हम कोई माल बेच देते हैं और customer कहता है कि माल की quality अच्छी नहीं है तो हम customer से माल वापस न लेते हुए उसे उस माल पर कुछ discount दे देते हैं और तीसरी परिस्तिती है जब हम कोई sales invoice बनाते हैं और उस bill में गलती से ज्यादा भाव लगा देते हैं तो उस bill की value कम करने यानि बिल में हुई गलती को ठीक करने के लिए credit note voucher बनाना होता है तो आएए सबसे पहले देखते हैं बेचा हुआ माल वापस आने यानि sales return की entry credit note voucher में कैसे करें हमने हमारे वीडियो नमबर 33 जो की credit note की basic वीडियो है उसमें बताया था कि जब customer किसी भी कारण से supplier से खरीदे गए माल को supplier को ही पूरा या आशिक रूप से वापस कर देता है तो supplier के लिए ये sales return कहलाती है और इस तरह के transaction को record करने के लिए supplier द्वारा credit note voucher का उप्योग किया जाता है ध्यान रखें supplier को जो माल वापस प्राप्त होता है उसे supplier को sales में से कम करना होता है और ऐसा करने के लिए sales return का ledger बनाना होगा और ये ledger sales accounts group के अंतरगत बनाया जाता है अब सवाल ये है कि जब हम credit note की वीडियो पहले ही बना चुके हैं तो फिर ये वीडियो बनाने की जरुरत क्यूं है पहले वाली वीडियो basic level की थी और बगर GST की थी पर वर्तमान में प्रायस सभी जग़ GST के साथ ही माल का क्रेविक्रे होता है और हम पिछली कुछ वीडियो में GST के साथ क्रेविक्रे करना और debit note का उपयोग करना सीख चुके हैं ये वीडियो भी उसी सीरीज का हिस्सा है इसमें हम GST के साथ क्रेडिट note बनाना बता रहे हैं ध्यान रखें अभी हम जो माल बेच रहे हैं वो GST लगा कर बेच रहे हैं तो जब हम कोई माल वापस लेंगे तो उसे भी हम GST लगा कर ही वापस लेंगे यानि अब हम जो ग्रेडिट note बना रहे हैं उसका प्रभाव हमारी GST की सल्स रिपोर्ट जो कि GST R1 में दिखाई पड़ती है उस पर भी पड़ेगा आगे बिढ़ने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि इस वीडियो को देखने से पहले हमारी डेविट note की तीन वीडियो सरूर देखें क्योंकि उनमें हमने ऐसी बहुत सी बाते समझाई हैं जो इस वीडियो में भी उपियोगी हैं तो चलिए बेचा हुआ माल वापस आने यानि सेल्स रिटन की एंट्री क्रेडिट नोट वाउचर में करने के लिए पहले हम एक सेल्स वाउचर बना लेते हैं हम एक अगस को टीपक ट्रेडर्स को पाँच प्रिंटर 15,000 रुपए प्रती नक के हिसाब से उधार बेच रहे हैं ये देखिए ये वाउचर अकाउंटिंग इन्वोईस मोड में उपन हुआ है हम इसका मोड चेंज करके आईटम इन्वोईस कर लेते हैं ये माल हम राज्य के अंदर ही बेच रहे हैं इसलिए इस पर हमें CGST और SGST लगाना होगा कस्टमर ने प्रिंटर मिलने के बाद हमें बताया कि 5 प्रिंटर्स में से एक प्रिंटर ठीक से काम नहीं कर रहा है इसलिए वो हमें वो प्रिंटर वापस भेज रहा है जैसा कि आपको ध्यान होगा हमने पिछली वीडियो में बताया था कि जब कस्टमर पर्चेस रिटन करता है तो उसके लिए डेबिट नोट बनाता है तो उसने हमें एक अगस को ही डेबिट नोट बनाकर उसके साथ प्रिंटर वापस भेज दिया यहां पर ध्यान दें कि जब कस्टमर खरीदा हुआ माल सप्लायर को वापस करता है तो कस्टमर के लिए ये पर्चेस रिटन होती है पर जब वही माल सप्लायर को वापस प्राप्त होता है तो सप्लायर के लिए ये सेल्स रिटन होती है और जिस तरह कस्टमर ने पर्चेस नोट बनाया है ठीक उसके विपरीत supplier sell के लिए अपने यहां credit नोट बनाएगा यहां आपको हमेशा याद रखना है कि जब customer debit n deployment बनाता है तो supplier उसके विपरीत kredit n queda बनाता है और इसी तरह जब supplier debit note बनाता है तो customer उसके विपरीत kredit noda बनाता है तो आये इस sells प्रेस रिटर्न के ट्रांसिक्षन को credit note में record कर लेते हैं credit note voucher के लिए alter और F6 कीज को press करें यह दिखें यहां credit note voucher open नहीं हो रहा है इसका मतलब यह कि credit note voucher अभी activate नहीं है इसे activate करने के लिए हमें other vouchers पर जाना होगा उसके लिए F10 प्रेस करेंगे F10 प्रेस करते ही list of voucher type दिखाई पड़ेगी यहां से show inactive पर जाकर enter प्रेस करें यह देखें ऐसा करते ही सभी प्रकार के voucher types दिखाई दे रहे हैं इसमें जो options बंद हैं वो धुंदले दिखाई पड़ रहे हैं अब इनमें से आप जो option चालू करना चाहते हैं उस पर जाकर enter प्रेस करें हम credit note पर जाकर enter प्रेस कर रहे हैं यह देखें इस तरह का message आएगा इसमें लिखा है आपको credit note voucher type activate करने की जरूरत है क्या अभी activate करें अभी activate करने के लिए yes पर click करें हम yes के लिए enter प्रेस कर रहे हैं यह देखें credit note voucher creation screen आ रही है पहले date change कर लें यहाँ party account name से लेक करने से पहले एक मतपुन बात का ध्यान रखें कि हमने जो माल बेचा था जिसमें से customer ने हमें पूरा या अंशिक रूप से माल वापस किया है यदि customer ने हमें उसका payment कर दिया था तो यहाँ हमें ध्यान रखना होगा कि हम customer को माल वापसी के साथ ही हाथों हाथ payment कर रहे हैं तो party account name में cash account select करना होता है और यदि हम bank से payment कर रहे हैं तो जिस bank से payment कर रहे हैं उस bank का account select करना होगा और यदि हम customer को हाथों हाथ payment नहीं कर रहे हैं तो यहां हमें customer का laser select करना होगा चूंकि हमने जो माल बेचा था अभी तक उसका payment ही हमें नहीं मिला है तो फिर यहां इन बातों का कोई महत्व नहीं रह जाता है हाँ भविश्य के लिए आप ये बात जरूर ध्यान रखें हम party account name में customer दीपक traders का laser select कर रहे हैं original invoice number में हमें अपना वो bill number टाइप करना होगा जिसका माल हमें वापस प्राप्त हुआ है यहां पर bill की date टाइप करें ledger account में हमें sales return का ledger select करना है जो की अभी बना हुआ नहीं है तो पहले हम उसे बना लेते हैं ध्यान रखें ये ledger sales accounts group के अंडर में बनेगा item में हम printer select कर रहे हैं यहां पर हमें वो quantity टाइप करना है जो वापस मिली है यहां rate में वो rate टाइप कर रहे हैं जो हमने उसे माल बेशते समय bill में लगाया था अब जोकि माल वापस आया है तो tax की value भी कम करनी होगी उसके लिए यहां हम cgst और sgst के ledger select करेंगे provide gst details को yes करेंगे reason में sales return select करेंगे यहां bias debit note number में हमें customer से माल के साथ जो debit note प्राप्थ हुआ है उसका number टाइप करना है और यहां उसकी date टाइप करनी है against reference में हमें अपना वो bill number select करना होगा जिसका माल वापस आया है narration में हम माल वापस करने का कारण टाइप करेंगे और इस entry को save कर लेंगे अब हम report पर भी नज़र डाल लेते हैं इसके लिए हम alter और G कीज को press करेंगे यहां GSTR 1 type करेंगे period change करेंगे यह देखे यहां credit, oblique, debit notes में item की value और tax दोनों के amount माइनस हो रहे हैं आईए अब stock summary पर भी इसका effect देख लेते हैं यह देखिए यहां 5 printer गए थे जिसमें से एक printer वापस आ गया है आईए बात करते हैं दूसरी condition की जब हम कोई माल बेच देते हैं और customer कहता है कि माल की quality अच्छी नहीं है तो हम customer से माल वापस ना लेते हुए माल की कीमत को कुछ कम कर देते हैं यानि हम customer को माल पर कुछ discount देते हैं इस तरह के discount की entry भी हम credit note में ही करते हैं इसके पहले हमने देखा था कि हमने दीपक traders को 5 printers बेचे थे जिसमें से एक printer खराब होने से उसने एक अगस को वो हमें वापस कर दिया था दो अगस को दीपक traders ने हमसे कहा अब मेरे पास जो 4 printers हैं उनकी quality आपने जैसा बताया था वैसी नहीं है यदि आप इनका भाव कुछ कम कर देंगे तो इन्हें में रख लूँगा नहीं तो इन्हें भी वापस कर दूँगा तो हमने उससे कहा ठीक है आप इन्हें रख लीजिए हम 500 रुपे प्रती printer के हिसाब से भाव कम कर देंगे इसी के साथ हमने customer से कहा हम इसका credit note भेश देंगे आप हमें इसका debit note भेश दीजिए तो आये देखते हैं इस तरह के माल के भाव में जो कमी की गई है उसका हम अपने हाँ credit note कैसे बनाते हैं सबसे पहले date चेक कर लेंगे party account name में दीपक traders select करेंगे original invoice number में हमें अपना वो bill number टाइप करना होगा जिस bill के माल पर हम discount दे रहे हैं यहाँ पर bill की date टाइप करें ledger account में हमें discount on sales का ledger select करना है जो की बना हुआ नहीं है तो पहले हम उससे बना लेते हैं ध्यान रखें यह sales account group के अंदरगत बनेगा क्योंकि इस तरह का discount देकर हम अपनी sales value कम कर रहे हैं आइटम में हम printer select कर रहे हैं यहाँ हमें कोई माल वापस प्राप्त नहीं हो रहा है इसलिए quantity को blank छोड़ देंगे amount में हम चार printer के 500 रुपे प्रती printer के हिसाब से कुल 2000 रुपे टाइप करेंगे अब हम जो discount दे रहे हैं उस पर tax भी कम करना होगा उसके लिए हम cgst और sgst के laser select करेंगे provide gst details को yes करेंगे reason में आप चाहें तो यहां other या post sell discount select कर सकते हैं हम post sell discount select कर रहे हैं यदि buyer का debit note आ गया है तो यहां उसका number डालें यहां उसकी date डालें और यदि नहीं आया है तो हम इसे बाद में डाल देंगे against reference में हमें अपना वही bill number select करना है जिस bill के माल पर हमने discount दिया है यहां narration type करेंगे और इस entry को save कर लेंगे अब हम gstr1 पर चलते हैं यहां से credit oblique debit notes पर जाएंगे यह देखिए यहां दो credit note दिखाई पड़ रहे हैं पहला वो है जिसमें हमने sales return की थी और दूसरा वो है जो हमने अभी बनाया है इसमें discount का amount और उस पर लगने वाले tax दोनों के amount minus हो रहे हैं अब हम stock summary भी देख लेते हैं देखें यहां पर सिर्फ value कम हुई है quantity पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ा है आई अब बात करते हैं अगली condition की जब हम कोई sales invoice बनाते हैं और गलती से उसमें ज्यादा भाव लगा देते हैं तो उस bill की value कम करने के लिए यानि उसमें सुधार करने के लिए भी credit note बनाते हैं इसे correction in invoice भी कहते हैं इसे समझने के लिए पहले हम अपने customer का sales bill बना लेते हैं हमने एक October को वासू traders को जो की रायपूर के customer है 14,000 रुपए प्रतिनग के हिसाब से दो नग monitor उधार बेचे जिस पर 18% से IGST चार्ज किया IGST इसले चार्ज किया क्योंकि यह हमारे state के बाहर के व्यापारी है माल प्राप्त होने पर वासू traders का फोन आया उसने हमसे कहा कि हमने उसे monitor का भाव 13,000 रुपए बताया था और बिल में 14,000 रुपए का भाव लगा दिया है तो आईए sales के इस rate difference को adjust करने के लिए credit note बना देते हैं credit note voucher के लिए alter और F6 keys प्रेस करेंगे सबसे पहले date चेक कर लें party account name में वासू trader सेलक कर रहे हैं यहां original invoice में हमें अपने उस bill का number डालना है जिस bill में हमने ज्यादा भाव लगा कर माल बेचा है यहां उसकी date डालें ledger account के आगे sales account सेलक करेंगे क्योंकि हम अपनी sales की value कम करना चाहते हैं item में monitor सेलक करेंगे quantity को blank की रहने दें अब amount में 2000 रुपए टाइप करेंगे क्योंकि हमने 1000 रुपए प्रतिनक से दो monitor पर 2000 रुपए ज्यादा ले लिये थे यहां tax के लिए IGST सेलक कर रहे हैं यहां provide GST details को yes करेंगे reason में correction in invoice सेलक कर रहे हैं यदि buyer का debit note आ गया हो तो यहां उसका number डालें यहां उसकी date डालें और यदि नहीं आया है तो उसे बाद में डालतें यहां against reference लेंगे यहां वो bill number सेलक करना है जिसमें हमने ज्यादा भाव लगा दिये थे अब narration type करेंगे और इस entry को save कर लेंगे अब हम GST R1 पर चलते हैं देखें यहां rate difference का amount और उसका tax कम हो गया है अब हम stock summary भी देख लेते हैं यहां पर देखें सिर्फ value कम हुई है quantity पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ा है इस वीडियो को हमने दो parts में बनाया है पहले part में हम आपको कुछ महत्पून transactions के बारे में बता चुके हैं इस वीडियो में हम कुछ और ऐसी परिस्थितियों के बारे में बताएंगे जिनमें credit note बनाया जाता है जैसे हमने customer को कोई माल बेचा और customer को माल प्राप्त होने पर उसने बताया कि हमने जितनी quantity का bill बनाया है माल उससे कम quantity में प्राप्त हुआ है तो इस गलती को सुधारने के लिए credit note बनाया जाता है दूसरी स्थिति है जब supplier customer को माल बेचता है और उस समय दोनों के बीच due date के अंदर payment करने पर किसी प्रकार के discount के बारे में बात हो जाती है तो उस discount को देने के लिए तीसरी स्थिति है कि जब हमने किसी customer को उधार माल बेचा था तो उस समय उसे sugar payment करने पर किसी तरह का discount देने के बात नहीं हुई थी पर हमें व्यापार में liquidity की परिशानी यानि नकदी की कमी हो रही है तो हमने उस customer से कहा कि यदि आप तीन दिन में payment कर देंगे तो हम आपको किसी निश्यत प्रतिशत से discount दे देंगे तो इस तरह का discount देने के लिए भी credit note बनाया जाता है आईए बात करते हैं पहली condition की हमने customer को कोई माल बेचा और customer को माल प्राप्त होने पर उसने बताया कि हमने जितनी quantity का बिल बनाया है माल उससे कम quantity में प्राप्त हुआ है तो इस गलती को सुधारने के लिए credit note बना लेते हैं इसको समझने से पहले हम अपने customer का sales bill बना लेते हैं हमने 1 December को दीपक ट्रेडर्स को 14,000 रुपए प्रतिनक के भाव से 5 नग monitor उधार बेचे जिस पर 9 प्रतिशत से CGST और 9 प्रतिशत से SGST चार्ज किया 2 December को दीपक ट्रेडर्स ने हमें कहा आपने जो monitor भेजे थे उनका bill तो 5 monitor का था पर box में 3 ही monitor निकले क्रपे आप इस गलती को ठीक कर लें अब हमने अपने यहां stock चेक किया तो 2 monitor stock में ज्यादा थे यानि गलती से हमने party को माल कम ही भेजा था और बिल ज्यादा का बना दिया था तो आईए इस गलती को ठीक करने के लिए credit note बना लेते हैं credit note के लिए हम alter और F6 प्रेस करेंगे F2 प्रेस करके date change कर लेंगे party account name में debug traders सेलेक करना होगा original invoice number में हमें अपना वो bill number टाइप करना होगा जिसमें गलती से माल कम गया है और यहां पर उस bill की date टाइप करेंगे ledger account में हमें sales account सेलेक करना है क्योंकि हमने गलती से जो ज्यादा cell दिखा दी है अब हम उसे कम करना चाहते है item में हम monitor सेलेक कर रहे है यहां हमें वो quantity type करनी है जो customer को कम प्राप्त हुई है और यहां rate में हम वो rate डाल रहे हैं जो हमने उसे माल बेशते समय bill में लगाए थे अब चूंकि हम अपनी cell कम कर रहे हैं तो उसका text भी कम करना होगा उसके लिए हम cgst और sgst के laser select करेंगे provide gst details को yes करेंगे reason में correction in invoice select करेंगे यदि customer से हमें इसका debit note प्राप्त हो गया है तो buyers debit note नंबर में उसका number टाइप करेंगे और यहाँ पर उसकी date टाइप करेंगे और यदि customer का debit note प्राप्त नहीं हुआ है तो जब प्राप्त होगा तब हम voucher को edit करके यहाँ पर details डाल देंगे against reference में हमें अपना वो bill number से लेक करना होगा जिस bill में माल कम गया है यहाँ हम narration में इस credit note को बनाने का कारण टाइप करेंगे और इस century को save कर लेंगे आईए अब इसका प्रभाव GSTR 1 पर देख लेते हैं पहले period change कर लेंगे यह देखिए हमने उसे जो 5 monitor का bill बना कर दिया था वो यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है और हमने भूल सुधार के लिए जो credit note बनाया उसका amount और tax यहाँ minus में दिखाई पड़ रहा है आईए अब monitor की stock summary भी देख लेते हैं यह देखिए outward में पहले जो 5 monitor का bill बनाया था वो दिखाई पड़ रहा है और उसके नीचे हमने अपनी गलती को सुधारने के लिए जो credit note बनाया है वो दिख रहा है चलिए अब बात करते हैं दूसरी condition की अगर कोई party due date के अंदर ही payment कर देती है तो उसे discount देने के लिए भी credit note बनाया जाता है यहाँ पर हम आपको ध्यान दिला दें credit note की video का ये जो part है वो debit note video के part 3 के बिलकुल विपरीथ है उसमें हमने customer द्वारा debit note बनाना बताया है और इसमें हम supplier द्वारा credit note बनाना बता रहे हैं इसलिए इसे अच्छे से समझने के लिए पहले उस video को ज़रूर देख लें इस condition को समझने के लिए पहले हम 2 December को अपने customer वासू traders का एक बिल बना रहे हैं इस बिल की due date हम 31 December 2021 दे रहे हैं इसमें हम उसे 13,000 रुपए के भाव से 3 नग printer 12,000 रुपए के भाव से 2 नग monitor और 6,000 रुपए के भाव से 1 नग sewing machine उधार बेच रहे हैं इसमें हम IGST लगाएंगे क्योंकि ये हमारे प्रदेश के बाहर की party है माल बेचते समय ही हमने कस्टमर को कहा था भाव इस बिल की due date 31 December है यदि आप इस तारिख तक payment कर देंगे तो हम आपको 1000 रुपए का discount देंगे पासू ट्रेडर्स 31 December 2021 को आया और बोला 1000 रुपए discount काट कर इस बिल का payment ले लीजिए तो चलिए पहले इस discount का credit note बना लेते हैं जैसे ही हमने credit note बनाना शुरू किया तो हमें याद आया कि यदि हम item invoice mode में credit note बनाते हैं तो हमें इस 1000 रुपए को तीनों item की value के हिसाब से divide करना होगा और फिर जैसा कि अभी तक हमने आपको बताया है हर item के साथ amount डाल कर entry करना होगी अब सवाल ये है कि ये तो सिर्फ तीन ही item है मान लो bill में 20 items होते तो हर item का discount बांटना थोड़ा मुश्किल होता इसलिए अच्छा होगा कि हम इस entry को item invoice mode की जग़ accounting invoice mode में कर लें voucher बनाने के पहले हमें कुछ configuration करना पड़ेगा उसके लिए F12 प्रेस करेंगे यहां से modify tax rate details of GST पर जाना होगा और इस option को yes करना होगा अब इस screen को accept कर लेंगे आईए अब आगे बढ़ते हैं यहां party का नाम select करेंगे यहां हम अपने जिस bill के against discount दे रहे हैं उसका bill number और date type करेंगे particular में cash discount on sales का ledger select करेंगे हमने यह ledger नहीं बनाया है तो इसे बना लेते हैं हम यह ledger sales account group के अंतरकत बनाएंगे क्योंकि हम sales पर discount दे रहे हैं अब यहां amount type करके enter प्रेस करेंगे यह देखे ऐसा करते ही एक नई window text classification details की आ गई है यदि आपकी window इस तरह की दिखाई पड़ती है तो ठीक है पर अगर इसके स्थान पर वो इस तरह की दिखाई पड़े तो F12 की प्रेस करें अब यहां पर दिखाई पड़ रहे options में से allow override accessible value और override tax rate को yes कर लें और इस window को save कर लें यहां classification oblique nature में space bar प्रेस करेंगे natures of transaction में से हम जिस तरह की cell के against credit note बना रहे हैं वो select करेंगे जैसे यदि हमारी यह cell intrastate cell होती यानि राज के अंदर की गई cell होती तो उसके लिए यहां हम cells taxable select करते ध्यान रखें intrastate cells के लिए हमेशा cells taxable select करना होता है चूंकि हमारी यह cell intrastate cell यानि राज के बाहर की गई cell थी इसलिए यहां पर हम intrastate cells taxable select कर रहे हैं साथ ही यहां हमें एक calculation करना होगी जैसा कि आप बिल में देख रहे हैं माल का मुल्य है 69,000 रुपीज और उस पर GST लगा है 12,060 रुपीज तो हमें सभी items पर मिला कर average tax rate निकालना होगा इसका formula है tax का average rate is equal to GST by माल का मुल्य into 100 अब यहां पर GST है 12,060 रुपे माल का मुल्य है 69,000 रुपे into 100 is equal to tax rate आया 17.48% यहां पर average tax rate निकालने का कारण यह था कि बिल में अलग-अलग tax rate के items थे माल लीजे हैं सभी items 18% tax rate के होते तो हमें इस तरह की कोई calculation नहीं करना पड़ती हम सीधे 18% लेकर आगे बढ़ जाते हम integrated tax में 17.48 टाइप करेंगे फिर enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे अब particular में हम IGST का laser select करेंगे यह देखिए tax अपने आप calculate हो गया है यहां provide GST details को yes करेंगे reason में post self discount select करेंगे buy us debit note में customer का debit note number और यहां उसकी date type करेंगे अभी हमारे पास customer की debit note की details नहीं है इसलिए हम इसे blank छोड़कर आगे बढ़ेंगे against reference में वो bill number select करेंगे जिस पर हम discount दे रहे हैं अब enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे यहां पर narration type कर देंगे यह देखिए जैसे ही हम इस voucher को accept करने गए यहां पर एक छोटी window आ गई है इसमें तीन options हैं जिसमें हमें accept without conflicts यानी बगएर किसी विवाद के स्विकार करना है उसके लिए O press करेंगे और इस entry को save कर लेंगे आएए अब इसके report GSTR1 में देख लेते हैं यहां credit oblig debit notes पर जाकर enterprise करेंगे यह देखिए यहां वासू traders का credit note दिखाई पढ़ रहा है जिसमें उसका discount amount और उसका tax माइनस हो रहा है आएए अब बात करते हैं आखरी condition की इसे हम एक उधारन से समझ लेते हैं आपको ध्यान होगा हमने अपनी customer अशोक traders को 2 अप्रेल को 17,700 रुपए का माल उधार बेचा था जिसका bill number 2 है माल बेचते समय हमने किसी भी तरह के discount या incentive की कोई बात नहीं की थी पर आज 31 दिसंबर तक हमें उसका payment प्राप्त नहीं हुआ है हमने उससे कहा हमें नकदी की दिक्कत है तो यदि आप इस bill का payment तीन दिन में कर देंगे तो हम आपको 5% discount दे देंगे वो हमें आज ही payment देने के लिए तयार हो गया है तो आईए इस 5% discount का credit note बना लेते हैं यहाँ पर एक बाद ध्यान रखें कि जब हम माल बेचते समय ही customer से discount संबंधित कोई agreement करते हैं तो इस तरह का discount देते समय उसके साथ GST भी लगाते हैं इस तरह के discount को sales में से कम किया जाता है और ऐसा करने के लिए discount का ledger sales account group के अंतरकत बनाया जाता है पर यदि हमने माल बेचते समय discount का कोई agreement नहीं किया और बाद में हम उसे किसी कारण से discount दे देते हैं जैसा कि अभी हमने बताया तो उस पर GST नहीं लगाते हैं साथ ही इस टाइप के discount का ledger हम indirect expenses के अंतरकत बनाते हैं इस तरह के credit note को हम accounting invoice mode में बनाते हैं यदि आपका voucher इस mode में है तो ठीक नहीं तो accounting invoice mode में कर लें सबसे पहले date check कर लें party account name में हम अशोग trader select कर रहे हैं original invoice number के आगे हम अपने उस bill का number टाइप कर रहे हैं जिस bill पर हम उसे discount दे रहे हैं और यहाँ उस bill की date टाइप कर रहे हैं particular में हमें discount allowed का ledger select करना है जो की बना हुआ नहीं है तो इसे बना लेते हैं जैसा कि अभी हमने आपको बताया था यह ledger indirect expenses group के अंतरगत बनेगा अब यहाँ is GST applicable को not applicable करना होगा अब enterprise करते हुए इसे save कर लेते हैं यहाँ amount में हमें वो amount type करनी होगी जो हम उसे discount के रूप में कम कर रहे हैं हम 17,700 रुपए के बिल पर 5% के हिसाब से 885 रुपए यहाँ पर type कर रहे हैं ध्यान रखें यहाँ हम GST का कोई भी लेजर select नहीं करेंगे यहाँ against reference में वो बिल नंबर select करें जिस पर discount दे रहे हैं अब यहाँ पर narration type कर दें और अब इस entry को save कर लें ध्यान रखें इस credit note में हमने किसी तरह का GST नहीं लगाया है इसलिए GST की किसी भी report पर इसका प्रभाव नहीं पड़ेगा credit note की इन दो वीडियोज में हमने कुछ मुख्य transactions बताए इसी तरह आप अपनी ज़रूरत के अनुसार और भी कई transactions credit note में record कर सकते हैं अपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि जब हमने stock item पर GST enable करना बता दिया है तो पर यह stock group पर GST enable करना क्यों बता रहे हैं तो चलिए इसका कारण भी समझा देते हैं हमने अपनी वीडियो नंबर 25 जो की stock group के बारे में है उसमें एक chart के माध्यम से stock group की उप्योगिता के बारे में समझाया था करीब उसी तरह का एक chart हम आपको यहाँ पर बता रहे हैं मालेजिये हम इन सभी तरह के TVs का प्यापार करते हैं तो इनके stock items बनाते समय हमें एक एक करके इन सभी में GST enable करना होगा अगर आप इस लंबी प्रक्रिया से बचना चाहते हैं तो उसका एक तरीका है आप सिर्फ TV के group में GST enable कर दीजिए ऐसा करने के बाद आप जितने भी stock items TV group के अंतरगत बनाएंगे उन सभी पर GST enable हो जाएगा बस यही हम आपको इस वीडियो में प्रैक्टिकली करके बताने वाले हैं हमने एक जिन्वरी को अपने supplier सुधाकर traders से जैसा की बिल में दिखाई दे रहा है Samsung Mobile M33G के पाचनग, Sony Mobile S25 Ultra के पाचनग, एक टन वाले गोदरेज AC के पाचनग और एक टन वाले LG AC के पाचनग उधार खरीदे ध्यान रखें, Mobile पर 18% GST है और AC पर 28% GST है तो आएए इस transaction को tally में record कर लेते हैं यह हमने अपनी company Happy Traders open कर ली है हमारे पास यह सभी stock items बने हुए नहीं हैं और नहीं इनके कोई group बने हुए हैं तो पहले हम Mobile और AC का group बना लेंगे और फिर इन groups में stock items बना लेंगे stock group और stock items बनाना हम आपको अपनी video no.25 और video no.28 में सिखा चुके हैं stock group बनाने के लिए C press करेंगे यहां से stock group पर जाकर enter press करेंगे यह देखे stock group creation screen आ रही है name में हम जो group बनाना चाहते हैं उसका नाम type करेंगे जैसे कि यहां पर हम mobile type कर रहे हैं under में primary ही रहने देंगे should quantities of items be added को yes करेंगे और यहां set oblique alter GST details को भी yes करेंगे यह देखे ऐसा करते ही GST details for stock group के window आ गई है description में mobile ही type कर रहे हैं यहां हम supplier के bill में लिखा HSN type करेंगे इस non GST goods को no रहने देंगे taxability में हम taxable select करेंगे क्योंकि इस group में हम जो stock items बनाने वाले हैं वो सभी taxable हैं यहां integrated tax में हम 18% type कर रहे हैं यह देखे यह central और state tax में आधा आधा बंट गया है अब enterprise करते हुए इस window को accept कर लेते हैं इसी तरह हम air conditioner का भी group बना लेते हैं ध्यान रखे इसका tax rate 28% है इसलिए integrated tax में हम 28% type कर रहे हैं अब enterprise करते हुए इसको भी accept कर लेते हैं और चलिए अब stock items बना लेते हैं उसके लिए हम escape की press करके list of master पर आ गए हैं यहां हमें stock items पर जाकर enterprise करना होगा stock item creation screen आ रही है यहां पर item का नाम type करेंगे under में mobile group select करेंगे units में number select करेंगे GST applicable रहने देंगे set oblique alter GST details को no ही रहने देंगे type of supply में goods रहने देंगे और इसे save कर लेंगे इसी तरह हम सभी stock items बना लेते हैं यह हमने सभी stock items बना लिये हैं आईए अब हमने जो खरीद की है उसका purchase voucher बना लेते हैं सबसे पहले date change कर लेते हैं यहां supplier invoice number टाइप करेंगे और यहां date टाइप करेंगे party account name में सुधा कर trader select करेंगे enterprise करते हुए हम purchase leisure पर आ गए हैं यहां हम purchase account select कर रहे हैं name of items में हम samsung mobile ले रहे हैं supplier के bill में देखकर quantity और rate टाइप कर रहे हैं इसी तरह हम एक एक करके सभी item select कर लेंगे अब हमें GST लगाना होगा यहां पर ध्यान देने की बात यह है कि हमने stock item बनाते समय GST enable नहीं किया था फिर भी tax calculate हो रहा है क्योंकि हमने in items के group में GST enable किया हुआ है आगे बढ़ने से पहले एक बार देख लेते हैं कि tax किस तरह calculate हुआ है उसके लिए alter और a keys प्रेस करेंगे यह देखे हमारे सामने tax analysis की window आ रही है अब इसका detailed view देखने के लिए alter और f5 keys प्रेस करेंगे यदि alter और a keys प्रेस करने पर tax analysis की window नहीं आ रही हो तो ctrl और i keys प्रेस करें फिर GST tax analysis पर जाकर enter प्रेस करें और फिर detailed view के लिए alter और f5 keys को प्रेस करें देखिए हमारे सामने Tax Analysis की विंडो है जिसमें आइटम का नाम, उसकी वैल्यू, उस पर कौन-कौन से टेक्स लगे हैं, किस रेट से लगे हैं, और टेक्स अमाउंट कितना हैं, ये सब दिखाई पड़ रहा है अब हम इस वाउचर को एकसेप्ट कर लेते हैं और अब GST R2 पर जाकर इसके रिपोर्ट भी देख लेते हैं पीरियड चेंच करेंगे ये देखिए हमने जो एंट्री की थी उसकी रिपोर्ट B2B इन्वाइसेज में दिखाई पड़ रही है आप सूठ रहे होंगे कि जब हम आपको स्टॉकक गरूप और स्टॉक डॉप अइटम पर GST लगाना बता चुके हैं तो फिर यहाँ लेजर पर GST लगाना क्यों बता रहे हैं आपको याद होगा कि जब हम स्टॉक आइटम या स्टॉक डॉप पर GST rate सेट कर देते हैं तो purchase और sales के voucher बनाते समय GST अपने आप calculate हो जाता है पर services में तो stock item और stock group दोनों ही नहीं होते हैं तो फिर GST कहां सेट करेंगे बस यही कारण है कि services के leisure बनाते समय हम उन leisure पर ही GST enable करके tax rate सेट करते हैं services कही तरह की हो सकती हैं जैसे courier services, advertising services, legal services, transportation services, इत्यादी इस वीडियो में हम आपको services के leisure पर GST rate सेट करना और उन leisure के साथ काम करना उधारण के साथ समझा रहे हैं हमारा व्यापार अभी नया है और हम चाहते हैं लोग हमारे business के बारे में जाने इसके लिए हमने एक advertising agency sky digital marketing से बात की उन्होंने कहा कि हम अलग-अलग माध्यम से आपके व्यापार के promotion के लिए advertisement करेंगे उस पर होने वाला खर्च साथ हजार रुपए होगा और उस पर 18% GST लगेगा हमने ये deal final कर ली उन्होंने advertising का काम पूरा होने पर हमें उसका bill दिया जो की इस प्रकार है अब सवाल ये है कि इस service के bill की entry कौन से voucher में होगी तो हम आपको बता दे जब हम कोई service खरीदते हैं यानि purchase करते हैं और उस पर GST देते हैं तो हमें इस service पर दिये गए GST की छूट मिलती है यानि हमें इसकी ITC प्राप्त हो जाती है service खरीदने की entry हम purchase voucher में करते हैं जिससे ये entry GSTR2 में जो की GST की purchase report है बहाँ देखने को मिलती है अब इसी तरह जब हम कोई service बेचते हैं यानि sell करते हैं तो उस पर GST चार्ज करते हैं तो service sell करने की ये entry हम sales voucher में करते हैं जिससे ये entry GSTR1 में जो की GST की sales report है बहाँ देखने को मिलती है तो चलिए tally में इस बिल की entry कर लेते हैं अभी हम gateway of tally पर है वाउचर के लिए V प्रेस करें अब purchase voucher के लिए F9 प्रेस करें हमारे सामने purchase voucher item invoice mode में open हो गया है जैसा कि हमने आपको अभी बताया था कि service में कोई item नहीं होता है और जब item ही नहीं है तो quantity और rate का कोई सवाल ही नहीं है हम control और H प्रेस करके इस voucher को item invoice mode से accounting invoice mode में change कर लेते हैं F2 प्रेस करके date change कर लेते हैं यहाँ supplier का invoice number डालें यहाँ supplier के bill की तारीख डालें party account name में हमें sky digital marketing का laser select करना है जो की बना हुआ नहीं है तो पहले उसे बना लेते हैं particular में हमें digital advertising service का laser select करना है यह भी बना हुआ नहीं है तो इसे भी बना लेते हैं नेम में digital advertising service टाइप करेंगे अंडर में indirect expenses select कर रहे हैं अब enterprise करते हुए statutory detail पर आ गए हैं is GST applicable के आगे applicable ही रहने दें क्योंकि हम जो laser बना रहे हैं उस पर हम tax calculate करना चाहते हैं set oblique alter GST details पर जाकर yes करेंगे description में digital advertising service टाइप करेंगे यहां हमें digital advertising service का SAC code 998361 टाइप करना है ध्यान रखें HSN goods के लिए होता है और SAC code service के लिए होता है इस non GST goods को no रहने दें और nature of transaction के आगे not applicable ही रहने दें ध्यान रखें यदि आप इसकी जगह पर natures of transactions में यहां से कुछ और select कर लेंगे तो भविश्य में काम करने में दिकत आ सकती है अब यहां taxability में taxable select कर रहे हैं यहां integrated tax में 18% type कर रहे हैं क्योंकि digital advertising services पर 18% tax लगता है अब इसे save कर लेते हैं type of supply में अभी तक हम goods select करते हुए आये थे पर यहां हमें services select करना है क्योंकि यह service का leisure है अब इस leisure को accept कर लेंगे यहां हम इस leisure के साथ description भी देना चाहते हैं तो उसके लिए control और i press करेंगे अब यहां leisure description पर जाकर enter press करें यहां build के अनुसार description टाइप कर लेंगे enter press करते हुए हम amount पर आ गए हैं यहां 60,000 टाइप कर रहे हैं अब CGST और SGST के leisure select करेंगे यह देखिए 60,000 पर 18% के हिसाब से CGST 5,400 रुपए और SGST 5,400 रुपए कल्कुलेट हो गया है अब enter press करते हुए आगे बढ़ें और narration टाइप करें narration टाइप करके इसे save कर लेंगे आईए अब इसका print preview भी देख लेते हैं यह देखिए हमने लेजर में जो additional description टाइप किया था वो दिखाई नहीं पढ़ रहा है हम वापस print screen पर जाकर C प्रेस करेंगे और यहाँ टाइप करेंगे लेजर देखिए यहाँ show additional description for ledger option no है हम enter press करके इसे yes कर देते हैं और escape की प्रेस करते हुए print screen पर चलते हैं और फिर से print preview देख लेते हैं यह देखिए लेजर में दिया हुए description अब यहाँ पर दिखाई दे रहा है आई अब इस entry का effect हम GST report में देख लेते हैं उसके लिए alter और G keys को प्रेस करेंगे अब GSTR 2 पर जाए पीरियर्ट चेंज करें अब यहाँ से B2B invoices पर जाकर enter प्रेस करें यह देखिए हमने जो service ली थी उसका amount यहाँ B2B में दिखाई दे रहा है अब इस cap की प्रेस करते हुए हम screen से बाहर आ जाते हैं अभी आपने देखा कि हमने जो service ली थी उसकी purchase voucher में entry किस तरह की जाती है और उस पर GST कैसे लगाते हैं आएए अब देखते हैं कि हम जो service बेचते हैं उस पर GST कैसे लगाते हैं यानि उसका sales voucher किस तरह बनाते हैं इसे हम एक उधारन से समझ लेते हैं हमारा व्यापार advertising के बाद बहुत ही अच्छे तरीके से चल रहा है दो जिन्वरी को हमारे पास एक रहा काया और बोला कि उसे अपनी computer पर कुछ applications इंस्टॉल करवानी है हमने कहा हो जाएगा और उसका charge हमने उसे 5000 रुपे बताया जिस पर 5% GST एक्स्ट्रा रहेगा customer इस बात से agree हो गया और कहा कि आप मुझे bill दे दें मैं उसका तुरंथी cash payment कर दूँगा तो चलिए इसका bill बना देते हैं सबसे पहले F8 प्रेस करके sales voucher उपन कर लेते हैं F2 प्रेस करके date change कर लें यहाँ party cash payment कर रही है इसलिए यहाँ party account name में हम cash select कर रहे हैं अब party details में हम उस customer का नाम type करेंगे जिसे हम service दे रहे हैं यहाँ उसका address type करेंगे यह customer हमारी ही state का है इसलिए state में मदप्रदेश ही रहने देंगे यहाँ नीचे GST registration type में हम consumer select कर रहे हैं और enterprise करते हुए आगे बढ़ रहे हैं यह particular में हमें installation service का ledger select करना है जो की बना हुआ नहीं है तो पहले हम उसे बना लेते हैं अंडर में हम indirect income select कर रहे हैं यहाँ पर हम आपको तीन बातें समझाना चाहते हैं पहली जब हमने advertising service purchase की थी तो उसका ledger indirect expense के अंतरकत बनाया था क्योंकि उस समय हमने पैसे दिये थे पर यहाँ हम service बेच रहे हैं और हमारे पास पैसे आ रहे हैं इसलिए यहाँ हम अंडर में indirect income select कर रहे हैं दूसरी बात टैली की इस company में हमारा मुख्य व्यवसाय, printer, monitor, mobile, AC, इत्यादी का है इसलिए installation service का यह ledger हम indirect income के अंतरकत बना रहे हैं पर यदि हमारा main business service provide करने का ही होता तो यह ledger हम direct income के अंतरकत बनाते और ऐसी इस्थिती में हम service provide करने के लिए दूसरों से यदि services खरीदते तो उनके ledger भी direct expense के अंतरकत बनाते तीसरी बात यदि हम एक ही नाम की service खरीद और बेच रहे होते तो उनके ledgers अलग-अलग बनाना होते और पहचान के लिए उनके पीछे sales और purchase लिख देते जैसे कि हम courier service खरीदते भी हैं और बेचते भी हैं तो खरीदने के ledger का नाम देते courier service purchase और इसे indirect या direct expenses ग्रूप के अंडर में बनाते और इसे तरह बेचने के लिए ledger का नाम देते courier service sales और इसे indirect या direct income ग्रूप के अंडर में बनाते चलिए आगे बढ़ते हैं इस GST applicable के आगे applicable ही रहने दे set oblique alter GST details को yes करें यहाँ पर पहले बताए अनुसार GST details दे दे अब इसे save कर लें यहाँ service select करते हुए इस ledger को भी accept कर लें हम वापस sales voucher पर आ गए हैं अब यहाँ हम installation service का amount जो की 5000 रुपए है टाइप कर रहे हैं इसके बाद हम CGST और SGST का लेजर select कर रहे हैं यहाँ narration टाइप कर रहे हैं अब इस entry को save कर लेंगे और अब चलिए GST R1 पर चलकर इसकी report देख लेते हैं B2C small पर जाकर enterprise करेंगे यह देखिए हमने installation service का जो sales bill बनाया है उसकी GST report दिखाई दे रही है अभी हमने service के purchase और sell की जो entries की हैं यह दोनों state के अंदर की हैं इसलिए CGST और SGST select किये थे यदि हम अपने प्रदेश के बाहर से कोई service purchase या sell करेंगे तो हमको IGST select करना होगा तो इस तरह आपने देखा कि हम service के लिए किस तरह से laser पर GST rate सेट करते हैं और किस तरह उनकी entry purchase और sales voucher में करते हैं हमने आपको पिछली वीडियोज में stock item, stock group और साथ ही accounting ledger पर GST enable करना tax rate सेट करना और उसके बाद bill बनाना यानि goods और services के क्रे और विक्रे के बारे में बता दिया है आज की इस वीडियो में हम इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आपको ये बताएंगे कि टैली में इनके अलावा और कहां कहां tax rate सेट किया जा सकता है और यदि आप एक से ज्यादा जगह पर tax rate सेट कर देते हैं तो voucher बनाते समय टैली कौन से लेवल पर लगाए गए tax rate के आधार पर tax calculate करता है यानि टैली किस क्रम में tax calculate करता है ध्यान रखें ये वीडियो टैली पर काम करने वाले हर व्यक्ति के लिए देखना ज़रूरी है क्योंकि यदि आपकी company में एक से ज्यादा जगह पर tax rate लगाए गए हैं तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि किस लेवल पर लगाए tax का क्या प्रभाव पढ़ने वाला है यदि आपको ये पता नहीं होगा तो आप अपने business में बड़ा नुकसान कर सकते हैं इसे समझने के लिए हम आपको tax hierarchy का एक चार्ट बता रहे हैं ये देखिए इसमें सबसे पहले है company, दूसरा है stock group, तीसरा है stock item, चौथा है accounting group, पाँछवा है ledger और आखरी लेवल है transaction मतलब हम कुल 6 जगहों पर tax rate सेट कर सकते हैं आगे आपको समझने में आसानी हो, उसके लिए हम इन लेवल के सामने एक काल्पनिक tax lab भी दे रहे हैं इस वीडियो में हम एक एक करके सभी लेवल पर tax rate सेट करेंगे और इसके साथ ही उनका क्या प्रभाव पढ़ता है ये भी देखेंगे यहां हमारा आपसे एक निवेदन है कि इसके उपयोग को अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंतितक जरूर देखें तो चलिए, टैली में काम शुरू करते हैं हम एक नई कमपनी, Tax Rate Hierarchy के नाम से बना रहे हैं स्टेट में हम मध्प्रदेश ले रहे हैं अब हम Enable Goods and Service Tax पर आ गए हैं यहां हम Enterprise कर रहे हैं यह देखिए GST Details की स्क्रीन आ रही है किसी कमपनी में GST कैसे Enable करते हैं यह हम आपको डीटेल में अपनी वीडियो नंबर 75 में बता चुके हैं अभी हम Set Oblick Alter GST Rate Details पर हैं ध्यान रखें, इस जगर पर यानि Company Level पर GST Rate तब सेट करते हैं जब हमारी कमपनी में सभी आइटम्स एक ही कैटेगरी के हों और उनका HSN और Tax Rate एक ही हो Actually इस Company में ऐसा नहीं है हम सिर्फ Tax Rate hierarchy को समझने के लिए Company Level पर Tax Rate सेट कर रहे हैं यहां हम Set Oblick Alter GST Rate Details को Yes कर रहे हैं यहां हमें कुछ और Options चाहिएं, उसके लिए F12 प्रेस करेंगे अब यहां हम Allow HSN Oblick SAC Details और Show All GST Text Types को Yes कर रहे हैं अब इसे Save कर लेते हैं यह देखिए अभी हमने जो Options चालू किये थे वो यहां पर दिखाई पढ़ने लगे हैं यहां अभी हम Description और HSN को Blank छोड़कर आगे बढ़ रहे हैं Taxability में Taxable Select करेंगे Integrated Tax में हम 5% टाइप कर रहे हैं और अब Enter Press करके आगे बढ़ रहे हैं यहां E-Way Bill Applicable इस Option को No कर देंगे अब इस Window को Accept कर लेंगे इस Window को भी Accept कर लेंगे देखिए हमारी Company बन गई है इसमें हमने Company Level पर Text लगा दिया है अब हम Purchase और Cells के दो Legers बना लेते हैं अब TV के नाम से एक Stock Group बना लेते हैं Stock Group बनाने के बाद इसी Group के अंतरकत हम एक Stock Item Sony TV 20 Inches बना लेते हैं यहां हमें Unit भी बनाना होगी यह सभी कैसे बनाते हैं यह हम आपको Basic Level पर सिखा चुके हैं आईए आगे बढ़ते हैं और Excels Voucher बना लेते हैं ध्यान रखें इस Company में हमने कोई खरीद नहीं की है इसलिए हम जब भी कोई Sales Voucher बनाएंगे Stock Negative में जाएगा जिसे हम अंदेखा करके आगे बढ़ेंगे Party Account Name में Cash सेलेक कर रहे हैं यहां Party Details में रवी जैन इंदौर टाइप कर रहे हैं State में मध्यप्रदेश ही रहने दे रहे हैं GST Registration टाइप में Consumer सेलेक कर रहे हैं यहां Sales Account सेलेक कर रहे हैं Item में Sony TV 20 inches ले रहे हैं Quantity 1 और Rate 20,000 टाइप कर रहे हैं चले आगे बढ़ते हैं अब हमें CGST और SGST के लेजर सेलेक करना होंगे जो कि बने हुए नहीं हैं तो पहले हम उन्हें बना लेते हैं यह देखें यहां पर Tax का Amount भी आ गया है हम Alter और A प्रेस करके Tax Analysis देख लेते हैं Detailed View के लिए Alter और F5 प्रेस करें यह देखें हमने Company Level पर 5% से GST लगाया था और उसी हिसाब से यहां पर 0.5% Central Tax और 0.5% State Tax कैलकूलेट हुआ है आई अब इस Voucher से बाहर आकर Stock Group पर Tax Rate सेट कर देते हैं उसके लिए हमें TV के Stock Group को Alter करना होगा यहां Taxability में Taxable सेलेक्ट कर रहे हैं Integrated Tax में 10% टाइप कर रहे हैं अब फिर से Voucher बना लेते हैं आईए अब Tax Analysis देख लेते हैं यह देखें हमने Stock Group पर 10% से GST लगाया था और उसी हिसाब से यहां Tax कैलकूलेट हुआ है कहने का मतलब यह है कि यदि हम किसी ऐसे Stock Item को Voucher में ले लेते हैं जिसके Stock Group पर हमने GST Rate सेट किया हुआ है तो Company Level पर लगाये गए Tax का कोई मीनिंग नहीं है आईए अब इस Voucher से बाहर आकर Stock Item पर Tax Rate सेट करके देख लेते हैं उसके लिए हमें Stock Item Sony TV 20 inches को अल्टर करना होगा यहां पर हम Taxable सेलेक कर रहे हैं और यहां Integrated Tax में 12% टाइप कर रहे हैं इसे के साथ हम एक और Stock Item Sony TV 30 inches TV Group के अंतर गथी बना लेते हैं ध्यान रखें इसमें हम GST Rate सेट नहीं कर रहे हैं अब हम फिर से Voucher बना लेते हैं यहां पर हम दो आइटम्स ले रहे हैं दोनों ही TV Stock Group में बने हैं और TV के Stock Group पर हमने 10% GST भी सेट किया हुआ है पर यहां दोनों Stock Item में एक फर्क है हमने Sony TV 20 इंचिस पर 12% GST rate सेट किया है और Sony TV 30 इंचिस पर GST rate सेट नहीं किया है आईए अब Tax Analysis देख लेते हैं देखें, Sony TV 20 इंचिस पर 12% के हिसाब से GST कैलकुलेट हुआ है क्योंकि इस आईटम पर हमने GST का यही रेट सेट किया था और चूंकि Sony TV 30 इंचिस पर हमने कोई Tax Rate सेट नहीं किया था तो उसने TV ग्रुप पर सेट किये गए Tax Rate के आधार पर 10% Tax कैलकुलेट किया है आईए हम इसे वाउचर में एक नया आईटम LG वाशिंग मशीन का और जोड़ देते हैं यह आईटम बना हुआ नहीं है तो पहले इसे बना लेते हैं अंडर में भी हम एक नया ग्रुप वाशिंग मशीन के नाम से बना रहे हैं ध्यान रखें इस आईटम और इसके ग्रुप दोनों में से किसी में भी हमने Tax Rate सेट नहीं किये हैं अब हम वापस CGST और SGST लगाते हुए नीचे आ गए हैं अब इसका Tax Analysis देख लेते हैं यह देखिए सोनी टीवी 20 इंचेस पर आईटम पर सेट किये गए Tax Rate के हिसाब से 12% GST कलकुलेट हुआ है सोनी टीवी 30 इंचेस पर उसके ग्रुप पर सेट किये गए Tax Rate के हिसाब से 10% GST कलकुलेट हुआ है और चुकि हमने जो नया आईटम LG वाशिंग मशीन पनाया था उस पर या उसके ग्रुप पर कोई Tax Rate सेट नहीं किया था इसलिए टैली ने कंपनी लेवल पर सेट किये गए Tax Rate के हिसाब से पांच प्रतीशत GST कलकुलेट किया है कहने का मतलब ये है कि टैली को पहले आईटम पर जो Tax Rate मिला उसने उस आईटम पर वो Tax Rate लगा दिया टैली ने दूसरे आईटम पर Tax Rate चेक किया पर कोई Tax Rate नहीं मिला तो उसने उस आईटम से संबंधित Stock Group को चेक किया और Stock Group पर जो Tax Rate सेट है उसके हिसाब से उस आईटम पर Tax लगा दिया जबकि टैली को तीसरे आईटम पर और नहीं उसके Group पर कोई Tax Rate सेट किया हुआ मिला तो उसने Company Level पर जो Tax Rate सेट है वो लगा दिया आईए अब इस Voucher से बाहार आकर ऐसे Accounting Groups जिनका GST से सीधा Relation होता है जैसे कि Income, Expense, Purchase और Sells उन पर हम Tax Rate कैसे सेट कर सकते हैं ये देख लेते हैं यहाँ आपको थोड़ा अजीब लग रहा होगा कि Sells और Purchase पर तो GST सेट किया जाता है पर क्या Income और Expenses पर भी GST सेट किया जाता है जी हाँ हम आपको वीडियो नमबर 86 में Income और Expenses के Legers पर GST सेट करना बता चुके हैं यहाँ हम Accounting Group लेवल पर Tax Rate किस तरह सेट करते हैं ये समझने के लिए Purchase Accounts Group और Sells Accounts Group पर Tax लगा रहे हैं उसके लिए हमें Purchase Accounts Group को Alter करना होगा ये देखिए Group Alteration स्क्रीन आ रही है यहाँ सबसे पहले हम F12 की Press करेंगे और Provide GST Details को Yes करेंगे ये देखिए यहाँ पर Set Oblick Alter GST Details आ गया है हम इसे Yes करेंगे यहाँ Nature of Transaction के आगे हम Not Applicable ही रहने दे रहे हैं ध्यान रखें यदि यहाँ आप Not Applicable की जगह पर कुछ और सिलेक्ट कर लेंगे तो आगे दिक्कत आएगी यहाँ Taxibility में Taxable सिलेक्ट कर रहे हैं और यहाँ 18% टाइप कर रहे हैं इसी तरह हम Cells Accounts Group में भी GST Rate सेट कर लेंगे अब फिर से वाउचर बना लेते हैं आएए अब Tax Analysis देख लेते हैं यह देखिए हमने Cells Accounts Group पर 18% से GST लगाया था तो उसी हिसाब से यहाँ पर Tax Calculate हुआ है यानि Accounting Group पर Tax लगाते ही Company Level, Stock Group और Stock Item पर लगाय टेक्स का कोई मीनिंग नहीं रहता है यहाँ हम आपको दो महतुपुन बात समझा रहे हैं पहली यदि आपने कहीं भी GST Rate सेट किया हुआ है और आप उसे बदलना चाहते हैं तो यह काम आपको Accounting Group को लेकर हम समझा देते हैं हम Cells Accounts Group सिलेक्ट कर रहे हैं Set Oblick Alter GST Details को Yes करके Enter Press करें GST Details की विंडो आ रही है यहाँ Alter और W प्रेस करें Enter Press करते हुए आगे बढ़ें यहाँ Applicable From में वो तारीख टाइप करें जिस तारीख से आप Tax Rate चेंज करना चाहते हैं Enter Press करते हुए हम Set Oblick Alter GST Details पर आ गए हैं यहाँ Yes करके Enter Press करें Integrated Tax के आगे नया Tax Rate टाइप करें हम 13 टाइप कर रहे हैं और Enter Press करके आगे बढ़ रहे हैं देखें यहाँ 13% आ गया है अब हम एक एक करके सभी Windows को Accept कर लेते हैं यहाँ एक बात और ध्यान रखें Tax Rate बदलने के बाद यदे हम किसी पिछले period में कोई voucher बनाते हैं तो उस voucher पर पुराने Tax Rate से ही Tax Calculate होगा दूसरी बात यदे आपने कहीं Tax Rate सेट किया हुआ है और आप उसे हटाना चाहते हैं तो यह भी हम Accounting Group को लेकर आपको समझा देते हैं हम Purchase Accounts Group सेलेक कर रहे हैं Set Oblick Alter GST Details को Yes करके Enter Press करें GST Details की Window आ रही है यहां Alter और W प्रेस करें यहां Applicable From में जो तारीख लिखी है उस पर जाकर Space Bar प्रेस करेंगे और इस विंडो को Accept कर लेंगे यह देखिए यहां से Tax Rate चला गया है अब एक-एक करके सभी Windows को Accept कर लेंगे आईए अब Leisure पर Text लगा कर देख लेते हैं उसके लिए हम Cells की Leisure को Alter कर रहे हैं यहां Nature of Transiction के आगे हम Not Applicable ही रहने देंगे यहां Taxability में Taxable Select कर रहे हैं और यहां 20% टाइप कर रहे हैं अब फिर से Voucher बना लेते हैं आईए अब Tax Analysis देख लेते हैं देखिए हमने Leisure पर 20% से GST लगाया था और उसी हिसाब से यहां Tax Calculate हुआ है कहने का मतलब यह कि यहां Leisure पर Tax Rate सेट करते ही Company Level, Stock Group, Stock Item और Accounting Group पर सेट किये गए Tax Rate का कोई मीनिंग नहीं है अब यह हमने 5 Level पर GST इनेबल करना बता दिया है आईए अब हम आपको छटे और आखरी Level जो की Transaction Level है उस पर Voucher बनाते समय GST Rate सेट करना बता देते हैं इसे समझने के लिए हम फिर से एक Sales Voucher बना रहे हैं Voucher बनाने के पहले हम एक Transaction Level पर Tax लगाने के लिए कुछ Configuration करना होगा उसके लिए F12 प्रेस करेंगे यहां से Modify Tax Rate Details of GST पर जाना होगा और इस Option को Yes करना होगा अब इस स्क्रीन को Accept कर लेंगे आए आगे बढ़ते हैं यहां Party Account Name में Cash Select कर रहे हैं यहां Ravi Gen Indoor Type कर रहे हैं और State में मध्यप्रदेश ले रहे हैं GST Registration Type में Consumer सेलेक कर रहे हैं यह देखिए जैसे ही हमने Sales Account सेलेक किया Text Classification Details की एक नई विंडो ओपन हो गई है यदि आपको स्क्रीन इस तरह की दिखाई पड़ती है तो ठीक है और यदि इसकी जगह पर स्क्रीन इस तरह की दिखाई पड़े तो F12 की प्रेस करेंगे अब यहां दिखाई पड़ रहे है Options में से Allow Override Accessible Value और Override Tax Rate को Yes करेंगे और इस विंडो को Save कर लेंगे ध्यान दें यहां Classification Oblick Nature अभी Blank है हम एंटर प्रेस करेंगे ऐसा करते ही Not Applicable आ रहा है और देखिए उसके आगे Sales Taxable लिखा है यहां Sales Taxable इसलिए आ रहा है क्योंकि हम अपने प्रदेश में ही माल बेच रहे हैं यदि हमने Party का नाम Select करते समय अपने प्रदेश के बाहर की कोई Party ली होती तो यहां अपने आप Interstate Cells Taxable लिखा हुआ होता चलिए आगे बढ़ते हैं देखिए यहां Current में 20% लिखा आ रहा है और वो इसलिए आ रहा है क्योंकि हमने Sales का Leisure Select किया है जिस पर हमने 20% Tax Rate सेट किया था अब चूँकि यहां हम Transiction Level पर 28% GST लगाना चाहते हैं हम Integrated Tax में 28% टाइप कर रहे हैं और Enterprise करते हुए आगे बढ़ रहे हैं यहां हम Item में Sony TV 20 इंचर ले रहे हैं यहां Quantity में 1 और Rate में 20,000 टाइप कर रहे हैं अब हमें CGST और SGST के Leisure सिलेक करना होंगे आएए अब हम Tax Analysis देख लेते हैं यह देखिए हमने Transiction Level पर 28% Tax Rate सेट किया था इसलिए यहां 28% आ रहा है इसका मतलब है कि आप चाहे सब जगर Tax Rate सेट कर दें और उसके बाद यदि आपने Transiction Level पर Tax Rate सेट कर दिया तो यह बागी सब को Override कर देगा आएए अब इस Voucher को Save कर लेते हैं यह देखिए जैसे ही हम इसे Save करने जाते हैं यहां तीन Options, Accept, Override और Back दिखाई पड़ रहे हैं ध्यान रखें यह Options ट्रांजेक्शन लेवल पर Tax Rate सेट करने पर ही दिखाई देते हैं यदि यहां हम Accept सेलेक करते हैं तो यह Entry सिर्फ सेव हो जाएगी और संबंधित Return में Uncertain Transaction में दिखाई देंगी तब आपको इस Entry को फिर से Open करके Resolve करना होगा और यदि हम Accept की जगह पर Override Option सेलेक करते हैं तो यह Entry सेव होने के बाद संबंधित Return में भी Show हो जाएगी यानि यह Uncertain Transaction में दिखाई नहीं देगी और यदि हम Back Option सेलेक करते हैं तो हम वापस Voucher की शुरुआत में आ जाएंगी यहां हम Override के लिए O Press कर रहे हैं अभी आपने देखा कि Tally के अंतरगर सभी लेवल पर किस तरह से Tax Rate Define किये जा सकते हैं और Tally कब कौन सा Tax Rate केलकुलेट करता है हम एक बार फिर से Tax Rate Hierarchy को संक्षेप में समझ लेते हैं हम जब भी किसी Voucher में Entry करेंगे तो Tally सबसे पहले चेक करेगा कि क्या Transaction Level पर कोई Tax Rate Define किया गया है अगर यहां कुछ नहीं मिला तो Leisure Level पर चेक करेगा अगर Leisure Level पर भी कुछ नहीं मिला तो वो Accounts Group लेवल पर जाएगा अगर Accounts Group में भी नहीं मिला तो Stock Item में जाएगा हम Voucher में जतने भी Stock Items ले रहे हैं Tally एक एक करके सभी को चेक करेगा अमाल लिजिए Tally को किसी एक आइटम में Tax Rate मिला तो वो उस Tax Rate को उस आइटम पर लगा देगा और यदि किसे दूसरे आइटम पर Tax Rate नहीं मिला तो फिर उस दूसरे आइटम से संबंधित इस Stock Group को चेक करेगा और यदि इस Stock Group में भी Tax Rate सेट किया हुआ नहीं है तो Company Level पर चेक करेगा तो आपने देखा कि Tally में Tax Rate हायरार्की किस तरह काम करती है और अलग-अलग लेवल पर Tax लगाने और उसकी पूरी जानकारी नहोने पर क्या परिशानी आ सकती है सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि Discount क्या होता है जब कोई Supplier किसी Customer को माल बेशता है और उस समय या बाद में किसी आइटम पर या बिल के पूरे अमाउंट पर कोई छूट देता है तो उसे Discount कहते हैं Discount को Hindi में बट्टा, छूट या कटोती भी कहते हैं उदारन के लिए कोई सिलाई मशीन पैसे तो 10,000 रुपए की है पर अगर उस पर 20% डिसकाउंट है तो वो आपको 8,000 रुपए में पड़ेगी जब हम कुछ खरीदते हैं और उस खरीद पर कोई Discount प्राप्त होता है तो उसे हम Discount to Received कहते हैं और जब हम अपने द्वारा किये गए सेल्स पर डिसकाउंट देते हैं तो वो Discount Allowed कहलाता है चलिए अब बात करते हैं वाउचर में Discount Calculate करने के पहले तरीके की इसमें हम वाउचर बनाते समय एक कॉलम में पटिकुलर आइटम पर परसंटेज में डिसकाउंट ले या दे सकते हैं इसे समझने के लिए हम डिसकाउंट देते हुए एक सेल्स वाउचर बना रहे हैं एक मार्च को हम अपनी कस्टमर दीपक ट्रेडर्स को 15,000 रुपाई के भाव से 2 प्रिंटर, 14,000 रुपाई के भाव से 2 मौनिटर, और 6,000 रुपाई के भाव से 2 सोइंग मशीन बेच रहे हैं इसमें printer पर हम 10 प्रतिशत की छूट दे रहे हैं और monitor पर 5 प्रतिशत की छूट दे रहे हैं अब सबसे पहले date change कर लेते हैं यहाँ party का नाम select करेंगे यहाँ sales account select करेंगे यहाँ पर discount का कोई column नहीं है तो इसे लाने के लिए हामें F11 प्रेस करके यहाँ एक feature enable करना होगा उसके लिए पहले हम backspace की प्रेस करके show more feature पर जाएंगे और yes पर जाकर enter प्रेस करेंगे यह देखिए यहाँ अब कुछ और features दिखाई पड़ने लगे हैं हमें इन में से use discount column in invoices पर जाना होगा और इसे yes करना होगा अब इस window को accept कर लेंगे यह देखिए ऐसा करते ही voucher में discount का एक नया column आ गया है अब हम item में printer select करेंगे यहाँ पर quantity और यहाँ rate टाइप करेंगे यह देखिए अभी amount में 30,000 आ रहा है हम discount वाले column में 10 type कर रहे हैं क्योंकि हम printer पर 10 प्रतिशत discount दे रहे हैं यह देखिए ऐसा करते ही amount 30,000 की जगव 10 प्रतिशत कम होकर 27,000 रह गया है अब हम दूसरा item monitor select करेंगे यहाँ उसकी quantity और यहाँ rate टाइप करेंगे, discount में 5 टाइप करेंगे इसी तरह हम sewing machine भी ले लेते हैं पर ध्यान रखें इसमें हम कोई discount नहीं दे रहे हैं आगे बढ़ते हुए हम cgst और sgst के लिए जो select करेंगे आप चाहें तो यहाँ narration भी type कर सकते हैं अब इसे save कर लेंगे आईए अभी हमने जो voucher बनाया वापस उस पर चलते हैं और उसका print preview देख लेते हैं देखें हमने item wise जो discount दिये हैं वे bill में भी दिखाई पड़ रहे हैं इस तरह से column में discount देने से दो समस्याओं का समाधा नहीं होता पहली तो यह कि हमने कुल कितना discount दिया है और दूसरा इसमें हम सिर्फ percent में discount दे सकते हैं मान लीजिए हमें printer पर 10% के हिसाब से discount ना दे करके 1000 रुपए प्रती printer discount देना होता तो वो इसमें समभव नहीं है टेली ले इसका समधान करते हुए एक option दिया है तो आईए टेली में दिये गए cash oblique trade discount option की साहता से particular item पर percentage या amount में discount देना समझ लेते हैं इसे समझने के लिए हम पहले वाले उदारन में थोड़ा change कर देते हैं हम एक मार्च को ही दीपक ट्रेडर्स का एक sales voucher बना रहे हैं जिसमें 15,000 रुपए के भाव से दो printer 14,000 रुपए के भाव से दो monitor और 6,000 रुपए के भाव से दो sewing machine बेच रहे हैं इसमें printer पर हम 10 प्रतिशत की छूट दे रहे हैं और 200 रुपए प्रती monitor से दो monitor पर कुल 500 रुपए की छूट दे रहे हैं ध्यान रखे monitor पर पहले हमने 5 प्रतिशत की छूट दे थी आगे बढ़ने से पहले हम F11 प्रेस करके discount वाला कॉलम हटा देते हैं यह देखें यहां से discount वाला कॉलम चला गया है अब यहां हमें एक option cash oblique trade discount का enable करना होगा इसे enable करने से पहले हम cash oblique trade discount का अर्थ समझ लेते हैं cash discount से तातपर्य है जब supplier किसी customer को माल बेचता है और माल बेचते समय ही भुकतान प्राप्त करने पर या फिर बाद में जल्दी भुकतान प्राप्त करने के उदेश से जो छूट देता है उसे cash discount कहते हैं यदि माल बेचते समय ही supplier को payment प्राप्त हो जाता है तो उसकी उधारी की risk समाप्त हो जाती है और यदि supplier को due date या उससे पहले माल का payment प्राप्त हो जाता है तो इससे उसकी उधारी की risk कम होती है बस यही कारण है कि supplier अपने customer को cash discount देता है उधारन के लिए हमने अपने customer से कहा आपका total bill amount 90,000 रुपे है यदि आप इसका भुकतान अभी कर देंगे तो हम आपको 2% cash discount देंगे यानि आपको 90,000 में से 2% कम करके यानि 1800 रुपे कम करके 88,200 रुपे का payment ही करना होगा और यदि आप इस bill का भुकतान 10 दिन में करेंगे तो हम आपको 1% cash discount देंगे यानि due date तक payment करने पर आपको 90,000 पर 1% के हिसाब से 900 रुपे की छूट मिलेगी ये तो हुआ cash discount trade discount से ताथ पर ऐसे discount से है जो व्यापार का विक्रे यानि sales बढ़ाने के लिए दिया जाता है इसके द्वारा supplier अपने buyer यानि customer को ज्यादा quantity में माल खरीदने के लिए प्रुचसाहिद करता है उधारन के लिए हमने अपने customer से कहा आप जो 5 items हमसे खरीद रहे हैं उसके स्थान पर कोई भी 10 items एक साथ खरीदेंगे तो हम आपको 5% discount देंगे यानि यदि आपका बिल 50,000 रुपए का है तो हम 50,000 पर 5% कम करके आप से 47,500 रुपीज ही लेंगे और यदि आप कोई 20 items एक साथ ले लेते हैं तो हम आपको बिल पर 10% discount देंगे इसका मतलब यह हुआ यदि आपका बिल amount एक लाख रुपए होगा तो हम एक लाख पर 10 प्रतिशत के हिसाब से 10,000 रुपए कम करके 90,000 रुपए ही लेंगे चलिए voucher पर अब आगे काम करते हैं यहां हमें provide cash oblique trade discount option को enable करने के लिए कुछ configuration करना होगा उसके लिए F12 की press करेंगे show more configuration को yes करेंगे और यहां दिखाई पढ़ रहे provide cash oblique trade discount को yes करेंगे अब control और A keys से इस window को save कर लेंगे हम पहला item printer ले रहे हैं यह देखिए item select करते ही उसके नीचे discount लिखा दिखाई पढ़ रहा है यहां quantity और यहां rate type करेंगे अब हम discount पर आ गये हैं यहां हम जितने percent discount दे रहे हैं वो type करना है enterprise करते ही देखिए 10 के आगे percent का चिन आ गया है और उसके आगे 30,000 रुपए पर 10% के हिसाब से discount का amount 3000 भी calculate हो गया है अब हम दूसरा item monitor ले लेते हैं इसमें हमें percent से discount नहीं देना है इसलिए percent वाली जगर को हम खाली छोड़ रहे हैं और enter press करके discount के amount पर आ जाएंगे यहाँ दूप monitor पर 250 रुपीज के हिसाब से कुल 500 रुपीज discount दे रहे हैं तो यहाँ 500 टाइप कर देंगे इसी तरह अगला item sewing machine पगेर किसी discount के ले लेंगे अभी हमने जो discount दिये हैं उनका effect लाने के लिए हमें एक ledger cash oblique trade discount on sales के नाम से create करना होगा आप चाहें तो इसे किसी दूसरे नाम जासे wholesale discount on sales से भी बना सकते हैं हम यहाँ पर cash oblique trade discount on sales टाइप कर रहे हैं under में indirect expense लेंगे type of ledger में discount select करेंगे और अब इसे save कर लेंगे यह देखें बिल में discount का ledger select करते ही दोनों items पर दिया गया discount इकठा होकर यहाँ minus में दिखाई पढ़ रहा है अब हम यहाँ पर cgst और sgst का ledger select कर लेते हैं और अब tax analysis देख लेते हैं यह देखें हम थे जिस item पर जितना discount दिया है वो कम होकर 6 amount पर tax calculate हो गया है और चलिए अब इसे save कर लेते हैं अब हम तीसरी method देख लेते हैं इसमें हम पूरे bill के amount पर एक साथ discount देना समझेंगे हम deep up traders का ही एक bill पिछले एक bill के अनुसार बना लेते हैं बस उसमें हम particular item पर कोई discount ना देकर बिल के पूरे amount पर discount दे रहे हैं अब यहाँ हमें discount का एक leisure बनाना होगा तो हम discount allowed on sales के नाम से एक leisure बना लेते हैं यह indirect expense के अंतरगत बनेगा type of leisure को not applicable ही रहने दे इस GST applicable के आगे हमें not applicable सेलेक करना होगा ऐसे करते ही नीचे एक नया option include in accessible value calculation for आगया है इसके आगे हमें GST सेलेक करना होगा इस option का मतलब है कि इसे GST के accessible value calculation में शामिल करें मतलब यह हुआ कि इस discount का जो effect है वो GST के calculation में ले लें यहाँ appropriate के आगे good select करना होगा method of calculation में based on value select करेंगे इसके बाद हम इस screen को save कर लेंगे rate के column में हम जिस percentage से discount देना चाहते हैं वो type करेंगे हम 10 type कर रहे हैं देखिए यहां 70,000 पर 10% के हिसाब से 7,000 आ गया है पर यह देखिए कि अब bill की value 77,000 हो गई है यानि discount का amount discount बिल में जुड़ गया है जबकि हमें discount minus करना है हम backspace से वापस rate वाले column में आ गये हैं अब यहां minus के साथ 10 type कर रहे हैं और enter press कर रहे हैं देखिए अब discount minus हो रहा है अब मानली जी हम percent के स्थान पर कोई निश्यत amount का discount देना चाहते हैं तो backspace से वापस rate वाले column में आकर space bar press करें और ऐसा करते ही हमने पहले जो percentage में discount दिया था वो चला गया है अब enter press करें अब हम amount वाले column में आ गये हैं यहां हमें minus कच्छेने लगाकर discount का वो amount type करना होगा जो हम देना चाहते हैं हम यहां पर minus 10,000 type कर रहे हैं और enter press कर रहे हैं यह देखें बिल में अभी amount कम हो गया है आगे पढ़ने से पहले हम आपको एक बात और बताना चाहेंगे कि यदि आप बिल के total amount के साथ ही किसी particular item पर भी discount देना चाहते हैं तो इसके साथ ही वो भी पहले बताया अनुसार दे सकते हैं आईए अब हम CGST और SGST का laser select कर लेते हैं अब tax analysis देख लेते हैं यह देखे हमने दो discount दिये हैं पहला discount 600 रुपए जो की sewing machine पर है और दूसरा discount जो बिल के पूरे amount पर 10,000 रुपए है यह discount कम होकर बचे हुए amount पर tax calculate हो गया है अब हम इस voucher को save कर लेते हैं अब बात करते हैं purchase की जिस प्रकार हमने sales पर तीन तरीकों से discount देने की entries की है ठीक उसी प्रकार हम purchase पर जो discount प्राप्त होगा उनकी entries भी purchase voucher में तीन तरीकों से कर सकते हैं आईए इने एक्यक करके देख लेते हैं पहला यदि हम column में item के साथ percent में discount देना चाहते हैं तो उसके लिए F11 प्रेस करके use discount column in invoices option को enable करना होगा और यदि आप इस option को sales voucher के समय enable कर चुके हैं तो फिर purchase voucher में discount का column अपने आप ही आजाता है बस आपको sales voucher की तरह ही purchase voucher में entry करना है दूसरा तरीका है यदि हम sales voucher में F12 की press करके provide cash oblique trade discount option को चालू कर चुके हैं तो फिर purchase voucher में भी ये option अपने आप आजाता है इसके माध्यम से आप particular items पर percentage और amount दोनों में discount दे सकते हैं और यदे आपने इस option को पहले चालू नहीं किया है तो अभी कर सकते हैं बस हमें इस discount को apply करने के लिए एक ledger बनाना होगा तो आए cash oblique trade discount on purchase के नाम से एक ledger बना लेते हैं अंडर में हम direct income select करेंगे यहां पर एक खास पाध्यान रखें sales की इस्थिती में हम discount का ledger बनाते समय indirect expenses select करते हैं और purchase की इस्थिती में direct income select करते हैं यहां type of ledger में discount select करेंगे और अब इस window को accept कर लेंगे अब जैसा कि हमने sales voucher में बताया था उसी के अनुसार आप purchase पर मिलने वाले discount की entry भी purchase voucher में कर सकते हैं आए अब बात करते हैं तीसरे तरीके की यदि हमें purchase के पूरे bill amount पर discount प्राप्त हुआ है तो हमें उसकी entry अपनी purchase voucher में करने के लिए discount received on purchase के नाम से एक ledger बनाना होगा चलिए यह बना लेते हैं अंडर में direct income select करेंगे type of ledger को not applicable रहने देंगे is GST applicable को not applicable करना होगा अब include in accessible value calculation for के आगे GST select करेंगे यहाँ appropriate के आगे goods select करेंगे method of calculation में based on value select कर लेंगे और अब इस window को accept कर लेंगे अब हम इस ledger के माध्यम से sales voucher में बताए अनुसार purchase voucher में entry करते समय total bill amount पर मिलने वाले discount को कम कर सकते हैं माल लीजिए हमने एक पैन 13 रुपए में बेचा जिसके उपर 18 प्रतिशत से GST चार्ज किया तो हमारा sales invoice इस तरह बनेगा यह देखिए bill amount 15 रुपए 34 पैसे आ रहा है अब सवाल यह है कि क्या customer हमें 34 पैसे देगा नहीं देगा हमारे यहां दिन प्रतिदिन पैसों का चलन समाप्थोता जा रहा है इसलिए हमें बिल को कुछ इस तरह से बनाना होगा कि बिल में पैसे आये ही नहीं पैसों को हटाने या रुपए में बदलने के इसी तरीके को round off करना कहते हैं किसी भी बिल को round off करने की तीन methods होती हैं downward rounding, normal rounding और upward rounding आये नहीं हम एक एक करके समझ लेते हैं पहली method है downward rounding जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है हमारा बिल 15 रुपए 34 पैसे का हो या 15 रुपए 90 पैसे का हम इसे नीचे की और round off करेंगे यानि दोनु ही स्थिती में हम बिल 15 रुपए का ही बनाएंगे दूसरी method को समझने के पहले हम आपको तीसरी method समझा देते हैं जैसा कि इसके नाम upward rounding से ही स्पष्ट होता है कि बिल 15 रुपए 34 पैसे का हो या 15 रुपए 90 पैसे का हो इसे हम उपर की और round off करेंगे यानि दोनु ही स्थितियों में हम बिल 16 रुपए का बनाएंगे आई अब बात करते हैं दूसरी method की वो है normal rounding प्राय व्यापान में इसी का उप्योग किया जाता है इसमें यदि बिल का amount 15 रुपए 50 पैसे से कम है तो इसे नीचे की और round off करते हैं यानि हम customer को 15 रुपए का बिल बना कर देंगे और यदि बिल का amount 15 रुपए 50 पैसे या उससे अधिक है तो हम customer को 16 रुपए का बिल देंगे सरल शब्दों में यदि बिल की राशी में 50 पैसे से कम हैं तो उसे शुन्य करेंगे और यदि 50 पैसे या उससे अधिक हैं तो उससे पूरे एक रुपए में बदल देंगे और इस तरह हम decimal की value हटा देंगे Round off करने की तीन process है Round off in tax ledger, Round off in invoice और Round off in voucher class हम इस वीडियो में आपको पहली दो process बता रहे हैं और तीसरी process Round off in voucher class के बारे में आगे की वीडियो में बताएंगे तो चलिए बात करते हैं Round off in tax ledger के बारे में हम जो भी items पेशते हैं यदि उनका भाव रुपएयों में ही होता है उनके भाव में पैसे जुड़े हुए नहीं होते हैं जैसे 50 रुपए 25 पैसे या 125 रुपए 75 पैसे की बज़ाएं यदि item का भाव सीधे सीधे 50 रुपए या 125 रुपए हो तो हम अपने tax के ledgers पर round off set कर सकते हैं आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि अभी तक हम happy traders में वर्ष 2021-2022 में काम कर रहे थे और अब 2022-2023 में काम करने जा रहे हैं तो उसके लिए पहले हमें gateway of tally पर रहते हुए alter और F2 प्रेस करके current period चेंज करना होगा अब आगे बढ़ते हैं और tax के ledgers पर round off set करना एक उधारण से समझ लेते हैं हम एक मई 2022 को दीपक ट्रेडर्स को 14,999 रुपए में एक printer बेच रहे हैं जैसा कि आप यहां देख सकते हैं आइटम का भाव रुपयों में है यानि इसमें पैसे जुड़े हुए नहीं हैं अब यहां पर देखिए CGST का amount 1349 रुपए 91 पैसे और SGST का amount भी 1349 रुपए 91 पैसे आ रहा है और बिल का कुल amount है 17,698 रुपए 82 पैसे अब यहां पर ध्यान दीजिए कि आइटम के भाव में तो पैसे नहीं थे पर tax में पैसे जुड़कर आ रहे हैं तो ऐसी स्थिती में हम tax laser पर round off set कर सकते हैं और पैसों को हटा सकते हैं उसके लिए हमें GST के सभी lasers को alter करना होगा पहले हम CGST के laser को alter कर लेते हैं यहां हम enterprise करते हुए rounding method पर आ गए हैं यह देखें list of rounding methods में वो तीनों नाम आ रहे हैं जिनके बारे में हमने आपको समझाया था और जैसा कि हमने बताया था प्रायर इसमें से normal rounding का उपयोग किया जाता है तो हम उस पर जाकर enterprise कर रहे हैं ऐसा करते ही एक नया option rounding limit आ रहा है यहां पर हमें वो amount type करना है जिसमें हम पैसों को कम करके या बढ़ा करके रुपयों में round off करना चाहते हैं यहां पर हम एक type कर रहे हैं क्योंकि decimal की value को या तो हम हटा देना चाहते हैं या फिर उसे पूरे एक रुपय में बदल देना चाहते हैं हम किसी अन्य डिजिट जैसे दो या पांच की जग़ एक इसलिए type कर रहे हैं क्योंकि इससे बिल के total amount पर भी ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा अब हम इसे save कर लेंगे इसी तरह हम sgst और igst के lasers भी alter कर लेंगे चलिए अब वापस दीपक traders का sales voucher बना लेते हैं यह देखिए पहले हमने tax की जो calculation देखी थी उसमें पैसे भी आ रहे थे जबकि अब यहाँ पर केवल 1350 रुपय ही आ रहे हैं आईए अब इसका tax analysis देख लेते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अभी भी cgst और sgst दोनो 1349 रुपय 91 पैसे आ रहे हैं जबकि वाउचर में दोनों ही 1350 रुपय हैं इसका मतलब है टैली ने सिर्फ invoice के tax leisure को round off किया है अब जैसे ही हम इस voucher को save कर रहे हैं हमारे सामने warning की एक pop-up window आ रही है जिसका अर्थ है कि हमने जो tax rate set किया है tax amount उससे match नहीं हो रहा है हम इस warning को अंदेखा करके इस voucher को enterprise करते हुए accept कर लेते हैं अब हम gstr1 पर चलते हैं पहले period change कर लेंगे अब यह देखिए हमने जो entry की थी वो P2B में दिखाई नहीं पड़ रही है इसके लिए हमें uncertain transaction पर जाना होगा यहां से mismatch due to tax amount पर जाएंगे अब हम इस entry पर जाएंगे कि देखिए यहां क्या mismatch है वो दिखाई पड़ रहा है यहां हम आपको बताना चाहेंगे कि टैली में इस प्रकार के transactions को uncertain transactions में इसलिए रखा जाता है ताकि आप एक बार verify कर लें कि कहीं अंजाने में कोई गलती तो नहीं हो रही है हम इस entry को as a tease accept करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें alter और J प्रेस करना होगा यहां टैली हमसे एक बार और पूछ रहा है कि क्या आप इस voucher को जैसा है वैसा ही save करना चाहते हैं हम yes के लिए enter प्रेस करेंगे अब skip की से हम वापस पीछे चलते हैं यह देखिए अब यह entry B2B में दिखाई पढ़ रही है आएब बात करते हैं round off की दूसरी process round off in invoice की इसको समझने के लिए हम tax के तीनू लेजर को फिर से order करके उनमें हमने जो round off set किया था उसे हटा देते हैं अब round off in invoice को समझने के लिए हम एक मई को वासू ट्रेडर्स का एक प्रिंटर का बिल 14,999 रूपे 50 पैसी के भाव से बना लेते हैं यह हमारे प्रदेश के बाहर के डीलर हैं इसलिए यहां हम IGST लगाएंगे यह देखे बिल का जो total amount है वो 17,699 रूपे 41 पैसे आ रहा है इस बिल के amount को round off करने के लिए हमें round off का लेजर सेलेक करना होगा जो कि बना हुआ नहीं है तो पहले हम उसे बना लेते हैं यहां name में हम round off टाइप कर रहे हैं अंडर में indirect expense लेना होगा अब यहां type of leisure में invoice rounding सेलेक करेंगे यहां normal rounding और यहां rounding limit में one ही रहने देंगे अब इस window को save कर लेंगे यह देखिए पहले बिल 17,699 रुपए 41 पैसे का था जो कि अब normal rounding method की वज़र से 41 पैसे कम होकर केवल 17,699 रुपए हो गया है अब हम फिर से वासू traders का एक printer का बिल और बना लेते हैं बस इसमें भाव 14,999 रुपए लेंगे यह देखिए अभी बिल अमाउंट 17,699 रुपए 85 पैसे है जैसे ही हम round off का लेजर सिलेक करेंगे यह normal rounding method की वज़र से 17,699 रुपए हो जाएगा ध्यान दें यहां normal rounding method के नियम के अनुसार पहले बिल में 41 पैसे थे यानि 50 पैसे से कम थे इसलिए round off में 41 पैसे कम हो गए और इस बिल में 82 पैसे थे यानि 50 पैसे से ज्यादा थे इसलिए इसमें 18 पैसे और जुड़ गए अब हम इस voucher को save कर लेते हैं यहां पर हमने round off करने की दो process बताई इन दोनों process में से पहली process जो कि tax leisure में round off करने की है वो थोड़ी लंबी और जटिल है जबकि दूसरी process जो कि invoice में round off करने की है वो सरल और छोटी है तो हमें लगता है कि आपको दूसरी process का उप्योग करना चाहिए यदि हम GST के साथ काम कर रहे हैं तो हमें purchase bill में कोई additional charges जैसे packing charges, insurance या freight लगा हुआ bill मिलता है या फिर हम अपने customer को packing charges, insurance या freight लगा कर sales bill देते हैं तो tally में ये काम किस तरह करते हैं चलिए हम आपको बता देते हैं उसके लिए पहले हम ये समझ लेते हैं कि packing charge होता क्या है जब भी कोई वस्तू यानि goods एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजी जाती हैं तो वो रास्ते में सुरक्षित रहें यानि उनमें कोई तूट फूट ना हो इसके लिए उसे किसी box या अन्य किसी तरह से अच्छे से pack करके भेजते हैं और इस तरह के packing करने पर जो cost आती है उसे packing charge कहते हैं इस तरह के charges को supplier अपने customer से वसूलते हैं दूसरा है insurance इसका मतलब है जोखिम से सुरक्षा यदि कोई बीमा company किसी car, घर या goods का बीमा करती है तो उस चीज के तूटने, फूटने, खोने या क्षतिग्रस्त होने की सिती में बीमा company उसके मालिक को पहले से तैश शर्ट के हिसाब से मुआवजा देती है और इस risk यानि जोखिम को उठाने के लिए बीमा company हमसे जो चार्च लेती है उसे insurance premium कहते है इस तरह के insurance premium को supplier अपने customer से वसूलते है तीसरा है fret जब हम कोई माल खरिते हैं तो उसे किसी वाहन के माध्यम से अपनी location पर मंगवाते हैं या जब हम कोई माल बेचते हैं तो उसे भी वाहन के माध्यम से क्राहक द्वारा बताई गई location पर भिजवाते हैं तो इस तरह के माल के परिवहन पर जो गाड़ी का किराया भड़ा देते हैं उसे fret कहते हैं ये भी supplier अपने customer से वसूलते हैं आए आगे बढ़ते हैं ये देखे इस बिल में हमने दो printer खरीदे हैं जिसमें supplier ने हमसे packing charge 200 रुपय लिया है और हमारे showroom तक printers भेजने के लिए 100 रुपय फ्रेट लिया है यहां दो बातें ध्यान रखें पहली इन charges पर भी GST calculate किया जाता है इसलिए invoice बनाते समय ये charges GST के ledger सिलक करने के पहले लगाये जाते हैं जिससे इन पर भी GST calculate हो सके और दूसरी बात इन पर GST का rate भी वही होता है जो items पर लगा होता है इस बात को हम आगे काम करते हुए समझेंगे तो आएए इसका purchase voucher बना लेते हैं अब यहां हमें पहले packing charge का ledger सिलक करना होगा जो कि बना हुआ नहीं है तो पहले हम उसे बना लेते हैं नेम में packing charges on purchase टाइप करेंगे अब सवाल है under में कौन सा group सिलक करेंगे तो यह भी आपको बता देते हैं सोचिए क्या बगैर packing के कोई वस्तू एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाई जा सकती है उत्तर होगा नहीं बस यही कारण है कि packing charges को भी purchase का ही हिस्सा माना जाता है इसलिए हम purchase account group सिलक करेंगे type of leisure को not applicable ही रहने दे अब यहाँ is GST applicable को not applicable करें क्योंकि इस leisure पर हमें कोई tax rate set नहीं करना है अब include in accessible value calculation for के आगे GST सिलक करेंगे क्योंकि इस leisure के amount पर भी हम GST calculate करना चाहते है appropriate two के आगे तीन options आ रहे है यदि आप goods की purchase के साथ इस leisure का उप्योग करने वाले हैं तो goods select करें यदि service purchase के साथ उप्योग करना चाहते हैं तो service select करें और यदि दोनों के साथ उप्योग करना चाहते हैं तो both select करें हम goods select कर रहे हैं method of calculation में based on value select करेंगे अब हम इस screen को accept कर लेंगे यदि आप percent में packing charge डालना चाहते हैं तो यहां rate के column में वो percent type कर सकते हैं हमें सीधे amount type करना है इसलिए हम enter press करके amount पर आ गए हैं यहां हम 200 type कर रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं अब यहां हमें fret on purchase का ledger select करना है यह भी बना हुआ नहीं है तो पहले हम इसे बना लेते हैं अंडर में यहां भी purchase accounts group ही आएगा क्योंकि जितने भी खर्च सीधे purchase से जुड़े होते हैं वे purchase का part ही माने जाते हैं इसलिए यहां भी हम purchase accounts group select करेंगे इसके बाद packing charges की तरह ही सभी options select करते हुए इसे save कर लेंगे amount में हम 100 type कर रहे हैं अब cgst और sgst के ledger select कर लेंगे आईए अब tax analysis देख लेते हैं यह देखे 20,000 रुपए item का मुल्य है इसमें 200 रुपए packing charge और 100 रुपए freight जुड़कर कुल लागत 20,300 रुपए हो गई है और फिर इस total amount पर gst calculate हुआ है यानि packing charge और freight पर भी gst calculate होता है अब हम इसे save कर लेते हैं आईए आगे बढ़ते हैं और दीपक traders का एक जुन का एक sales voucher बना लेते हैं इसमें हम उसको 14,000 रुपए के भाव से एक नग printer और 6,000 रुपए के भाव से एक नग sewing machine बेच रहे हैं हम बिल में 2% discount दे रहे हैं साथ ही 200 रुपए packing charge और 100 रुपए fret लगा रहे हैं अब यहां हम discount allow on sales का laser select करेंगे इसके बारे में हम अपनी वीडियो नंबर 88 में विस्तार से समझा चुके हैं यहां हम minus का channel लगाकर दो type करेंगे यह देखिए amount में 20,000 पर दो प्रतिशक के हिसाब से 400 रुपए discount आ गया है अब यहां हमें packing charges on sales का laser बनाना होगा अंडर में हम sales accounts group select करेंगे क्योंकि packing charges हमारे sales का part है बाकि सभी option पहले की तरह ही रहेंगे अब इससे save कर लेते हैं यहां amount में हम 200 टाइप कर रहे हैं इसी तरह यहां हमें fret on sales के नाम से भी laser बनाना होगा ध्यान रखें यह sales का part नहीं है इसे indirect income माना चाता है इसलिए यह indirect income script के अंडर बनेगा बाकि सभी option पहले की तरह ही रहेंगे अब इससे save कर लेते हैं amount में हम 100 टाइप कर रहे हैं अब यहां हमें CGST और SGST के lasers सिलेक करना होगे आएए अब tax analysis देख लेते हैं यह देखें printer की value 14,000 रुपए है इसमें 2% discount देने से 280 रुपए कम हुए अब बात करते हैं packing charge की तो सभी items का amount यानी 14,000 रुपए का printer और 6000 रुपए की sewing machine मिला कर 20,000 रुपए हुआ और उस पर packing charge है 200 रुपए तो 14,000 के printer पर packing charge हुआ 200 बटा 20,000 गुणा 14,000 यानी 140 रुपए और इसे तरह printer पर freight calculate हुआ 70 रुपए इस तरह discount घटाकर और packing charges और freight जोड़कर printer का taxable amount हुआ 13,930 रुपए जिस पर 18% से GST calculate हुआ है और इसी तरह sewing machine पर discount घटाकर और packing charges और freight जोड़कर taxable amount हुआ 5,970 रुपए जिस पर 12% से GST calculate हुआ है इस तरह हमने देखा कि purchase और sell के bill पर हम additional charges को किस तरह से जोड़ते हैं और उसके बाद उस पर किस तरह से GST calculate होता है अब हम इस voucher को save कर लेते हैं यहां हम आपको अपना एक sales bill बता रहे हैं और इसी बिल के आधार पर हम कुछ अन्य बातों के साथ voucher class के उप्योग के बारे में बताएंगे जिससे आप voucher बनाते समय अपना कीमती समय बचा सकें ध्यान से देखिए यदि आपको इसी टाइप का एक sales bill किसी customer को बना कर देना हो तो आपको एक एक करके किस क्रम में पूरा voucher बनाना होगा देखते हैं अभी हम gateway आफ टैली पर हैं voucher के लिए V प्रेस करेंगे अब sales voucher के लिए F at प्रेस करेंगे ये देखिए करसर तारीख पर आ रहा है voucher बनाने के लिए सबसे पहले हम तारीख बदलते हैं अभान लीजिए हम किसी एक ही तारीख में 100, 200 या इससे ज्यादा बिल बनाने वाले हैं तो हमें उन सभी की तारीख बदलने की जरुरत तो होती नहीं है पर फिर भी हमारा करसर हर बार तारीख के फिल्ड पर आ जाता है और फिर हम एंटर प्रेस करके आगे बढ़ते हैं तो यहां पर सवाल यह उठता है कि जब हम एक ही तारीख में बिल बनाने वाले हैं यानि हमें तारीख बदलने की जरुरत नहीं है तो हमारा करसर हर बार तारीख फिल्ड पर आए ही क्यूं उसकी जगह यदि ऐसा हो कि हम वाउचर उपन करें और करसर तारीख के बजाए सीधे पार्टी अकाउंट नेम पर आजाए तो समय तो बचेगा पर बहुत थोड़ा सा पर जब हम दिन में 100, 200 या इससे ज्यादा बिल्स बनाने वाले हैं तो जरूर कुछ समय बचेगा आए पहले हम यह सेटिंग कर लेते हैं उसके लिए हम F12 की प्रेस करेंगे अब Show More Configuration पर जाएंगे और इसे Yes कर देंगे ऐसा करते ही कुछ और Options दिखाई देंगे हम Down Arrow की से नीचे जाएंगे यहां Skip the Date Field During Voucher Creation ओप्शन दिखाई पड़ेगा जो कि अभी No है हम इसे Yes कर देंगे और इस Window को Save कर लेंगे आए अब फिर से Voucher ओपन करके देख लेते हैं यह देखिए अब करसर Date Field पर नजाकर सीधे Party Account नेम पर आ रहा है यानि एक Step कम हो गई है अब हमें जब भी किसी दिन का पहला बिल बनाना होगा हम एक बार F2 की प्रेस करके तारीख बतल देंगे और अब हम कितने भी बिल्स बनाएं तारीख पर करसर नहीं आएगा अब हमें सेलेक करना होगा Party Account नेम यहाँ पर तो बहुत ही कम लेजर्स दिखाई पड़ रहे हैं पर मान लीजिए यहां 500 या 1000 लेजर्स होगे जिसमें Suppliers के लेजर्स भी होंगे, Customers के लेजर्स भी होंगे और इनके साथ ही अन्य और कई लेजर्स भी दिखाई पड़ेंगे ऐसे में मान लीजिए आपको कोई ऐसा लेजर सिलेक करना हो, जिसका नाम आपको ठीक से याद नहीं आ रहा हो, तो आपको इन 500 या 1000 लेजर्स में उसे ढूणने में बहुत समय लगेगा लेजर ढूणने में कम समय लगे, उसके लिए यहां से हम ऐसे लेजर्स हटा सकते हैं, जिनकी हमें सेल्स वाउचर में जरूरत नहीं होती है और सिर्फ ऐसे ledgers ही यहां पर रखें, जिनकी हमें यहां जरूरत होती है, जैसे customers के ledgers, cash और bank के ledgers, और इस तरह से जब यहां ledgers कम होंगे, तो आप इस list में से कम समय में अपनी जरूरत का नाम ढूंड सकेंगे, अनावश्यक ledgers हम voucher class की सहायता से हटा सकते हैं, यह हम इसी व कर रहे हैं, इसके बाद हमें सिलेक करना होता है, sales account, voucher class बनाने से हमें इसे भी सिलेक करने की जरूरत नहीं होगी, इसके बाद हम customer को जो item बेच रहे होते हैं, एक एक करके उन्हें सिलेक करना होता है, ध्यान दें, यह item हर बिल में अलग अलग ही होंगे, हम यहां पर sample बिल के अनुसार तो item सिलेक कर रहे हैं, आइटम सिलेक करने के बाद अब हमें बिल के अनुसार यह सभी लेजर्स भी एक करके सिलेक करना होंगे, यहां बिल में आप जो discount, additional charges जासे packing charges, fret और rounding off के लेजर्स देख रहे हैं, इन्हें कैसे बनाते हैं और इनका उप्योग किस तरह से करते हैं, उस बारे में हम आपको इसके पहले वाली वीडियो उसमें डीटेल में बता चुके हैं, voucher class बनाने से ये लेजर्स आपको voucher बनाते समय सिलेक करना नहीं होंगे, यह आपको पहले से ही voucher में दिखाई पड़ेंगे, बस आपको fill in the blank की तरह इनमें percentage या amount डालना होगा, वो भी इसलिए क्योंकि हम हर बिल में ये सभी amount एक जैसे तो रखते नहीं हैं, ये अलग-अ लग ही होते हैं, इसके बाद हमें cgst और sgst के लेजर्स या हो सकता है इनके स्थान पर igst का लेजर्स सिलेक करना पड़ेगा, voucher class बनाने के बाद ये भी हमें सिलेक करना नहीं होंगे, ये जरूरत के हिसाब से अपने आप आजाएंगे, और tax भी अपने आप calculate हो जाएगा, और सबसे आखिर में है round off, इसका लेजर्स भी हमें सिलेक नहीं करना पड़ेगा, ये लेजर्स भी अपने आप यहाँ पर आ जाएगा, और bill का amount भी round off हो जाएगा, संक्षिप में हम कह सकते हैं कि voucher class बनाने से हमें voucher बनाते समय, मुख्य रूप से सिर्फ party name और items के अलावा कुछ भी सिलेक करना नहीं होगा, बाकी सब automatically हो जाएगा, टेली ने voucher class को मुख्य रूप से purchase और sales voucher को बनाने में लगने वाले समय को कम करने और voucher को सरल और आसान तरीके से बनाने के लिए ही दिया है, और इस voucher class को बनाना भी बहुत आसान है, आएए देखते हैं नया voucher type create करना और उस पर voucher class लगाना, यहाँ नय voucher type का मतलब है, टेली में पहले से ही बने हुए receipt, payment, sales, purchase, इत्यादी vouchers की तरह ही कोई नया voucher बनाना, उसके लिए हम c press करेंगे, यहाँ accounting masters में voucher type पर जाकर enterprise करेंगे, voucher type creation screen आएगी, यहाँ name में हम जिस नाम से नया voucher type बनाना चाहते हैं, वो नाम type करेंगे, हम नाम दे रहे हैं, gst cells, आप अपनी ज़रूरत के नुसर कोई भी नाम दे सकते हैं, select type of voucher के आगे, हमें list of voucher types में से वो नाम select करना है, जिस type का voucher हम बनाना चाहते हैं, यहाँ पर एक बात ध्यान रखें, यह उन vouchers के नाम हैं, जो टैली ने हमें पहले से ही बना कर दिये हैं, इसमें से हम जो भी voucher type select करेंगे, नया voucher by default उसी के अंदर बनेगा, हम cell select कर रहे हैं, क्योंकि हम यह voucher cells के लिए ही बना रहे हैं, अब enter press करते हुए सीधे, name of class पर आ जाएंगे, हम जिस नाम से voucher class बनाने वाले हैं, यहाँ उसका नाम type करेंगे, हम GST cells ही type कर रहे हैं, आप अपनी जरूरत अनुसार कोई दूसरा नाम भी type कर सकते हैं, अब enter press करेंगे, यह देखिए enter press करते ही voucher type class की screen आ रही है, इसमें सबसे उपर class का नाम भी दिखाई दे रहा है, हम enter press करते हुए आगे बढ़ेंगे, यह voucher हम cells के लिए उप्योग करने वाले हैं, इसलिए default accounting allocations for all items in invoice के नीचे, लेजर नेम में cells account select करेंगे और फिर enter press करके आगे बढ़ेंगे, अब हम additional accounting entries में लेजर नेम पर आ गए हैं, यहां list of laser accounts देखने के लिए space bar प्रेस करेंगे, अब यहां से हम additional lasers जासे discount, packing charges, freight, cgst, sgst, igst और round off इत्यादी जो भी यहां add करना है, उस सब एक एक करके select कर लेंगे, इन सभी lasers को कैसे बनाते हैं और इनका क्या उप्योग है, यह हम आपको इस वीडियो के पहले वाली वीडियो में detail में बता चुके हैं, तो आईए, एक एक करके हम अपनी जरूरत के सभी lasers यहां पर add कर लेते हैं, ध्यान रखें, आपको जिन lasers की जरूरत हो, उन्हें ही select करे और जिनकी जरूरत ना हो, उन्हें छोड़ते, सबसे पहले हम discount allowed on cells select कर रहे हैं, ऐसा करते ही एक छोटी window, calculation methods के नाम की आ रही है, इसमें बहुत सारे options दिखाई पड़ रहे हैं, इसमें से हम आपको discount के लिए जो उप्योगी हैं, वो समझा देते हैं, यदि आप सभी बिल म किसी निशित प्रतिशत से discount देना चाहते हैं, तो यहां on total cell select कर लें, इसके बाद value basis वाले column में हम जिस प्रतिशत में discount देना चाहते हैं, वो minus लगा कर type कर देंगे, जैसे हम सभी बिल में 2% से discount देना चाहते हैं, तो यहां minus 2% type करेंगे, इसके बाद rounding method में not applicable रहने देंगे और आगे बढ़ जाएंगे, जैसा कि अभी हमने बताया, यदि हम इस तरह करते हैं, तो जब भी हम कोई sales bill बनाएंगे, automatically 2% discount bill में कम हो जाएगा, हम बिल में ऐसे किसी निशित परसंट से discount नहीं देना चाहते हैं, इसलिए backspace से पापस आ गए हैं, दूसरा है as user defined value, हम इसे select कर रहे हैं, यह इसलिए क्योंकि सभी bill के लिए हमारा कोई एक discount निशित नहीं है, इसका निर्णय हम अपनी ज़रुरत के हिसाब से हर bill में ही करेंगे, अब हम enterprise करते हुए अगली line में आ गए हैं, यहां हम पहले की तरह packing charge और fret के laser select कर लेंगे, और इन दोनों में भी calculation method में as user defined value ही select करेंगे, ध्यान रखें, यदि आपको कोई नया laser add करना है, जो की बना हुआ नहीं है, तो आप यहीं alter और C की इसको press करके उसे बना सकते हैं, अब हम CGST का laser select करेंगे, यह देखिए जैसे ही हमने CGST select किया, type of calculation में GST अपने आप आ गया है, यानि टेली को मालूम है कि यहां GST calculate करना है, और इसी तरह हम SGST और IGST के laser भी select कर लेंगे, सबसे आखिर में हम round off का laser select करेंगे, और यहां calculation method में से as total amount rounding select करेंगे, क्योंकि हम bill के total amount को round off करना चाहते हैं, अब यहां list of rounding method में से normal rounding select कर लेंगे, और rounding limit में one type करेंगे, round off के बारे में हम detail में अपनी video 89 में बता चुके हैं, अब इस screen को accept कर लेंगे, और इस screen को भी accept कर लेंगे, चलिए अब हम अपने ही प्रदेश के एक customer debug traders का इसी तरह का एक sales bill बना लेते हैं, उसके लिए पहले हम V press करेंगे, फिर F add प्रेस करेंगे, यह देखिए change voucher type की screen आ रही है, जिसमें हमें list of voucher type में दो नाम दिखाई पड़ रहे हैं, एक sales voucher है, जो अभी तक हम अप्योग करते आए हैं, और दूसरा वो है, जो अभी हमने GST sales का बनाया था, हम इस पर जाकर एंटरप्रेस कर रहे हैं, यह देखिए ऐसा करते ही voucher class list आ गई है, इसमें यदि हम not applicable select कर लेंगे, तो sales का सामाने voucher open हो जाएगा, हमें GST sales class चाहिए, इसलिए हम GST sales पर जाकर इंटरप्रेस कर रहे हैं, यह देखिए ऐसा करते ही हमारे सामने GST sales voucher open हो गया है, और इसमें voucher class के सामने GST sales भी लिखा हुआ आ रहा है, सबसे पहले हम party का नाम select कर लेते हैं, इसके बाद हमें sales account select करना होता है, पर हमने voucher class बनाते समय ही sales account select कर लिया था, इसलिए अब यहाँ उसे select करने की जरुरत नहीं है, अब हम items select कर लेते हैं, यह देखिए, हमने voucher class बनाते समय जो ledgers add किये थे, वो सभी यहाँ पर दिखाई पड़ रहे हैं, इन में से कुछ के आगे तो अपने आप amount भी calculate होकर आ रहा है, और कुछ में हमें डालना होगा, हम एके करके discount, packing charge और freight का amount टाइप कर रहे हैं, यह देखिए, जैसे जैसे हम कोई amount डाल रहे हैं, यहाँ CGST और SGST का amount अपने आप change हो रहा है, इस बिल में CGST और SGST इसलिए आ रहा है, क्योंकि यह बिल हमारे ही प्रदेश यानि इंट्रा स्टेट सेल का है, जैसे हम local cell भी कहते हैं, यह देखिए, यहाँ round off का लेजर अपने आप आ रहा है, और इसने बिल amount को भी round off कर दिया है, एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ रहे हैं, यहाँ एक warning आ रही है, इसका कारण यह है कि sales voucher में हम ये reference number पहले उप्योग कर चुके हैं, इसके बारे में हम आगे की वीडियो में समझाएंगे, अभी हम एंटर प्रेस करके आगे बढ़ रहे हैं, अब इस voucher को save कर लेते हैं, अभी हमने जो बिल बनाया, उसका print preview देख लेते हैं, यह देखिए, print preview में voucher class लिखा हुआ नहीं है, यह normal sales bill की तरह ही है, और बिल बनाते समय हमने CGST और SGST के lasers के साथ, IGST का laser भी देखा था, पर इसमें IGST का laser नहीं है, क्योंकि जिस laser के आगे amount नहीं होता, वो print में नहीं आता है, यहां एक बात और ध्यान रखें, हमने नया voucher बना कर उसका उप्योग किया है, इसलिए यहां invoice number 1 आ रहा है, आगे जब आप इस voucher का उप्योग करेंगे, तो उसमें इसके बाद के numbers आएंगे, चलिए अब हम अपने customer वासू traders का भी, इसी तरह का Excel's will बना लेते हैं, बस यहां उसे discount नहीं दे रहे हैं, देखिए यहां CGST और SGST की जगह अपने आप IGST calculate हो गया है, यहां IGST इसलिए calculate हुआ है, क्योंकि यह bill हम अपने प्रदेश के बाहर, यानि interstate cell का बना रहे हैं, जिसे हम out of state cells भी कहते हैं, आए अब हम इसे save कर लेते हैं और इसका print preview देख लेते हैं, जैसा कि हमने आपको नया voucher type voucher class लगा कर बनाना बताया, ठीक उसी तरह आप cells, purchase या अन्य कोई भी voucher type voucher class के साथ बनाना चाहते हैं, तो बना सकते हैं और यदि आप चाहें, तो टैली में पहले से बने किसी voucher को आल्टर करके उसमें भी voucher class बना सकते हैं, आए अब हम बात करते हैं point number two की, उसमें हम ते आपको बताया था कि यदि आप चाहते हैं कि voucher बनाते समय, party account name के आगे नाम सिलक करने के लिए जो list of ledger accounts आती है, उसमें सिर्फ sales voucher से संबंदित ज़रूरी ledgers जैसे customers के cash और bank accounts ही दिखाई पड़ें, यानि ऐसे नाम जैसे कि supplier के नाम जिनकी sales voucher में ज़रूरत नहीं होती है, वो हट जाए और शेश बचे हुए नाम यहां रहें ताकि नाम के list छोटी होने पर आप कम समय में अपनी ज़रूरत का नाम ढूंड सकें, तो आएए समझते हैं कि ये काम कैसी कर सकते हैं, उसके लिए go to पर जाना होगा, अब यहां alter master पर जाकर एंटरप्रेस करें, अब voucher type पर जाकर एंटरप्रेस करें, list of voucher type में GST cells पर जाकर एंटरप्रेस करें, यह देखें voucher type alteration screen आ गई है, हम एंटरप्रेस करते हुए आगे बढ़ रहे हैं, यहां पर आप देख सकते हैं, क्लास के आगे GST cells लिखा है, और उसके नीचे exclude these groups और include these groups दो options दिखाई पड़ रहे हैं, हमें इन में से किसी एक का उप्योग करना है, exclude these groups से तात्पर्य है कि आप जो group यहां select कर लेंगे, उन groups के under में जो भी lasers बने होंगे, वो voucher बनाते समय आपको list of ledger accounts में दिखाई नहीं पड़ेंगे, और आप चाहें तो इसकी जग़ include these groups में वो group से लेक कर सकते हैं, जिनके under बने हुए lasers आप voucher बनाते समय लिस्ट of ledger accounts में देखना चाहते हैं, चलिए इसको एक practical के साथ अच्छे से समझ लेते हैं, पहले हम exclude these group में sundry creditors group से लेक कर लेते हैं, क्योंकि sundry creditors में हमारे suppliers के ledgers होते हैं, और sales bill बनाने में हमें उनके ledgers की जरुरत नहीं होती है, इसके बाद हम end of list से लेक कर लेंगे, और एक के बाद एक दोनों screen को accept कर लेंगे, और अब escape की प्रेस करते हुए हम वापस voucher पर आ गए हैं, यह देखिए हमें GST sales voucher में list of ledger accounts में suppliers के ledgers दिखाई नहीं पड़ रहे हैं, आईए अब go to पर चलकर फिर से GST sales voucher को alter कर लेते हैं, अब हम exclude these group में कुछ भी नहीं ले रहे हैं, और उसकी जगह पर include these group में से वो group select कर रहे हैं, जिनके under बनी ledgers हम voucher में देखना चाहते हैं, जैसे sundry data इसमें हमारे customers के ledgers होते हैं, इसी तरह हमें sales fill बनाते समय कई बार cash या bank के ledgers select करना होते हैं, जो की cash in hand और bank accounts groups के under बने होते हैं, तो यहां हम sundry data, cash in hand और bank accounts groups select कर रहे हैं, इसके बाद हम end of list select कर लेंगे, अब एक के बाद एक screen को accept कर लेंगे, और अब escape की press करते हुए वापस voucher पर चलते हैं, यह देखिए अब sundry data, cash account और bank account groups के under जो ledgers बने हैं, वो दिखाई पड़ रहे हैं, इसके अलावा दूसरे किसी भी group जैसे sundry creditors के under बने ledgers दिखाई नहीं पड़ रहे हैं, सरल शब्दों में इन दोनों में से आप किसी भी एक का उपयोग करके voucher में अपनी जरूरत के ledgers रख सकते हैं, और list को छोटा कर सकते हैं, लिस्ट छोटी होने से किसी भी ledgers को नाम से ढूनना आसान हो जाता है, ध्यान रखे, voucher class में इस तरह से सिर्फ संबंधित ledgers रखने पर एक समस्या आ सकती है, वो समस्या क्या होगी वो समझ लेते हैं, प्राय हम sales voucher में अपने customers के ledgers ही select करते हैं, पर कई बार हम अपने जिन suppliers से माल खरिदते हैं, उन्हें माल बेशते भी हैं, और चूंकि हमने exclude these groups या include these groups के द्वारा suppliers के ledgers प्रतिबंधित किये हुए होते हैं, तो voucher बनाते समय यहां वो दिखाई नहीं पड़ते हैं, और जब यहां supplier के ledgers ही नहीं होंगे तो आप उनका sales bill कैसे बनाएंगे? ऐसी स्थिती में supplier के bill बनाने के लिए आपको exclude these groups में से sundry creditors group हटाना होगा, या फिर include these groups में sundry creditors group जोडना होगा, या फिर पहले की ही तरह exclude these groups या include these groups को blank रखना होगा, यहां पर एक और बात ध्यान रखें, नए voucher बनाने के बाद भी आप telly में पहले से बने हुए voucher का उपयोग पहले अनुसार कर सकते हैं, चलिए तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि rate inclusive of tax for stock items का क्या मतलब है, इसका अर्थ है किसी भी वस्तू का ऐसा मूल्य जिसमें वस्तू के मूल्य के साथ tax भी जुड़ा हुआ हो, इसे हम एक उदारण से समझ लेते हैं, हमारे पास एक customer आया और बोला, भाई साप मुझे एक printer और एक सलाई मशीन चाहिए, हमने का printer 14,000 रुपए का है और उस पर 18% GST है, सलाई मशीन 6,000 रुपए की है और उस पर 12% GST है, customer ने का भाई साप मैं tax वगेरा की calculation करना नहीं जानता, आप तो मुझे tax के साथ इसका दाम क्या है वो बताईए, यानि मुझे आपको एक printer और एक सलाई मशीन के लिए कितने रुपए देने होंगे ये बताओ, इस तरह की जो चर्चा है वो प्राया हमें वहां देखने को मिलती है जहां consumer माल खरीते हैं, जैसे हम किसी electronic store पर गए तो हम उससे TV का rate tax ही थी पूछेंगे और इसका कारण ये है कि दुकानदार TV पर कितना tax ले रहा है, इसे consumer को तो कोई लेना देना है नहीं, क्योंकि वो कोई व्यापार नहीं कर रहा है, जिसमें उसे सरकार से कोई tax की छूट लेना हो, वो तो TV को अपने personal यूज के लिए ले रहा है, जिसके लिए वो ये देखता है कि उसे tax के साथ, या यूँ कहें कि tax सहित कुल कितने सकते हैं, जिसमें अपने सभी items के भाव उन पर किस rate से tax लगता है, उस tax rate से कितना tax बनेगा, और tax जोडने के बाद वो item कितने का होता है, ये सब लिखा हो, तो आप आसानी से अपने consumers को tax सहित rate बता सकेंगे, अब कई बार ऐसा होता है कि हम इस तरह की rate list बना लेते हैं, उस इसके बाद भी एक दिक्कत आ जाती है, जैसे कि यहां हमने printer का rate बगेर tax के 14,000 रुपए रखा हुआ है, पर हम जो customer आया है, उसको printer 13,500 रुपए या 14,500 रुपए प्लस tax के भाव से विशना चाहते हैं, तो फिर क्या करेंगे? ऐसी इस्थिती में हम चार्ट में दिखाई पड़ रहे tax rate के आधार पर, calculator पर rate निकाल लेंगे, पर ऐसा भी हो सकता है कि हमने कोई rate list बनाई हुई नहीं है, और हमें ये भी ध्यान नहीं है कि किस item पर कितने प्रतिशत tax है, तो हम calculator से भी किसी item का tax rate नहीं निकाल पाएंगे इसका एक सरल समाधान है, जो कि हम आपको इस वीडियो के end में बताएंगे, अभी हमने इस rate list के आधार पर customer को tax hit printer 16,520 रुपए और सिलाई machine का rate 6,720 रुपए बता दिया है, rate सुनने के बाद customer ने कहा, वाई साप मैंने आपको पहले ही कहा था कि मैं tax के बारे में नहीं समझता हूँ, आप तो मुझे इस तरह से बिल दीजिए कि उसमें item का भाव 16,520 रुपए और 6,720 रुपए clearly लिखा हुआ दिखाई पड़े, अब इसके लिए tally ने एक solution दिया है, चलिए उसको समझ लेते हैं, अभी हम gateway of tally पर है, voucher के लिए V press करेंगे, अब sales voucher के लिए F8 press करेंगे, यह देखिए, sales voucher open हो गया है, अब F12 की press करेंगे, अब यहाँ पर tax details के अंतरगर दिखाई पड़ रहे, provide rate inclusive of tax for stock items, जो की अभी no है, उसे yes कर देंगे, और इस screen को accept कर लेंगे, यह देखिए, ऐसा करते ही voucher में, rate का एक नया option और आ गया है, जिसके नीचे inclusive of tax लिखा है, जिसका तात्पर है, हमने tax सहिट जो भाव customer को पताए हैं, वो हमको यहाँ पर type करना है, तो आएए एक cash sell का voucher बना लेते हैं, सबसे पहले तारीख type करें, party account name में cash select करेंगे, यहाँ mode या terms of payment में हम cash type करेंगे, यहाँ पर हम जिसे माल बेच रहे हैं, उसका नाम type करेंगे, और यहाँ पर पता type करेंगे, state में मधिप्रदेश select करेंगे, क्योंकि जब अलपुर मधिप्रदेश में आता है, यहाँ consumer select करेंगे, sales ledger के आगे sales account select करेंगे, name of item में हम printer ले रहे हैं, quantity 1 type कर देंगे, अब rate inclusive of tax में हम वो rate type करेंगे, जो अभी हमने अपने customer को tax सहीद बताए थे, अब enterprise करेंगे, यह देखिए, ऐसा करते ही rate में 14,000 अपने आप आ गया है, यह वो rate है जिस पर हमने GST calculate किया है, अब हम enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे, इसी तरह दूसरा item, sewing machine select कर लेंगे, quantity में 1 type करेंगे, यहाँ पर हमने customer को tax सहीद जो rate बताए थे, वो type कर देंगे, और यह देखिए, ऐसा करते ही rate में 6,000 अगया है, यह वो rate है जिस पर हमने GST calculate किया है, अब CGST और SGST के laser select कर लेंगे, CGST और SGST इसलिए क्योंकि यह हमारे ही प्रदेश का customer है, यदि यह हमारे प्रदेश के बाहर का customer होता, तो यहाँ पर हम IGST select करते हैं, अब हम इनको जोड़ कर देख लेते हैं, यह देखिए, हमने इन दोनों का tax हिज जो भाव बताया था, यह देखिए, जोड़ने के बाद वो ही amount यहाँ पर आ रहा है, जो हमारे बिल का total amount है, कहने का मतलब यह है कि customer के कहे अनुसार हमने उसे बिल दे दिया है, जिसमें यह सपश्ट है कि उसने किस item के लिए कितना रुपया दिया है, टेक्स का कोई भी confusion यहाँ पर नहीं है, अब हम इस बिल को save कर सकते हैं, पर हम यहाँ पर आपको कुछ और भी समझाना चाहते हैं, इसलिए वापस rate inclusive of tax पर चलते हैं और कुछ changes कर लेते हैं, यह देखिए, अब बिल के total amount में 98 पैसे आ रहे हैं, हमें इन्हें round off करना होगा, उसके लिए हम सबसे आखिर में round off का laser select करेंगे, round off के बारे में हम आपको अपनी वीडियो number 89 में detail में समझा चुके हैं, यह देखिए, बिल दो पैसे से round off हो गया है, अब हम इस बिल को save कर लेते हैं, और चलिए, बिल का print preview देख लेते हैं, यह देखिए, यहां भी दो rates दिखाई पड़ रहे हैं, जसमें पहला text के साथ है, और दूसरा अगे text के है, आप जो preview देख रहे हैं, उसमें अगर rate inclusive of text दिखाई ना पड़ रहा हो, तो आप वापस print screen पर जाकरके C key को press करें, अब यहां type करें inclusive, ऐसा करते ही, एक option, show rate inclusive of text दिखाई पड़ेगा, यह no होगा, तो इसे enter press करके yes कर दें, और इस screen को accept कर लें, ऐसा करने के बाद जब आप preview देखेंगे, तो उसमें दोनों rate दिखाई पड़ने लगेंगे, यहां हम आपको एक बात बता दें कि यदि आप rate inclusive of text में कोई rate नहीं डालना चाहते हैं, तो फिर सीधे पहले की तरह ही, यहां बगएर text वाले rate डाल कर भी बिल बना सकते हैं, ऐसा करने से जब आप बिल बना कर save कर लेंगे, उसके बाद page up की press करके वापस उस बिल पर आएंगे तो देखेंगे, rate inclusive of text में भी rate आ गया है, हम बिल का print preview देख लेते हैं, यह देखिए यहां भी rate inclusive of text दिखाई पड़ रहा है, अब वापस चलते हैं rate list वाली बात पर, माल लिजे हमारा कोई customer किसी item का text सहित rate जानना चाहता है, और हमारे पास text सहित कोई rate list नहीं है, और हमें यह ध्यान भी नहीं है कि किस item पर किस person से text लगता है, ऐसे में हम item पर लगने वाला text और text सहित rate कैसे calculate करें, तो आपको चंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, टैली ने इसका भी solution दिया है, चलिए हम पहले की तरह एक voucher बना लेते हैं, यहां हम item में printer select कर रहे हैं और quantity में one type कर रहे हैं, ध्यान रखें, यहां customer हम से कितनी भी quantity में माल ले रहा हो, यहां पर हम one ही type करेंगे, क्योंकि वास्तव में हम sales bill नहीं बना रहे हैं, हम तो सिर्फ एक item का भाव जानना चाह रहे हैं, rate inclusive of tax में हम कोई rate type नहीं कर रहे हैं, और बगेर tax के printer का भाव 14,000 रुपे type कर रहे हैं, इसी तरह हम सिलाई मशीन की quantity भी one ही लेंगे, और rate inclusive of tax को blank छोड़ कर, बगेर tax के भाव 6,000 रुपे type कर देंगे, उसके बाद यहां CGST और SGST के लेजर select करेंगे, अब इस voucher को save नहीं करते हुए, इसका print preview देख लेते हैं, उसके लिए control और P keys को press करेंगे, अब preview देखने के पहले हमें configuration करना होगा, उसके लिए C key को press करेंगे, अब यहां type करेंगे GST details, यह देखिए, ऐसा करते ही, show item wise GST details का option आ रहा है, जो कि अभी no है, इसे yes करने के लिए enter press करें, और control और A key से इस configuration को accept कर लें, अब preview देख लेते हैं, इसको हम zoom कर लेते हैं, यह देखिए, हम printer 14,000 रुपए और सिलाई मशीन 6,000 रुपए प्लस tax के साथ बेशना चाहते थे, और customer उसका tax सहित rate जानना चाहता था, हमें item पर क्या tax rate है, यह भी ध्यान नहीं था, अब हमारे सामने tax rate भी है, और tax सहित items कितने के हैं, यह भी दिखाई पड़ रहा है, बस एक बात का ध्यान रखे, हम इस voucher को save नहीं करेंगे, क्योंकि यह process हमने सिर्फ rate निकालने के लिए की है, अब हम वापस print screen पर जाकर C press करेंगे, और फिर show item wise GST details को enter press करके no कर देंगे, और अब escape की press करते हुए वापस blank voucher पर आ जाएंगे, तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं, nil rated supply के बारे में, आप सभी जानते ही होंगे कि निल का मतलब शुन्य होता है, और जैसा कि हमने आपको अपनी वीडियो नंबर 74 में बताया था, कि सरकार ने जिन वस्तुओं या सेवाओं को GST के अंतरगत रखा है, उनके लिए अलग-अलग tax lab बनाए हैं, जो कि वर्तमान में 0%, 5%, 12%, 18% और 28% हैं, इनमें से वो सभी goods और services जो 0% tax lab में आते हैं, यानि जिन पर 0% tax लगता है, उन्हें nil-rated goods और services कहा जाता है, अब चुकि nil-rated goods पर 0% tax लगता है, यानि कि tax का कोई amount ही नहीं होता है, तो इन पर हमें ITC यानि input tax credit भी नहीं मिलता है, निल-rated goods में अनाज, नमक, इत्यादिया आते हैं, अब बात करते हैं exempted supply की, exempted का मतलब होता है छूट प्राप्त, यानि ऐसे goods और services जिन पर GST का कोई भी slab applicable नहीं होता है, सरल शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि जिन goods और services पर GST नहीं लगता है, वो exempted की category में आते हैं, exempted goods में ताज़े दूद, ताज़े फल, ताजी सबजियां, दही, ब्रैड, इत्यादिया आते हैं, और exempted service में agriculture में लगने वाली harvesting, cultivation, इत्यादियादी service आती हैं, अब चूकि exempted goods और services पर GST नहीं लगता है, तो उन पर भी ITC मिलने का कोई सवाल ही नहीं उठता है, यहाँ पर एक महतुपुन बात ध्यान रखें कि जब कोई regular dealer, निल-rated या exempted supply देता है, तो उसके बिल पर tax invoice की जगर, बिल of supply लिखा होता है, यहाँ पर हो सकता है कि आप निल-rated goods और exempted goods में confuse हो रहे हों, क्योंकि दोनों पर ही tax नहीं लग रहा है, तो सरल शब्दों में हम आपको इसका अंतर समझा दें, निल-rated goods जो है, वो taxable की श्रेणी में आते हैं, यानि वो taxable है, पर उस पर tax 0% है, जबकि exempted goods वो goods हैं, जिन पर tax लगता ही नहीं है, यानि ये goods tax free है, निल-rated goods की supply पर tax का calculation होगा, और calculation होने के बाद tax शुन्याएगा, पर exempted goods जो होती हैं, उसमें tax का calculation ही नहीं होता है, अब यहाँ पर आप सोच रहे होंगे, कि जब निल-rated goods पर 0% tax लगता है, और exempted goods पर कोई tax ही नहीं लगता है, तो फिर इन दोनों को अलग-अलग category में रखने से क्या फायदा है, तो यहाँ पर हम आपको बता दें, कि निल-rated goods पर अभी भले ही 0% tax लगता है, पर वे हैं तो taxable की श्रेनी में, और यही कारण है कि सरकार जब चाहे, उन पर लगने वाला tax rate बढ़ा सकती है, इसमें revenue secretary केवल एक notice जारी करेगा, और इसका rate 0% से बढ़ा करके 5, 12 या 18% जो भी करना चाहे वो कर सकता है, पर exempted goods यानि कि जिन goods को GST से छूट प्राप्त है, उन पर सरकार tax लगाना चाहे, तो इसकी प्रक्रिया बहुत ही कठिन और लंबी होती है, अब हम बात करते हैं non-GST goods और service के बारे में, ऐसी goods या services जो कि GST scope के बिलकुल ही बाहर है, यानि कि जिनका GST से बिलकुल भी संबंध नहीं है और हो सकता है कि उन पर GST को छोड़ कर अंधिन tax लगते हूं, तो उन्हें non-GST goods और service किशेणी में रखा जाता है, सरल शब्दों में कह सकते हैं कि जो goods और services GST नियम के बाहर हैं, उन्हें non-GST goods और services कहते हैं, इसके उदारण है petrol, alcohol for human consumption और electricity, ये ऐसे goods और services हैं जिनने GST के बाहर रखा गया है, तो इस तरह से अभी आपने समझा कि nil-rated, exempted और non-GST supply क्या होते हैं, चलिए अब हम tally में इन तीनों प्रकार के goods की entry करना और उनकी GST report देखना समझ लेते हैं, सबसे पहले देखते हैं कि nil-rated goods की entry कैसे की जाती है, वैसे तो हमारी इस company में हमारा व्यापार electronics का है, पर हम आपको समझाने के लिए अनाज, जो की एक nil-rated item है, जिसके अंतरगरत, गेहूं, चावल, बाजरा आदी आते हैं, इन मेंसे हम wheat यानि गेहूं की एक purchase की entry करके आपको दिखा रहे हैं, हम दी एक अगस को अपने supplier सुधाकर traders से 100 kg wheat 30 रुपए प्रति किलोग्राम के भाव से उधार खरीदे, जिसका bill number 11 है, अभी हम gateway of tally पर हैं, वाउचर के लिए V प्रेस करेंगे, अब purchase वाउचर के लिए F9 प्रेस करेंगे, सबसे पहले date change करेंगे, यहाँ supplier invoice number डालेंगे, यहाँ supplier की invoice की date डालेंगे, party account name में party का नाम सेलेक करेंगे, यहाँ पर purchase account सेलेक करेंगे, हम name of item पर आ गए हैं, यहाँ हमें wheat सेलेक करना है, जो कि अभी बना हुआ नहीं है, इसलिए हम create पर जाकर enter प्रेस करेंगे, name में type करेंगे wheat, under में primary ही रहने देंगे, unit में हमें kilogram लेना है, यानि kg लेना है, जो कि बना हुआ नहीं है, इसे भी create कर लेंगे, GST applicable ही रहने देंगे, upset और alter GST details को yes करेंगे, ऐसा करते ही GST details की screen आएगी, कि यहां हमें इस item की GST details डालना है, उसके लिए पहले F12 की press करेंगे, अब इन तीनों options को yes कर लेंगे, यह देखिए ऐसा करते ही कुछ और options आ गए हैं, description में हम wheat type करेंगे, hsn oblique sse में wheat का hsn code 1001 type करेंगे, is non GST goods को no ही रहने देंगे, calculation type में on value ही रहने देंगे, अब taxability में तीन options दिखाई दे रहे हैं, चूँकि wheat एक nil rated goods है, इसलिए यहां हम nil rated select करेंगे, nil rated select करते ही हम stock item creation वाली screen पर आ गए हैं, यहां पर type of supply में हम goods select करेंगे, और इस screen को accept कर लेंगे, हम 100 kg wheat 30 रुपए के हिसाब से खरीद रहे हैं, आप CGST और SGST के लेजर select करेंगे, देखें यहां पर कोई tax calculate होकर नहीं आया, जबकि पिछली वीडियोस में हमने देखा था, कि जब हम CGST और SGST के लेजर select करते हैं, तो tax अपने आप calculate हो जाता था, यहां पर tax का कोई amount नहीं आने का कारण यह है, कि हमने stock item wheat nil rated category में बनाया है, और nil rated items पर 0% tax लगता है, अब हम इस voucher को accept कर लेंगे, चलिए अब हम इस nil rated purchase की report GSTR 2 में देख लेते हैं, सबसे पहले period change कर लेंगे, देखिए यहां हमें nil rated invoices दिखाई दे रहा है, पर इसके सब options दिखाई नहीं पड़ रहे हैं, उसके लिए हम alter plus F5 की इसको press करेंगे, ऐसा करते ही हमें nil rated invoices के अंदर 4 options दिखाई दे रहे हैं, composition, exempt, nil rated और non GST, चूँकि हमने nil rated goods की entry की है, इसलिए वो हमें nil rated में दिखाई देगा, हम इस पर जाकर enter press करेंगे, यह देखिए हमारे द्वारा की गई entry यहां पर दिखाई दे रही है, अब हम एक बार escape की press करेंगे, यह देखिए यहां nil rated में tax amount में कोई tax नहीं है, क्योंकि इस प्रकार की supply पर 0% tax लगता है, और यही कारण है कि यहां पर ITC भी available नहीं है, अब है हमने nil rated goods की purchase entry करना सिखा, आईए अब हम exempted goods की purchase भी देख लेते हैं, हमने एक अगस को सुधाकर ट्रेडर से 100 लीटर दूध 40 रुपए प्रती लीटर के भाव से उधार खरीदा, जिसका बिल नमबर है 15, यह हम name of item पर आगए हैं, यहां हमें milk सेलेक करना है, जो कि बना हुआ नहीं है, तो हम इसे बना लेते हैं, नेम में type करेंगे milk, अंडर में primary ही रहने देंगे, यूनिट में लीटर की unit create कर लेंगे, GST applicable ही रहने देंगे, अब set oblique alter GST details को yes करें, ऐसा करते ही GST details की screen आ जाएगी, यहां description में हम milk type करेंगे, hsn oblique sse में 0401 type करेंगे, is non GST goods को no रहने देंगे, calculation type में on value ही रहने देंगे, अब taxability में तीन options दिखाई दे रहे हैं, चुँकि milk exempted goods में से है, इसलिए यहां हम exempt select करेंगे, exempt select करते ही हम stock item creation वाली screen पर आ गए हैं, यहां type of supply में हम goods select करेंगे, और इस screen को accept कर लेंगे, हम 100 लीटर दूद 40 रुपए प्रती लीटर के भाव से खरीद रहे हैं, वैसे तो यहां हमें CGST और SGST के laser select करने की जरुवत है ही नहीं, क्योंकि यह item exempted है, पर आपको समझाने के लिए हम CGST और SGST के laser select कर रही हैं, यह देखें यहां कोई भी tax calculate होकर नहीं आया, क्योंकि जब हमने milk का stock item create किया था, तो taxability में exempt select किया था, और हम जानते हैं कि exempted goods पर कोई tax नहीं लगता है, और अब इस voucher को accept कर लेंगे, चलिए अब हम इस exempted purchase की report GSTR 2 में देख लेते हैं, यह देखिए, यहां हमें nil rated invoices दिखाई दे रहा है, हम alter और F5 keys को press करेंगे, ऐसा करते ही हमें nil rated invoices के चारों options दिखाई दे रहे हैं, इनने से हम exempt पर जाकर enter press करेंगे, यह देखिए हमारे द्वारा की गई entry यहां पर दिखाई दे रही है, अब हम एक बार escape की press करेंगे, अब आप देख सकते हैं यहां exempt में tax amount blank है, और इसी लिए ITC भी available नहीं है, चलिए अब देखते हैं कि non GST goods को कैसे purchase करते हैं, हमने एक अगस्त को आशा पेट्रोल पंप के cash memo नमबर 2153 से ओफिस की गाड़ी के लिए 5 लीटर पेट्रोल, 100 रुपए प्रती लीटर के भाव से 500 रुपए नगत देखर खरीदा, ध्यान रखे इस पेट्रोल का हम कोई व्यापार नहीं कर रहे हैं, इसका उप्योग तो हम अपनी गाड़ी में करनी वाले हैं, यानि ये हमारे लिए expense है और इसकी entry हम इस तरह payment voucher में कर सकते हैं, चूंकि यहां हम आपको non-GST goods का प्रभाव GST report में दिखाना चाहते हैं, इसलिए इसकी entry purchase voucher के accounting invoice mode में कर रहे हैं, यहां हमने item invoice mode में ये entry इसलिए नहीं की है, क्योंकि हम इसका व्यापार नहीं कर रहे हैं, ये तो हमारे खुद के उप्योग के लिए है, यहां पर हम supplier का invoice number और यहां supplier की invoice date टाइप करेंगे, party name में cash select करेंगे, party detail में आशा petrol pump टाइप करेंगे, registration type में unknown select कर लेंगे, particular में हमें petrol expense का laser select करना है, जो की बना हुआ नहीं है, तो पहले हम उसे बना लेते हैं, name में type करेंगे petrol expense, under में हम indirect expense select करेंगे, type of laser में not applicable ही रहने देंगे, GST applicable ही रहने देंगे, set और alter GST details को yes करेंगे, यहां laser के लिए description type करें, HSN oblique SAC में petrol का HSN code 2713 type करें, अब चूंकि यह non-GST goods है, इसलिए इस non-GST goods को yes करेंगे, और इस screen को save कर लेंगे, ऐसा करते ही हम laser creation वाली screen पर आ गए हैं, यहां type of supply में goods select करेंगे, और फिर इससे save कर लेंगे, यहां पर हम 500 type कर रहे हैं, ध्यान दें, इसके बाद यहां पर, हम GST का कोई laser select नहीं कर रहे हैं, क्योंकि non-GST goods में GST का सवाली नहीं है, नीचे narration type करेंगे, और अब इस voucher को accept कर लेंगे, चलिए अब हम इस non-GST goods की report GSTR2 में देख लेते हैं, यह देखे, यहां हमें nil rated invoices दिखाई दे रहा है, इसके सब options देखने के लिए alter और F5 कीज को प्रेस करेंगे, अब हम non-GST पर जाकर enter प्रेस करेंगे, यह देखे, हमारे दोरा की गई entry दिखाई पड़ रही है, अब हम escape की प्रेस करते हुए वापस voucher पर आ गए हैं, आईए अब हम एक sales voucher बना कर उसकी GST report देख लेते हैं, उसके लिए पहले हमें voucher को item invoice mode में करना होगा, दो अगस को हम अपने customer सोहन लाल जी को 30 लीटर दूद 60 रुपए प्रती लीटर के भाव से नगत बेच रहे हैं, ध्यान रखे, यह हमारे प्रदेश के ही हैं और consumer हैं, name of item में milk select करेंगे, quantity 30, rate में type करेंगे 60, वैसे तो यहां हमें CGST और SGST के ledger select करने की जरूरत ही नहीं हैं, क्योंकि यह item exempted है, पर आपको समझाने के लिए हम CGST और SGST के ledger select कर रहे हैं, यह देखिए, यहां पर कोई भी tax amount नहीं आया है, क्योंकि यह exempted supply है, और अब हम इस voucher को accept कर लेते हैं, चलिए अब इस sales की report GSTR 1 में देख लेते हैं, यह देखिए, यहां पर nil rated invoices दिखाई दे रहा है, हम इस पर जाकर enterpress करेंगे, यहां पर हम आपको याद दिला दें कि हमने nil rated, exempted और non GST supply की purchase report, GSTR 2 में अलग-अलग जाकर के देखी थी, जबकि इन तीनों की sales report GSTR 1 में एक ही इस्थान पर दिखाई दे जाती है, यहां particular में आप अलग-अलग addings देख रहे हैं, इसमें से आपने जिस तरह की supply की है उस पर जाएं, हमने intra state supply की है और वो भी एक consumer को, और जैसा कि आप जानते हैं कि consumer की report भी unregistered person में दिखाई पड़ती है, तो हम down arrow key से intra state supply to unregistered person पर जाएंगे, और पर right arrow key से exempted पर जाएंगे और enterprise करेंगे, यह देखिए अभी हमने जो exempted goods के entry की थी, वो यहाँ पर दिखाई ते रही है, जब कोई व्यापारी goods या service का व्यापार करता है, तो उसे सरकार को GST के रूप में tax देना होता है, और इसके लिए व्यापारी को अपने व्यापार के अनुसार GST registration करवाना होता है, GST registration के लिए turnover के हिसाब से दो प्रकार की schemes है, composition scheme और regular scheme, यदि व्यापार छोटा है, तो व्यापारी को composition scheme में registration करवाना होता है, और यदि व्यापार बड़ा होता है, तो व्यापारी को regular scheme में registration करवाना होता है। आप अपने business की जरूरत के हिसाब से इन में से किसी में भी अपना registration करवा सकते हैं। जो व्यापारी composition scheme में registration करवाता है उसे composition dealer कहते हैं। और जो व्यापारी regular scheme में registration करवाता है उसे regular dealer कहते हैं। अब चुकि हम एक regular dealer हैं और यहां एक composition dealer से माल खरीदने जा रहे हैं, तो हम एक composition dealer से माल खरीदने के पहले किन बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है, ये देख लेते हैं। पहली बात, composition dealer केवल अपने राज्य में ही माल बेच सकता है, हाँ वो अपने राज्य से और किसी दूसरे राज्य से माल खरीद ज़रूर सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि हम जो कि एक regular dealer हैं, केवल अपने ही प्रदेश के composite dealer से माल पर्चिस कर सकते हैं। दूसरी बात, composition dealer जो भी sell करता है, उस sell पर वो ग्राहक से GST वसूल नहीं कर सकता। यानि वो बिल में GST लगा कर goods और service नहीं बेच सकता। उसे तो अपने व्यापार के अनुसार 1, 5 या 6 प्रतिशत GST अपने पास से भुक्तान करना पड़ता है। इसका मतलब यह है कि जब हम किसी composition dealer से माल purchase करेंगे, तो वो हमसे कोई GST चार्ज नहीं करेगा। ध्यान रखें, composition dealer GST वसूल नहीं कर सकता है, और इस कारण से वो आपको जो बिल देगा, उस पर tax invoice की जगह bill of supply लिखा होगा। सबसे महत्वन बात, यह ध्यान रखें कि जब हम किसी composition dealer से माल खरीदते हैं, तो वो हमसे कोई GST चार्ज नहीं करता, पर जब हम उससे खरीदा हुआ माल बेचते हैं, तो हमें उस माल पर GST चार्ज करना होगा। इसका कारण यह है कि चाहे हमने किसी खरीद पर tax दिया हो या ना दिया हो, एक regular dealer की हैसियत से जब भी हम माल बेचेंगे, तो GST लगा कर के ही बेचना होता है। यहां हम आपको एक बिल दिखा रहे हैं, जिसमें हम थे 31 अगस को एक composition dealer भारत enterprises से 13,500 रुपे प्रति प्रिंटर के भाव से दो प्रिंटर उधार खरीदे, जिसका बिल नंबर है 12। अब चुके भारत enterprises एक composition dealer है, इसलिए बिल में यहां उपर tax invoice की जगह bill of supply लिखा हुआ आ रहा है और नीचे GST भी नहीं लगा है। चलिए अब इस purchase के entry हम टैली में कर लेते हैं। अभी हम gateway of tally पर हैं, voucher के लिए V press करेंगे, अब purchase voucher के लिए F9 प्रेस करेंगे, सबसे पहले date change करेंगे, यहां supplier invoice number डालेंगे, यहां supplier के invoice की date डालेंगे, party account दें में भारत enterprises का नाम सेलेक करेंगे, जो की बना हुआ नहीं है, तो पहले इसे create कर लेंगे। अंडर में sundry creditors group सेलेक करेंगे, state में हम मध्यप्रदेश सेलेक करेंगे, यहां एक बात का ध्यान रखें कि हम सिर्फ अपने प्रदेश के composition दीलर से ही माणगे। माल खरीद सकते हैं, और जैसा कि आप देख रहे हैं, हम मध्यप्रदेश के दीलर हैं, और जिससे हम माल खरीद रहे हैं, वो भी हमारे प्रदेश का ही दीलर है। रजिस्ट्रेशन टाइप में हम composition सेलेक करेंगे, यहां उसका GST नंबर टाइप करेंगे, अब इस स्क्रीन को सेव कर लेंगे। यहां purchase account सेलेक करेंगे, name of item में printer सेलेक करेंगे, quantity में दो टाइप करेंगे और rate में टाइप करेंगे 3500, enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे, अब चुकि हमने composition dealer से माल purchase किया है, और composition dealer GST चार्ज नहीं कर सकता है, इसलिए यहां हमें GST के लेजर्स भी सिलेक नहीं करना होते हैं, पर आपको समझाने के लिए हम CGST और SGST के लेजर्स सिलेक कर रहे हैं। यह देखिए यहां कोई tax calculate होकर नहीं आया, जबकि अभी तक हम regular dealer से माल खरीद रहे थे और उसमें tax अपने आप calculate हो जाता था। इसका करण यह है कि हमने जब party name में supplier भारत enterprises सिलेक किया, तो Tally ने अपने आप समझ लिया कि यह composition dealer है और इस पर कोई tax calculation नहीं होगा। आईए अब हम tax analysis देख लेते हैं, यह देखिए यहां पर भी कोई tax show नहीं हो रहा है। अब हम escape की प्रेस करके वापस voucher पर आ गए हैं। अब enterprise करते हुए इसे save कर लेंगे। चलिए अब हम composition dealer से की गई इस purchase की GST report GSTR2 में देख लेते हैं। सबसे पहले period change कर लेंगे। यह देखिए यहां हमें nil rated invoices दिखाई दे रहा है। पर उसके सब options दिखाई नहीं दे रहे हैं। उसके लिए हम alter के साथ F5 की press करेंगे। ऐसा करते ही हमें nil rated invoices के अंदर चार options दिखाई दे रहे हैं। composition, exempt, nil rated और non GST। चूंकि हमने composition dealer से purchase की है इसलिए उसकी GST report हमें composition में दिखाई देगी। हम इस पर जाकर enter press करेंगे। यह देखे हमारे द्वारा की गई entry यहां पर दिखाई दे रही है। अब हम एक बार escape की press करेंगे। composition के tax amount में कोई tax नहीं है और चूंकि हमने कोई tax नहीं दिया है तो इस पर हमें ITC भी नहीं मिलेगी। teleprime में जब हम transaction record करते हैं तो कभी-कभी GST automatically calculate नहीं होता है। इस वीडियो में हम आपको यहीं बताएंगे कि इसके पीछे कौन-कौन से कारण हो सकते हैं और उनके solution क्या है। आज की topic को समझने के लिए हमने GST is not calculated के नाम से पहले से ही एक company स्टेट में मध्यप्रदेश सिलेक करके बना ली है। इसमें हमने GST भी enable कर लिया है, साथ ही जरूरत के सभी ledgers और stock items भी बना लिये हैं। हमें आपको इस topic को समझाने में कम समय लगे। इसलिए हमने पहले से ही इस company में कुछ transactions भी record करके रख लिये हैं। तो आएए पहले हम उन transactions को देखने के लिए day book ओपन कर लेते हैं। डे book के बारे में हम आपको वीडियो नमबर 35 में पहले ही बता चुके हैं। अब हम एक एक करके इन transactions को ओपन करेंगे और उन कारणों को समझेंगे जिसके कारण invoice में GST calculate नहीं हो पाता है। तो चलिए पहला transaction उपन करते हैं। यह देखे यहां हमने GST के lagers नहीं लगाए हुए हैं। तो पहले हम उन्हें select कर लेते हैं। यहां पर हम आपको बता दें कि रमन traders हमारे ही प्रदेश की पार्टी है। इसलिए यहां हम CGST और SGST लगाएंगे। यह देखे टेक्स calculate नहीं हो रहा है। जब टेक्स calculate नहीं हो रहा हो तो ऐसे में हम GST tax analysis की साहता से इसका कारण लून सकते हैं। tax analysis के लिए हम alter और A keys को press करेंगे। अब यहां पर देखिए, alter और A press करने पर tax analysis की screen नहीं आ रही है। पर उसकी जगह पर information आ रही है। इसका मतलब यह है कि हमने masters यानी leisure, stock items या अन्य किसी जगह पर जहां हम GST rate set करते हैं। वहां कहीं भी GST rate set नहीं किया है। और यही कारण है कि tax analysis support नहीं कर रहा है। इसे चेक करने के लिए हम purchase account पर चलते हैं। अब यहां control और enter press करके laser alteration screen पर आ गए है। यह देखिए, यहां पर हमने is GST applicable में applicable की जगह पर not applicable कर रखा है। तो GST कैसे calculate होगा। ध्यान रखें, यदि आप ऐसे products में deal कर रहे हैं जिन पर GST लगता है। तो उससे संबंधित sales या purchase के laser, stock item या अन्य किसी भी जगह जहां भी GST set करने के options आते हूं, वहां पर is GST applicable के सामने applicable ही रखें। अब हम इसको ठीक करके save कर लेते हैं। यहां पर हम आपको याद इला दें कि हमने अपनी वीडियो नंबर 87 में जो की tax rate hierarchy पर बनी है। उसमें detail में बताया है कि GST rate कहां कहां पर set किया जा सकता है। और यदि आपने एक से ज्यादा जगह पर tax rate set कर दिये हैं, तो vouchers बनाते समय टैली कौन से level पर लगाए गए tax rate के आधार पर tax calculate करता है। चले आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि हमने इस GST applicable के सामने applicable कर दिया है, तो अब उसका voucher पर क्या प्रभाव पड़ रहा है। यह देखिए यहाँ पर CGST तो calculate हो गया है, पर SGST अभी भी calculate नहीं हुआ है। चले हम फिर से alter और A keys को press करके tax analysis देख लेते हैं। यह देखिए अब यहाँ पर GST tax analysis की window आ रही है। इसका detailed tax analysis देखने के लिए हम alter और F5 keys को press करेंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, tax analysis बता रहा है कि यह purchase taxable है। यानि intra state purchase है और उस हिसाब से इस voucher में CGST और SGST लगना चाहिए। साथ ही उनका amount भी कितना होना चाहिए यह भी लिखा हुआ आ रहा है। अब सवाल यह है कि हमारे voucher में CGST तो calculate हो गया है पर SGST नहीं हुआ है। मतलब हमने SGST का laser बनाने में कहीं गड़बर की है। हम backspace key से SGST पर चलते हैं। अब control और enter keys को press करेंगे। यहाँ हम उपर से check कर लेते हैं कि सब सही है या नहीं। यह देखें name सही है। under में हमने duties and taxes select किया है यह भी सही है। type of duty और tax में GST लिया है यह भी सही है। पर यहाँ tax type में हमने integrated tax select किया हुआ है जो की गलत है। हमेशा ध्यान रखें CGST के लिए central tax, SGST के लिए state tax और IGST के लिए integrated tax select करते हैं। तो चलिए हम इसको ठीक कर लेते हैं। यह देखिए इसको ठीक करते ही SGST भी calculate हो गया है। चलिए अब दूसरा transaction उपन करके देखते हैं। इसमें भी GST के लेजर्स नहीं लगे हैं। तो हम उनको select कर लेंगे। अब चूंकि रमन ट्रेडर्स हमारे ही प्रदेश की पार्टी है इसलिए यहाँ हम CGST और SGST लगाएंगे। यह देखिए यहाँ पर भी tax calculate नहीं हो रहा है। चलिए इसका tax analysis देख लेते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि क्या problem है। यह देखिए यहाँ पर non-GST supply लिखा हुआ है। इसका मतलब यह है कि यह जो stock item है वो non-GST goods है इसलिए tax calculate नहीं हो रहा है। non-GST goods क्या होती है वो हम आपको अपनी वीडियो नंबर 93 में बता चुके हैं। अब सवाल यह है कि हमने जो stock item बनाया है वो तो GST goods है। यानि उस पर तो GST लगता है फिर यहाँ पर non-GST supply लिखा हुआ क्यों आ रहा है। इसके लिए हमें stock item पर जाकर देखना होगा। तो हम backspace की से stock item पर आ गए हैं। अब यहाँ control और enterprise करेंगे। यहाँ पर set oblique alter GST details को yes करेंगे। यह देखिए यहाँ पर हमने गलती से is non-GST goods को yes करके रखा हुआ है। ध्यान रखें ऐसे stock items जो non-GST goods में आते हैं केवल वहीं पर हम इस option को yes करते हैं। अब चुँकि LG TV एक GST goods है इसलिए हमें is non-GST goods के आगे no करना होगा। अब हम इस item की पूरी text details टाइप कर देंगे। और enter press करके इसे accept कर लेंगे। यह देखिए जब हम इसे accept करने जा रहे हैं तो revise applicability की छोटी सी window आ रही है। वह इसलिए आ रही है क्योंकि Tally यह समझ रहा है कि पहले यह item non-GST goods था और अब हम इसे GST goods कर रहे हैं। पर actually ऐसा नहीं है। यह तो शुरू से ही GST goods है। हमने गलती से इसे non-GST goods में ले लिया था। इसलिए हम साल की शुरुआत की तारिक डाल कर इसे accept कर लेंगे। यह देखिए अब tax calculate हो गया है। अब हम देख लेते हैं तीसरी entry इसे open कर लेते हैं। इसमें भी GST के लेजर्स नहीं लगे हैं तो हम उन्हें सेलेक करेंगे। अब चूंकि रमन ट्रेडर्स हमारे ही प्रदेश की पार्टी है इसलिए यहां हम CGST और SGST लगाएंगे। देखिए इसमें भी tax calculate नहीं हो रहा है। चलिए अब हम इसका tax analysis देख लेते हैं। यह आप देख सकते हैं यहां पर tax analysis में लिखा है tax rate oblique tax type not specified। इसका मतलब यह है कि हमने GST सेट करने के जितने भी levels हैं जैसे company, ledgers, stock items इत्यादी में GST तो applicable करके रखा है। पर उनमें से किसी में भी set और alter GST details को yes करके tax rate set नहीं किया है। चुकि इस company में हमने सिर्फ stock items पर ही GST rate set किये हैं, इसलिए stock item पर जाकर control और enter प्रेस करेंगे। set oblique alter GST details option को yes करेंगे। यह देखें यहाँ पर हमने गलती से GST details blank छोड़ दी थी। चलिए इसको हम complete कर देते हैं। taxability में हमें unknown के नीचे तीन options exempt, nil rated और taxable दिखाई पड़ रहे हैं। इनके बारे में हम आपको अपनी वीडियो नंबर 93 में बता चुके हैं। चुकि हम इस stock item पर GST calculate करना चाहते हैं यानि वो taxable है। तो यहां हम इन में से taxable select करेंगे और अब यहां पर tax rate डाल देंगे। यह देखिए tax calculate हो गया है। चलिए अब चौथी entry देख लेते हैं। Asha Traders Mumbai का supplier है यानि यह हमारे प्रदेश के बाहर का supplier है। इसलिए यहां पर हम IGST select कर रहे हैं। यह देखिए tax calculate नहीं हो रहा है। तो हम देखते हैं इसका tax analysis। Tax analysis के हिसाब से तो यह purchase taxable है यानि की state के अंदर की खरीद है। और उस हिसाब से यहां पर CGST और SGST लगना चाहिए थे। जबकि हम जानते हैं कि supplier प्रदेश के बाहर का है और उस हिसाब से यहां पर IGST ही लगेगा। इसका मतलब यह है कि हमने party laser बनाते समय पार्टी का state गलत सिलेक करके रखा है। चलिए इसको check कर लेते हैं। यह देखिए मुंबई माहराश्र state में आता है और हमने माहराश्र की जगह पर state MP ही रहने दिया है। ऐसी गलती प्राया हो जाती है क्योंकि जब हम किसी party का laser बनाते हैं तो यहां पर by default हमारे प्रदेश का state ही selected रहता है। जिसको बदल कर हमको party के हिसाब से करना होता है पर कभी-कभी हम यह भूल जाते हैं। आए अब हम इसे ठीक कर लेते हैं। अब यह देखिए ठीक करने के बाद भी अभी भी IGST calculate नहीं हुआ है। हम वापस party account name पर चलते हैं। अब enterprise करते हुए हम आगे बढ़ रहे हैं। यह देखिए पार्टी डिटेल्ज में अभी भी हमारे प्रदेश का ही नाम आ रहा है। जबकि हमने पार्टी के लेजर में state change कर दिया है। यानि हमारे correction का effect अभी यहां पर नहीं आया है। तो अब यहां पर हम state में मध्यप्रदेश की जगह महराश्र कर देंगे। यह देखिए अब tax calculate हो गया है। चलिए अब हम पाचवे entry जो की cells की है उसे देख लेते हैं। इसे अच्छे से समझने के लिए पहले हम F12 की प्रेस करके provide buyer details को no कर देते हैं। हमने अपने customer Vikram Traders को जो माल बेचा है उस पर IGST लगा देते हैं। पर यह देखिए IGST calculate नहीं हो रहा है। तो चलिए इसका tax analysis देखते हैं और समझते हैं क्या problem है। आप यहां पर देख सकते हैं tax analysis में तो sales taxable लिखा हुआ आ रहा है। और CGST और SGST लगना चाहिए ऐसा दिखाई पड़ रहा है। इसका मतलब यह है कि यह प्रदेश के अंदर की cell है जिस पर CGST और SGST लगना चाहिए था पर हम लगा रहे हैं IGST। इसी तरह कई बार ऐसा भी होता है कि कस्टमर हमारे प्रदेश के बाहर का हो यानि इंटर स्टेट हो और हम CGST और SGST लगा रहे हूं जबकि हमें वहां पर IGST लगना चाहिए था। ऐसी स्थिती में इस तरह का Tax Analysis दिखाई पड़ता है। ऐसी गलतियां प्राया तब होती है जब हम जल्दी में होते हैं और हमें यह ध्यानी नहीं रहता है कि कस्टमर हमारी स्टेट का है या हमारी स्टेट के बाहर का है। इस प्रकार की गलती से बचने के लिए ज़रूरी है कि हम F12 की प्रेस करके प्रोवाइड बायर डिटेल्स को हमेशा यस रखें। अब हम वापस पार्टी अकाउंट नेम पर आ गए हैं, एंटर प्रेस करके आगे बढ़ रहे हैं। देखें यहाँ पर पार्टी की डिटेल्स आ रही हैं, जिसमें हमको यह मालूम पढ़ रहा है कि यह पार्टी मधिप्रदेश यानि हमारे ही प्रदेश की है। याद रखें, जब भी आप बिल बनाएं, एक बार पार्टी डिटेल्स चेक कर लें। इससे आपको पता चल जाएगा कि पार्टी आपकी स्टेट की है या आपके स्टेट के बाहर की है और आप सही टेक्स लगा सकेंगे। अब हम जो चटी एंट्री देख रहे हैं वो पर्चिस की है। इसमें हमने माना ट्रेडर्स जो की हमारे प्रदेश के ही रेगुलर डीलर हैं, उनसे कैश में माल खरीदा है। इस पर CGST और SGST लगाएंगे। पर यह देखें टेक्स केलकुलेट नहीं हो रहा है। अब टेक्स अनलिसिस में हम इसका कारण देख लेते हैं। यहाँ पर यह लिखा है कि यह खरीद अन्रजिस्टर डीलर से की गई है। बस यही कारण है कि GST केलकुलेट नहीं हो रहा है। जबकि हमको यह बात पता है कि हमने यह खरीद रेगुलर डीलर से की है और उसने हमसे GST भी चार्ज किया है। मतलब हमने पार्टी की डिटेल्स में कुछ गलत सिलेक कर लिया है। चलिए एक बार चेक कर लेते हैं। उसके लिए पार्टी अकाउंट नैम पर चलते हैं। हमने माल नकद में खरीदा है। यह तो सही है। एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ते हैं। पार्टी डिटेल्स में हमने नाम पता स्टेट तो सही लिया है। पर यह यहां GST Registration Type में गलती कर दी है। यहां पर हमने Regular की जगह पर Unregistered Select कर लिया है। तो चलो इसको ठीक कर लेते हैं। यहां पर पार्टी का GST Number टाइप कर देंगे। यह देखिए अब Tax Calculate हो गया है। आगे समझने के लिए हम मान लेते हैं कि हमारे Electronic Website के साथ ही हमने 31 मई से Courier Service का काम भी शुरू कर दिया है। जिसमें हम दूसरों से Courier Service लेते हैं यानि खरीदते हैं और फिर अपने ग्रहकों को Courier Service देते हैं यानि Sell करते हैं। Services कैसे खरीदी और बेची जाती हैं यह हम आपको Video Number 86 में बता चुके हैं। यहां हम Courier Service पर्चेस करने के लिए Add Voucher से Purchase Voucher उपन कर लेते हैं। अब जैसा कि आप जानते हैं Services में Item की तरह Quantity नहीं होती। तो हम इस Voucher को Item Invoice Mode से Accounting Invoice Mode में कर लेते हैं। यहां Date Change कर लेंगे। Party Account Name में हमें उस Courier Service Supplier का Leisure Select करना है जिससे हम यह Courier Service खरीद रहे हैं। समझने के लिए मान लेते हैं कि यह Service हमने अपने Supplier Raman Trader से ली है। Particular में हम जो Service खरीद रहे हैं उसका Leisure Select करना होगा जो की बना हुआ नहीं है। तो हम Courier Service के नाम से एक Leisure बना लेते हैं। Under में हम Indirect Expenses Select करेंगे क्योंकि एक तरह का खर्च है। Set और Alter GST Details option को Yes कर देंगे। यहां उसकी GST Details देंगे। Nature of Transaction में इस बात का विशेश ध्यान रखें कि हमें Not Applicable Select करना है। इसकी जगह पर अगर आप List में से कुछ और Select करेंगे तो हो सकता है किसी किसी बिल में GST calculate करने में दिक्कत आए। यहां पर Courier Service का Amount डाल देंगे। इसके बाद CGST और SGST के लेजर सेलेक करेंगे। यह हमने Courier Service खरीदने की Entry कर ली है। आए अब हम इस Courier Service को बेचने की Entry करके देख लेते हैं। पटिकुलर में हम Courier Service का लेजर सेलेक कर रहे हैं। यहां पर Amount टाइप कर रहे हैं। पर यह देखें, CGST और SGST के लेजर सेलेक करने पर Tax Calculate नहीं हो रहा है। तो चलिए, Tax Analysis देख लेते हैं। यह यहां पर Message आ रहा है, This Voucher has no Tax Implication, Oblique Tax Analysis is not supported। इसका मतलब यह है कि हमने लेजर या Accounting Group में GST Rate Set नहीं किया है। और यही वज़ा है कि Tax Analysis सपोर्ट नहीं कर रहा है। अब यहां पर हमको यह समझ नहीं आ रहा है कि जब हमने कुरियर सर्विस का यह लेजर पर्चिस के समय लिया था, तब तो Tax Calculate हो गया था। पर Cells में Tax Calculate नहीं हो रहा है। इसका क्या कारण है। तो हम कुरियर सर्विस के लेजर पर जाकर Control और Enter प्रेस कर रहे हैं। यह देखिए यह लेजर हमने Indirect Expenses Group के अंदर बनाया है। जब कि जब हम कुछ बेचते हैं तो वहां पर हमारी Income होती है। यानि यह लेजर Indirect Income Group में होना चाहिए था। अमाली जी यहाँ पर हम इसका Group Change करते हैं तो यही दिकत जो अभी Service Sell करने में आ रही है वो Service Purchase करने में आएगी। तो अब इसका Solution क्या है। इसका Solution यह है कि हम इस लेजर को सिर्फ Purchase के लिए उप्योग करें और इसकी अलग पहचान के लिए हम इसके नाम के बाद Purchase Type कर रहे हैं। अब यहाँ Cells के लिए हम एक नया लेजर बना लेते हैं। ध्यान रखें कि यह Cells वाला लेजर हम Indirect Income Group के अंतरगत बना रहे हैं। अब यह देखिए यहाँ पर CGST और SGST दोनों कैलकुलेट हो गए हैं। सार यह है कि किसी एक ही तरह की सर्विस खरीदने और बेचने के लिए अलग-अलग लेजर बनाएं और पहचान के लिए उन लेजर के पीछे पर्चिस और सेल्स लिख दें। चलिए अब एक और गलती के बारे में समझ लेते हैं जो अक्सर लोग करते हैं। कई बार हम F12 की प्रेस करके जाने अन जाने में Modified Tax Rate Details of GST Option को Yes कर देते हैं। अब इससे क्या समस्या खड़ी होती है वो समझ लेते हैं। यहां पर Party Name में हम Vikram Traders जो की हमारी ही State का Customer है उसको सिलेक कर रहे हैं। अब जब हम Cells Voucher में Cells का Lager और यदि Purchase Voucher में Purchase के Entry कर रहे हूं तो उस समय Purchase का Lager सिलेक करके आगे बढ़ते हैं। तो यह इस तरह की एक छोटी स्क्रीन आती है। अब यहां पर हम Space Bar प्रेस करेंगे तो एक List Nature of Transactions की आती है। अकसर लोग इसमें से अपनी समझ से कुछ भी सिलेक कर लेते हैं। जैसे यहां हमने Interstate Cells Taxable सिलेक कर लिया है और आगे बढ़ गए हैं। यहां पर हमने LG TV ले लिया। अब चूंकि Customer हमारी ही स्टेट का है इसलिए यहां पर हम CGST और SGST लगा रहे हैं। अब यह देखिए Tax Calculate नहीं हो रहा है। कारण समझने के लिए हम Tax Analysis देख लेते हैं। यह देखिए यहां पर लिखा है Mismatch in the Nature of Transaction and Place of Supply। इसका मतलब यह है कि हमने Nature of Transaction सिलेक करने में गलती की है। अब सवाल यह है कि हमें मालुम है कि यह हमारी ही स्टेट का कस्टमर है फिर भी GST कैलकुलेट नहीं हो रहा है तो क्यूं। हम वापस Party Account नेम पर चलते हैं और फिर Enterprise करते हुए आगे बढ़ते हैं। यह देखिए पार्टी तो हमारी ही स्टेट की है। पर यहां हमने Nature of Transiction में Interstate Cells Taxable सिलेक किया है जो कि गलत है। यहां इस लिस्ट में से वो नाम सिलेक करना चाहिए जिस तरह की सैल हम कर रहे हैं। जैसे यहां हम अपनी ही स्टेट में सैल कर रहे हैं तो हमें Cells Taxable सिलेक करना होगा। यह देखिए ऐसा करते ही Tax Calculate हो गया है। यहां पर हम आपसे दो बात कहना चाहेंगे। पहली तो यह कि यदि जरूरी ना हो तो Modify Tax Rate Details of GST Option को No ही रखें। दूसरी यदि Modify Tax Rate Details of GST Option को Enable रखते हैं तो किसी भी confusion से बचने का सीधा तरीका है कि यहां पर Not Applicable सिलेक करें। ऐसा करने से आपको किसी भी तरह का Bill बनाने में कोई Problem नहीं आएगी। तो दूस्तों यह कुछ Common Mistakes हैं जिनके कारण Invoice में GST Calculate नहीं होता है। टेली प्राइम में जब हम Purchase और Cells के Entries करते हैं तो इन Entries के आधार पर GST R1, GST R2 और GST R3 भी इत्यादी GST Reports अपने आप तयार होती हैं। इनमें से कुछ Reports को हम Return के रूप में अनिवारे रूप से Monthly या Quarterly GST Portal पर Upload करते हैं। और कुछ Reports GST Portal पर पहले से Upload Report से Cross Check करने के काम आती हैं। तो चलिए शिरू करते हैं आज का अध्याय। GST Reports को हम दो तरीकों से देख सकते हैं। यदि आप Tally में कहीं कोई काम कर रहे हैं और उसे बंद किये बगएर GST Reports देखना चाहते हैं। तो Go To के लिए Alt के साथ G Press करें। अब Search पार में टाइप करें GST। ऐसा करते ही GST Reports के अंतरगत आने वाली सभी तरह की Reports के नाम दिखाई दे रहे हैं। और यदि आप Gateway of Tally पर हैं और GST Reports देखना चाहते हैं तो उसके लिए Display More Reports पर जाना होगा। उसके लिए D प्रेस करेंगे। अब GST Reports के लिए O प्रेस करेंगे। यह देखे हमारे सामने GST Reports दिखाई दे रही हैं। इसमें सबसे उपर हमें तीन options GSTR 1, GSTR 2 और GSTR 3 भी दिखाई दे रहे हैं। हम एके करके इन तीनों के बारे में बताएंगे। सबसे पहले है GSTR 1, हम व्यापार में जितनी भी आउटवर्ट सप्लाईज जैसे Cells Taxable, Nil Rated, Exempted, Cells Return और Export इत्यादी करते हैं। यह उनके आधार पर तयार होने वाली Tax Summary है। इसे व्यापारी को अपनी Turnover के हिसाब से GST Portal पर Monthly या Quarterly Return के रूप में सब्मिट करना होता है। यदि Turnover पाँच करोड रुपे से कम है तो Quarterly और यदि Turnover पाँच करोड रुपे से अधिक है तो इसे Monthly सब्मिट करना होता है। हम GSTR 1 पर ही हैं इसलिए Enterprise करेंगे। ये देखिए GSTR 1 रिपोर्ट ओपन हो गई है। इसमें सबसे उपर हमें अपनी Company का GST Number दिखाई देता है। इसके बाद यहां Right Side में Period दिखाई दे रहा है। हम अपनी जरूरत के अनुसार F2 की Press करके Period चेंज कर सकते हैं। GSTR 1 को समझने के लिए हम इस वर्ष के प्रारंभ से लेकर अभी तक के Period के Report ओपन कर लेते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यह जो Particular वाला Section आप देख रहे हैं इसमें जो Period दिखाई पड़ रहा है। उस सवधी में हमने जितने भी Transactions रिकॉर्ड किये हैं यह उनकी समरी है। जिने हम एक-एक करके समझते हैं। पहला Option है Total Vouchers। हम जो भी Period सेलेक करते हैं उस Period में हमने Teleprime में जितने भी Voucher बनाए हैं। जैसे Receipt, Payment, Contra, Purchase और Cells इत्यादी यहां उन सभी की कुलसंख्या दिखाई देती है। हम इस पर Enterprise कर रहे हैं। यह देखिए यहां सभी Vouchers के नाम और उनकी संख्या दिखाई दे रही है। इसके बाद है Include in Return। इसमें GSTR1 में जो जो एंट्री शामिल होंगी। जैसी Cells, Cells Return, इत्यादी वो सभी दिखाई देती है। फिर है Include in HSN Oblick SAC Summary। हमने Outward Supply के जतनी भी Transaction Record किये हैं। उनमें Vouchers बनाते समय। Stock Item या Service के Lager सिलेक किये होंगे। अब जिन Stock Items या Service के Lager में हमने HSN या SAC डाला होगा। वो सभी Transactions हमें Include in HSN Oblick SAC Summary में दिखाई देंगे। हम Enterprise कर रहे हैं। यह देखिए इनके Summary दिखाई दे रही है। जिन Stock Items या Service के Lager में हमने HSN या SAC डाला है। तो वो हमें Incomplete Information in HSN Oblick SAC Summary में दिखाई पड़ेंगे। हम यहीं पर Enterprise करके HSN, SAC डाल सकते हैं और उन्हें ठीक भी कर सकते हैं। इसके बाद है Not Relevant in This Return। इसमें हमें वो Transactions दिखाई देंगे। जू Transactions GSTR1 से संबंधित नहीं हैं जैसे Payment, Receipt, Contra, Purchase, इत्यादी वो इसमें दिखाई देंगे। अगला है Uncertain Transactions यह इस Section का सबसे महत्पूर्ण आप्शन है। इसमें Outward Supplies के वो Transactions आएंगे जिनमें हमने GST से संबंधित किसी प्रकार की कोई Mistake कर दी है या फिर अपरयाप्त जानकारी दी है यानि पूरी जानकारी नहीं दी है। वाउचर में की गई इन Mistakes को या अधूरी जानकारी को हमें GST Return भरने से पहले ठीक करना जुरूरी होता है। इनके बारे में हम आपको इसके बाद वाली वीडियो जो की Uncertain Oblake Mismatch Transactions के बारे में है उसमें डीटेल में समझाएंगे। अभी उपर इस section में हमने देखा कि Total Vouches कितने हैं, GSTR 1 में कितने शामिल हो चुके हैं, कितने में हमने HSN डाल दिये हैं, कितने में नहीं डाले हैं या गलट डाल दिये हैं, कितने transactions GSTR 1 से समबंधित नहीं हैं और कितने transactions में हमने Mistakes की हैं। अब ये वाला जो section है, इसे मुख्य रूप से GST Department की आवश्यक्ता की अनुसार written format में बनाया गया है। जो transactions GSTR1 में include हो रहे हैं, उन्हें यहां अलग-अलग table में classify किया गया है। इसमें सबसे पहले है B2B invoices, B2B से मतलब है business to business, इसमें प्रदेश के अंदर या बाहर के regular dealer और composite dealer दोनों को की गई आउटवर्ट supply यानि सभी तरह की sales की reports दिखाई पड़ती हैं। हम इस पर जाकर enterprise कर रहे हैं। देखे, यहां उन सभी पार्टियों की GST report दिखाई दे रही है जो GST में registered हैं। अब बात करते हैं दूसरे और तीसरे number की, इसमें है B2C large invoices और B2C small invoices। इन दोनों में ही consumer और unregistered person को की गई sales दिखाई देती हैं। पर इनकी कुछ conditions हैं। यदि consumer या unregistered dealer अपने ही state का है और हम उसे एक invoice पर कितने भी रुपय का माल बेचें। जैसे 10,000, 500, 500, 500 या पर उसे अधिक। इस तरह के सभी vouchers B2C small invoices में दिखाई देते हैं। और यदि consumer या unregistered dealer किसी दूसरे state का है और उसकी एक invoice में की गई sales का amount, 500, 500 या उससे कम है। तो उस invoice की GST report B2C small invoices में दिखाई देती है। पर यदि उसके एक invoice का amount ठाई लाक से अधिक है तो उसकी GST report हमें B2C large invoices में दिखाई देगी। अगला है credit और debit notes registered जब हम किसी registered party को कोई sell करते हैं और उस sell के against कोई credit note या debit note बनाते हैं तो वो इसमें दिखाई देते हैं। पांचवा है credit oblique debit notes unregistered जब हम प्रदेश के बाहर के consumer या unregistered dealer को कोई sell करते हैं और उस sell के against कितने भी amount का credit note या debit note बनाते हैं तो उसके report हमें इसमें दिखाई देती है। यहां पर एक खास बात ध्यान रखें कि यदि हम अपने ही प्रदेश के किसी consumer या unregistered dealer को कोई sell करते हैं और उस sell के against कितने भी amount का credit note या debit note बनाते हैं तो उसके report हमें B2C small invoices में ही दिखाई देती हैं। इसके बाद है export invoices यदि हम अपने देश के बाहर यानि out of India कोई sells यानि export करते हैं तो वो इसमें आएंगे। अगला है tax liability advances received जब हम किसी महीने में किसी party से advance लेते हैं और sell बाद के महीने में करते हैं तो इस तरह के advance पर भी हमें GST देना होता है जिसके लिए books में हमें अपनी tax liability बढ़ाना होती है। और इसके लिए हम adjustment entry pass करते हैं वो इसमें दिखाई पड़ती है। आठवा option है adjustment of advance जब हमें किसी महा में advance प्राप्त होता है तो हम उस advance के लिए पहले बताए अनुसार tax liability बढ़ाने की adjustment entry कर लेते हैं। और जब बाद वाले महा में हम उस advance के against sell करते हैं तो उसकी भी adjustment entry करना होती है जो की इसमें दिखाई पड़ती है। नवे नंबर पर है nil rated invoices हम इस पर enterprise कर रहे हैं। देखिए इसका नाम तो nil rated invoices है जिससे हमें लगता है कि इसमें सिर्फ nil rated supply की ही GST reports दिखाई देंगी पर ऐसा नहीं है। यहां हमें nil rated supply के साथ साथ exempted और non GST supply की भी report दिखाई देती हैं। इसके साथ ही यहां particular में आप अलग-अलग headings देख रहे हैं। आप जिस तरह की supply करते हैं वो उससे संबंधित heading में चली जाती है। जैसे कि हम किसी registered dealer को interstate supply करते हैं तो वो interstate supplies to registered person में दिखाई देंगी। इसे प्रकार से अन्य headings हैं जिनने आप बढ़कर समझ सकते हैं। इनके सामने ही यहां null rated, exempted और non-GST supply के लिए तीन अलग-अलग columns बने हैं। आपने जिस प्रकार की supply की है उससे left या right arrow key से उस column पर जाकर enter press करके देख सकते हैं। चलीए escape key से वापस वीचे चलते हैं। यहां एक महतपुन बाध्यान रखें कि GST के नियमानुसा किसी भी एक sales invoice में taxable items के साथ में exempted और nil rated का बिल ना बनाएं। यानि taxable items के लिए अलग invoice और exempted और nil rated के लिए अलग invoice बनाएं। और यदि आप taxable, exempted और nil rated के लिए एक ही invoice बनाते हैं। तो फिर उसकी report हमें इन में से किसी में यानि B2B invoices, B2C large या B2C small में दिखाई देती है। यहां total में दिखाई देता है कि GST R1 में खुल कितने vouchers add हो चुके हैं, total taxable amount कितना है, total tax amount कितना है और दोनों को मिलाकर total invoice amount कितना है। इसके बाद अगले section में है HSN oblique SAC summary। हमने जो sales के invoices बनाए हैं, उनमें जो stock item या service के leisure लिए हैं, उनमें यदि हमने HSN या SAC डाला होगा तो यह summary उसके आधार पर अपने आप बन जाती है। हम इस पर enter press कर रहे हैं, यह देखिए, जिन stock items में हमने HSN डाला है वे सभी इस HSN SAC summary में include हो गए हैं। साथ ही stock items की सारी sales details भी यहां पर दिखाई दे रही हैं। इसके बाद है document summary हम इस पर enter press कर रहे हैं। यह देखिए, इसमें हमें दिखाई दे रहा है कि इस period में हमने total कितनी sales voucher बनाए हैं। वे किस serial number से शुरू हो रहे हैं और आखिरी voucher किस number का है। कितने voucher cancel हुए हैं और net sales voucher कितने हैं। इसी तरह से debit note और credit note की भी सारी जानकारी यहां दिखाई दे रही है। इसके अलावा यहां कुछ अनिप्रकार के vouchers की भी संब्री दिखाई देती हैं जैसे कि purchase from unregistered dealer, delivery note, recorded for branch transfers, इत्यादी। हमने अभी उन पर काम नहीं किया है इसलिए उनके नाम यहां दिखाई नहीं पड़ रहे हैं। इस बारे में हम आपको advanced level में detail में बताएंगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अभी आप gstr1 report का यह जो view देख रहे हैं यह return view है। क्योंकि हमें gstr1 return इसी format में file करना होता है। इस view के अलावा हम इसे यहां right side में दिखाई दे रहे nature view option की सहायता से nature view में भी देख सकते हैं। हम इसका shortcut f5 press कर रहे हैं। यह देखिए अब इसका view cells के nature के अधार पर दिखाई दे रहा है। इसमें हम आसानी से देख सकते हैं कि हमने कुल कितने रुपए की local cells की हैं। कुल कितने रुपए की interstate cells की हैं। और दोनों को मिलाकर total outward supplies कितने की हैं। और यदि आप चाहें तो इसे यहीं detail में देख सकते हैं। यह देखिए लोकल cells के अंतरगत हमने कुल कितनी taxable cells की हैं। और कितनी exempted cells की हैं यह भी दिखाई पड़ रहा है। और इसी तरह से हमें interstate cells की भी पूरी details दिखाई दे रही हैं। अब हम nature view से वापस return view में जाने के लिए फिर से F5 की press करेंगे। यह देखिए, view change हो गया है। तो इस प्रकार हमने देखा कि GSTR 1 में किस option का क्या उपयोग है। चलिए, अब हम escape की से वापस GSTR reports वाली screen पर चलते हैं। और समझते हैं GSTR 2 के बारे में। हम व्यापार में जितनी भी invert supply जैसे purchase taxable, nil rated, exempted, purchase return और import इक्त्यादी करते हैं। उसके आधार पर यह GSTR 2 report तयार होती है। इसे हमें आशिक रूप से यानि partly GSTR portal पर upload करना होता है। यहां हम आपको बता दें कि Tally में हम purchase की जितनी भी entries करते हैं। उनकी रिपोर्ट हमें Tally में GSTR 2 के नाम से प्राप्त होती है। और इससे मिलती जुलती purchase की एक report हमें GSTR portal पर भी मिलती है। वो GSTR 2A कहलाती है। अब आपके मन में एक प्रशना रहा होगा कि यह GSTR 2A GSTR portal पर पहले से ही कैसे upload रहती है। तो यहां हम आपको बता दें कि जब हम अपने supplier से कोई purchase करते हैं, तो उनके लिए तो यह cells है और वे cells की summary GSTR 1 के माध्यम से GSTR portal पर upload कर देते हैं। बस इसी के आधार पर portal पर हमारी GSTR 2A report बन जाती है। हमें GSTR portal से GSTR 2A download करके उसे GSTR 2 से reconcile करना होता है। यानि कि GSTR 2 से मिलाना होता है। अब हम GSTR 2 को समझने के लिए उस पर जाकर enterprise कर रहे हैं। यह देखे, GSTR 2 report दिखाई दे रही है। GSTR 2 को समझने के लिए हम इस वर्ष के प्रारंब से लेकर अभी तक के period की report open कर लेते हैं। इसमें उपर के particular वाले section में यह options वैसे ही काम करते हैं जैसे कि हमने GSTR 1 में समझा था। यह देखे, यह इस तरह से दिखाई देते हैं। अगला option है invoices with mismatch in information। इसमें purchase और purchase return के ऐसे transactions दिखाई देते हैं जिनमें हमने GSTR से संबंधित कोई गलती कर दी है। या फिर GSTR से संबंधित अधूरी जानकारी दी है या गलत जानकारी दी है। हम कौन कौन सी mistake कर सकते हैं और उन्हें कैसे solve करते हैं। इसके बारे में हम आपको इसके बाद वाली वीडियो अनसर्टन ओबलिक mismatch transactions में डिटेल में बताएंगे। चले आगे बढ़ते हैं। और इस वाले section के heading को पहले समझ लेते हैं। To be reconciled with the GST portal इसका मतलब है कि GST portal पर दी गई जानकारी से यानि GST R2A से हमें इस detail को check करना होगा। और अगर कहीं कोई गलती मिलती है तो हमें उसे portal पर ठीक करना होता है। इसके अंतरगत हमें दो टेबल्स दिखाई दे रही हैं। पहली है B2B invoices, B2B का मतलब है business to business। इसमें regular dealer से की गई taxable purchase की GST report दिखाई देती है। अगला है credit oblique debit notes regular। हम regular dealer से की गई purchases के against जो credit note और debit notes बनाते हैं। उनकी GST reports इसमें दिखाई देती है। इसके बाद एक heading है to be uploaded on the GST portal, यानि कि इस heading के अंतरगत दी गई सभी जानकारी हमें स्वयम GST portal पर upload करनी होगी। दरिसल इस heading के अंतरगत ऐसी जानकारियां होती हैं जो GST portal पर पहले से upload नहीं होती है। वो हमें देना होती हैं यानि हमको upload करना पड़ती है। इसमें पहला है B2BUR invoices, हम unregistered dealer से जितनी भी purchase करते हैं उनके transactions इसमें आएंगे। फिर है import of services, यदि हम अपने देश के बाहर से कोई service import करते हैं या फिर sales यानि special economic zone से कोई service purchase करते हैं तो उनके transactions इसमें दिखाई देंगे। इसके बाद है import of goods, यदि हम अपने देश के बाहर से goods import करते हैं या फिर sales यानि special economic zone से goods purchase करते हैं तो उनके transactions इसमें दिखाई देते हैं। इसके बाद है credit and debit note unregistered यदि हम unregistered dealer से कोई purchases करते हैं और उसके against कोई credit note और debit note बनाते हैं तो उसकी GST report हमें इसमें दिखाई देगी। इसके बाद है nil rated invoices इससे समझने के लिए पहले हम alter और F5 keys को press करके इस report का detailed view देख लेते हैं। देखें अब हमें nil rated invoices के अंदर चार options दिखाई दे रहे हैं। Composition, exempt, nil rated और non GST. Composition में हमें composition dealer से की गई purchase की GST report दिखाई देती हैं। और यदि हम किसी regular dealer से exempt, nil rated और non GST goods purchase करते हैं, उनकी GST report हमें यहां दिखाई देती हैं। ध्यान रखें, यदि हम किसी regular dealer से एक purchase bill में taxable items के साथ ही exempted और nil rated items भी purchase करते हैं। तो उनके report यहां न दिखाई पड़ते हुए, उपर यहां B2B में दिखाई पड़ती है। अगला है advance paid, जब हम किसी महिने में किसी supplier को advance देते हैं और purchase उसके बाद के महिने में करते हैं, तो इस तरह हमने अपने supplier को जो advance दिया होता है। तो उस advance amount की जो input tax credit का amount है, उसको raise करने की adjustment entry कर देते हैं। वो हमें यहां पर दिखाई पड़ती है। फिर है adjustment of advance, जब हम किसी महा में किसी supplier को advance देते हैं, तो उस advance का input tax credit का जो amount है, उसको raise करने की adjustment entry पहले बताया अनुसार कर लेते हैं। और जब बाद वाले महा में हम उस advance के against purchase करते हैं, तो उसके tax की भी adjustment entry करना होती है, जो की इसमें दिखाई पड़ती है। अब यहां, total invert supplies के सामने हमें इस पूरे period का total taxable amount दिखाई दे रहा है। उस पर कितना tax बन रहा है और उसी के आधार पर total ITC कितना available है यह दिखाई पड़ रहा है। इन तीनों के बारे में हम आपको advance level की वीडियोस में पताएंगे। आईए अब हम बात करते हैं GSTR 3B के बारे में। हम इस पर जाकर के enter press कर रहे हैं। इस report के लिए जो भी period select किया गया होगा। उस अवधी में purchase और cells की जितनी भी entries होंगी GSTR 3B उसकी summary है। यह report purchase और cells के आधार पर automatically तयार होती है। यह देखिए GSTR 3B हमें return view में दिखाई दे रही है। GSTR 3B के इस view के बारे में हम आपको advance level में समचाएंगे। अभी हम F5 की press करके इसके nature view के बारे में समझ लेते हैं। यह देखिए GSTR 3B nature view में open हो गई है। यह देखिए यहाँ पर outward supplies लिखा हुआ है। हम जितनी भी outward supplies करते हैं यहाँ उसकी जानकारी दिखाई देती है। इसमें हम देख सकते हैं कि हमने कुल कितने रुपए की local cells की है। कुल कितने रुपए की interstate cells की है। और दोनों को मिलाकर total outward supplies कितने की है। आप चाहे तो इसे यहाँ और भी detail में देख सकते हैं। यह देखिए लोकल cells में हमने कितनी taxable cells की हैं और कितनी exempted cells की हैं वो भी दिखाई पड़ रही है। और इसे तरह से हम interstate cells की भी पूरी details देख सकते हैं। यह देखिए यहां हमारे उपर total liability कितनी बन रही है यह भी दिखाई पड़ रहा है। अब हम नीचे की तरफ चलते हैं। यह देखिए जिस तरह से हमने outward supplies वाले section में cells से संबंधित जानकारी प्राप्त की थी। ठीक उसी तरह यहां invert supplies में हमें purchase से संबंधित सभी जानकारी मिल जाती है। यह देखिए यहां पर total ITC कितना है यह भी दिखाई पड़ रहा है। यहां हम आपको बता दें कि जो भी regular dealer है उसे GSTR 3B return भरना ज़रूरी होता है। turnover यह दि 5 करोड से ज्यादा है तो monthly return फाइल करनी होती है और 5 करोड से कम है तो quarterly भी फाइल कर सकते हैं और monthly भी। जब हम कोई व्यापार करते हैं तो उसमें जितनी भी purchase और sales करते हैं उसकी पूरी जानकारी हमें GST return के रूप में सरकार को देना होती है। Teleprime में purchase की tax सहित पूरी जानकारी हमें GSTR 2 में मिलती है और sales की tax सहित पूरी जानकारी हमें GSTR 1 में मिलती है। हमें इन GSTR 1 और GSTR 2 को Teleprime से export करके GST portal पर upload करना होता है। हम इन दोनों reports के बारे में और GSTR 3B के बारे में इसके पहले वाली वीडियो में detail में बता चुके हैं। हमारी आपस request है कि यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो पहले उसे जरूर देख लें। आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि Teleprime पर हम GST से संबंधित बहुत सी वीडियो बना चुके हैं। इन वीडियो को आप order में देख सकें इसके लिए इनकी playlist के link हमने नीचे description में दी है और साथ ही comments में pin भी कर दी है। चले अब आगे बढ़ते हैं इन reports को export करने से पहले हमें चेक करना होता है कि purchase और sales के किसी transaction में हमने GST से संबंधित कोई गलती तो नहीं कर दी है। पर सवाल ये है कि हमें ये पता कैसे चलेगा तो इसके लिए आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। टैली प्राइम ने हमें ये सुविधा दी है कि हम किसी transaction में की गई गलती को आसानी से ढून सकते हैं और उसे ठीक कर सकते हैं। चलिए इस काम को टैली पर करके फिर समझते हैं। इस टॉपिक को अच्छे से समझने के लिए हम इस वीडियो को दो पार्ट में बना रहे हैं। कुछ mismatch को हम इस पहले पार्ट में समझेंगे और कुछ को दूसरे पार्ट में। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपको समझाने में समय कम लगे। इसलिए हमने पहले से ही एक कमपनी अनसर्टन अबलिक मिसमैच ट्रांजेक्शन वन के नाम से स्टेट में मधिप्रदेश सिलेक करके बना ली है। साथ ही इसमें कुछ जरूरी लेजर्स और स्टॉक आइटम्स बनाकर कुछ ट्रांजेक्शन भी रिकॉर्ड कर लिये हैं। अभी हमारी कमपनी ओपन है। इसमें हमने पर्चिस की किसी एंट्री में कोई गलती तो नहीं की है। यह देखने के लिए हम GSTR2 पर चलते हैं। यहाँ पर आप जो रिपोर्ट देख रहे हैं वो अप्रेल मा की आ रही है और हमें यही चाहिए। यदि आप पीरियड बदलना चाहें तो F2 की को प्रेस करके बदल सकते हैं। यह देखे यहाँ इस वाले सेक्षन में हमें B2B इन्वोईसिस, Credit, Debit, Note, Regular, B2B, UR, Invoices इत्यादी बहुत सारे टेवल्स दिखाई दे रहे हैं। हम पर्चेस से संबंधित जतनी भी ट्रांजेक्शन्स रिकॉर्ड करते हैं, उन सभी की GST रिपोर्ट हमको यहाँ पर दिखाई देती है। कौन सा ट्रांजेक्शन किस टेबल में दिखाई देता है, यह हम आपको पिछली वीडियो में बता चुके हैं। अब यदि हम पर्चेस के किसी ट्रांजेक्शन में GST से संबंधित कोई मिस्टेक कर देते हैं, तो वो इस सेक्शन में संबंधित टेबल में दिखाई देने के साथ साथ अलग से इन्वोईसेज विद मिस्मैच इन इन्फोर्मेशन में भी दिखाई देते हैं। यहां एक खास बात ध्यान रखें कि हम GST returns quarterly भरे या monthly, हमें इन रिपोर्ट्स को प्रतिमा महिना समाप्त होने के बाद open करके इन में जो भी मिस्मैच हैं उन्हें ठीक कर लेना चाहिए। ऐसा करने से इन रिपोर्ट्स में जो भी गलतियां हुई हैं वो हमें मालूम पढ़ जाएंगी जिससे कि आगे हम इस तरह की गलतियां रिपीट नहीं करेंगे। यह देखें, invoices with mismatch in information के आगे एक लिखा है। इसका मतलब यह है कि हमने किसी एक invoice में mistake की है। हम इस पर enterprise कर रहे हैं। यह देखें हमारे सामने list of exceptions आ रही है। इसमें सबसे उपर number of vouchers with incomplete oblique mismatch in information लिखा दिखाई दे रहा है। और इसके नीचे हम जितने प्रकार की mistakes करते हैं वो यहां पर अलग-अलग heading में दिखाई देती है। अभी हमने इस company में purchase की केवल एक ही entry की है और उसमें भी mistake की है। इसलिए हमें बस एक ही heading दिखाई दे रही है जो है UOM not mapped to unit quantity code। यहां पर UOM का full form है unit of measurement। और इस पुरे वाक्य का मतलब यह हुआ कि हमने stock item के लिए जो unit create की थी उसमें unit quantity code यानी UQC select नहीं किया है। और इसके सामने total vouchers में यह दिखाई देता है कि कुल कितने invoices में इस प्रकार की mismatch है। हम इस पर जाकर enterprise कर रहे हैं। यह देखिए यहां पर दिखाई दे रहा है कि हमने numbers के unit बनाते समय कौनसी information दी थी और कौनसी नहीं दी थी। जैसे हमने unit का symbol और unit का formal name तो डाल दिया था पर unit quantity code जो की GST के लिए ज़रूरी है वो select नहीं किया था और बस इसी कारण से यह uncertain transaction में आ गया। हम यहीं से इस mistake को ठीक कर सकते हैं। इसके लिए enterprise करेंगे। यह देखें unit alteration screen आ रही है। हम unit quantity code में nos numbers select करके इस error को solve कर सकते हैं। पर अभी इस UQC की mistake का प्रभाव GSTR1 में भी दिखाना चाहते हैं। इसलिए इसको ठीक नहीं कर रहे हैं। चलिए अब हम GSTR1 पर चलते हैं और देखते हैं कि cells के transaction में हमने कौन-कौन सी mistakes की हैं। यह देखें GSTR1 report में बहुत सारे options दिखाई दे रहे हैं। तो पहले हम इनके बारे में समझ लेते हैं। सबसे उपर यहां हमें अपनी company का GST number दिखाई देता है। यहां right side में period दिखाई दे रहा है। अब आगे बढ़ते हैं। हम cells के जितने भी transactions record करते हैं। उनमें से जितने भी transactions error free रहते हैं। यानि जिनमें कोई mistake नहीं होती है। फिस सभी अपने nature के अनुसार B2B invoices, B2C large invoices, B2C small invoices, इत्यादी इन no tables में से किसी न किसी में दिखाई देते हैं। और जैसा कि आप यहां देख रहे हैं, B2B में 4 transactions हैं, B2C small invoices में एक transaction है, और nil rated invoices में भी एक transaction है। और इस तरह GSTR 1 में अभी total 6 transactions include हुए हैं, यानि ये 6 transactions error free हैं। इसके अलावा जिन transactions में हम से GST से संबंधित कोई mistake हो गई है, वे uncertain transactions में दिखाई देते हैं। जैसे जैसे हम इनकी mistakes ठीक करते जाएंगे, ये transactions यहां से हट कर नीचे इस section में आते जाएंगे। यहां एक बात ध्यान रखनी है कि हमने GSTR 2 में देखा था कि purchase से संबंधित जिन transactions में mistake होती है, वे invoices with mismatch in information में तो दिखाई देते ही हैं, इस section में भी दिखाई देते हैं। जबकि GSTR 1 में cell से संबंधित जिन transactions में mistake होती है, वे सिर्फ uncertain transaction में दिखाई देते हैं, यानि नीचे इस section में नहीं दिखाई देते हैं। चरे अब uncertain transactions पर जाकर enterprise करते हैं, GSTR 2 की तरह ही यहां भी list of exceptions आ रही है, जिसमें सबसे पहले number of vouchers with incomplete oblique mismatch in information लिखा हुआ है। और इसके आगे 4 लिखा है, यानि कुल 4 vouchers में mistake हुई है, और इन में किस तरह की mistake है, वो नीचे अलग-अलग heading में दिखाई दे रही हैं। इन heading के आगे इस तरह की mistake कितने voucher में की गई है, यह संख्या भी लिखी होती है। जैसे कि यहां इस पहली वाली mismatch के सामने एक लिखा हुआ है, यानि हमने एक voucher में unit से संबंदित mistake की है। और इस दूसरी वाली के सामने तीन लिखा है, इसका मतलब यह हुआ कि इस तरह की mismatch हमने तीन transactions में की है। इस तरह की और भी कई mismatch हो सकती हैं, जिनने हम आपको चित्र के माध्यम से दिखा रहे हैं। चलिए अब इन mismatch को ठीक कर लेते हैं। पहली mismatch है, UOM not mapped to unit quantity code, जैसा कि हमने आपको पहले बताया था कि यह mismatch तब आती है, जब हम stock item के लिए जो unit create करते हैं, उसमें UQC select नहीं करते। हम इस पर जाकर enter press करेंगे, यह देखिए, हमने numbers की जो unit create की है, उसमें unit quantity code select नहीं किया है। चलिए हम इसको यहीं से ठीक कर लेते हैं, उसके लिए enter press करेंगे, यह देखिए unit alteration screen आ रही है, हम enter press करते हुए unit quantity code पर आ गए हैं। यहाँ पर unit quantity codes की list आ रही है, इसमें से हमें numbers का UQC select करना होगा, जो की NOS numbers है, इसके लिए हम NOS type करेंगे और enter press करेंगे, और अब इस screen को accept कर लेंगे। अब escape की press करते हुए पीछे चलते हैं, यह आप देख सकते हैं कि यहाँ से unit वाली जो mismatch थी वो चली गई है। अब चुकि अभी हमने GSTR2 और GSTR1 तोनों में ही जो mismatch देखी थी वो numbers वाली unit से संबंदित थी, और चुकि हमने उस unit में correction कर दिया है, तो unit वाली mismatch GSTR2 से भी चली गई होगी। हम एक बार और इस cap की प्रेस करके देखेंगे, यह देखिए पहले यहाँ पर total vouchers 4 थे, जो कि अब 3 ही रह गए हैं। चलिए वापस uncertain transactions पर चलते हैं और अगली mismatch देखते हैं। अब यहाँ एक ही प्रकार की mismatch बची है और वो है information required for generating table wise details not provided। जब हम किसी transaction में GST number से संबंधित कोई गलती कर देते हैं तो इस तरह की mismatch आती है। चलिए इस पर enterprise करते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कि 3 transactions हैं जिनके आगे type of exception में लिखा है कि इन में किस प्रकार की mismatch है। पहला transaction देखते हैं। इसमें type of exception में लिखा है GST IN oblique UIN is not specified oblique invalid। यानि इस transaction में जो party है उसका GST number नहीं डला है या फिर invalid या अमान्य नमबर डाल दिया है। यह दिखिए यहाँ party GST IN oblique UIN वाले कॉलम में हमें इस party का GST number ही नहीं दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है कि हम इस party का GST number डालना भूल गए है। चलिए हम यहीं से party का GST number डाल देते हैं। उसके लिए enter press करेंगे। यहाँ पर उपर party का नाम दिखाई दे रहा है। यहाँ इसका GST number टाइप कर देते हैं और इसे save कर लेते हैं। यह देखिए ऐसा करते ही यह transaction यहाँ से चला गया है। अगला transaction देखते हैं। इसमें भी type of exception में लिखा है GST IN oblique UIN is not specified oblique invalid। मतलब इस transaction में भी GST number से संबंधित mismatch है। चलिए देखते हैं क्या। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ party GST IN oblique UIN में GST number तो दिखाई दे रहा है। यानि हमने इस party का GST number तो डाला है। फिर भी हमको यह message आ रहा है। तो अब हम इस पर enterprise करते हैं और check करते हैं कि हमने GST number में क्या गलती की है। यहाँ पर देखिए हमने जो GST number डाला है वो केवल 14 digit का है। जबकि हम जानते हैं कि GST number पूरे 15 digits का होता है। हम इस GST number को हटा कर इस party का सही GST number type कर देते हैं। और अब इसको save कर लेते हैं। यह देखिए ऐसा करते ही वो transaction भी यहाँ से चला गया है। अब यहाँ पर केवल एक ही transaction बचा है। इसमें type of exception में लिखा है company and party GST IN UIN cannot be the same। मतलब यह हुआ कि company और party का GST number एक जैसा नहीं हो सकता है। मतलब यह कि इस party के ledger में हमने उसके GST number की जगह पर अपनी ही company का GST number डाल दिया है। चलिए इसको भी ठीक कर लेते हैं। इसके लिए enterprise करेंगे। अब यहां हम अपने GST number को हटा कर उसकी जगह पर गुपता ट्रेटर्स का GST number टाइप कर देते हैं। और इसे save कर लेते हैं। यह देखिए ऐसा करते ही वो transaction यहां से चला गया है। अब escape की press करेंगे। अब आप देख सकते हैं कि list of exceptions में एक भी mismatch नहीं बचा है। यानि हमने सभी mismatch solve कर लिये हैं। यहां पर एक बार ध्यान रखें कि आप जिस party का ledger create कर रहे हैं। उस party का सही GST number ही डालें। यदि आप भूल से उसके ledger में किसी दूसरी party का GST number डाल देते हैं। चाहे वो दूसरी party अपने ही प्रदेश की हो या फिर किसी अने प्रदेश की। तो ऐसा करने पर ledger create करते समय किसी भी प्रकार की गलत GST number की warning नहीं आती है। और नहीं इसको लेकर किया गया transaction uncertain transactions में देखें यहां uncertain transactions में पहले चार transactions थे जिने हमने solve कर लिया है। इसलिए सभी transactions यहां से चले गए हैं और यहां B2B में include हो गए हैं। साथ ही यहां नीचे total में जो 6 लिखा हुआ था उसकी जगह अब यह 10 आ गया है। चले अब आगे बढ़ते हैं। अब कुछ mismatch ऐसे हैं जिने हम transactions record करते हुए अच्छे से समझ सकते हैं। एक है country, state and dealer type not specified यह mismatch तब आता है जब हम किसी transaction में party के ledger और party details में state को not applicable कर देते हैं। माल लिजिए 2 अप्रेल को हमने बिहार के customer Mohan Traders को 14,000 रुपए प्रती printer के भाव से 4 printer उधार बेची। चलिए इसकी entry कर लेते हैं। Mohan Traders का ledger बना हुआ नहीं है तो हम इसे बना लेते हैं। यहां state में not applicable select कर लेते हैं और आगे बढ़ चाते हैं। यहां party details में भी state को not applicable कर देते हैं। अब यहां IGST select करेंगे। देखिए text calculate नहीं हो रहा है। इसलिए हम manually text type कर देंगे। और Ctrl और A प्रेस करके इस voucher को accept कर लेते हैं। चलिए अब हम इसके GST report देखते हैं। यहां से B2B में जाएंगे। यह देखिए। हमने अभी जो entry की है वो हमें यहां दिखाई नहीं दे रही है। हम skip की से वापस चलते हैं। यहां पर आप देख सकते हैं, uncertain transactions के आगे one लिखा है। मतलब वो entry यहां पर आ गई है। हम इस पर चलते हैं। यहां पर आप देख सकते हैं country, state and dealer type not specified वाला mismatch यहां पर दिखाई दे रहा है। और यह इसलिए आ रहा है क्योंकि हमने अभी जो transaction record किया है। उसमें party के ledger में और party details में state को not applicable कर दिया था। अब हम इस पर enter press कर रहे हैं। यह देखे हमने जो entry की थी वो यहां दिखाई पड़ रही है। इसमें हमने state नहीं डाला है तो यहीं से हम state select कर लेते हैं। यहां पर हम आपको यह भी बता दें कि अभी हमने जो state select किया है वो party के ledger में भी set हो जाएगा। यानि हमें अब party के ledger में alteration करके state डालने की जरूरत नहीं है। अब enter press करके इसे accept कर लेते हैं। यह देखे यहां से यह mismatch चला गया है। अब हम B2B invoices में भी देख लेते हैं। यह देखे आप देख सकते हैं, Mohan Traders को की गई sell अब यहां पर दिखाई दे रही है। चलिए अगला mismatch देखते हैं जो है Tax Rate Oblique Tax Type Not Specified इसे भी हम एक entry के माध्यम से समझ लेते हैं। मान लिजे हमने 2 April को अपने करनाटक के customer National Traders को 14,000 रुपैर प्रती नग के भाव से Sony TV 20 inches के 4 नग बेचे। चलिए इसके entry कर लेते हैं। यहां पर हम इस Sony TV 20 inches सेलेक करना है जो की बना हुआ नहीं है तो हम इसे create कर लेते हैं। अब चूंकि इस item पर 18% tax लगता है तो यहां हमें set oblique alter GST details को yes करके 18% tax rate set करना है। पर चूंकि हम यहां पर आपको यह mismatch समझाना चाहते हैं। इसलिए हम इसे no रहने दे रहे हैं। यानि हम इस item पर GST rate set नहीं कर रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं। अब जब हम IGST select करते हैं तो यह देखे टेक्स calculate नहीं हो रहा है। इसलिए हम manually text type कर देंगे। अब इस voucher को accept कर लेंगे। चलिए अब इसकी GST report देखते हैं। यह देखे यह transaction B2B invoices में न आकर uncertain transactions में आ गया है। यहां पर mismatch दिखाई दे रहा है tax rate oblique text type not specified। यह mismatch दब आता है जब हम कोई transaction record करते हैं और उसमें किसी भी level पर GST tax rate set नहीं करते हैं। या फिर GST rate set करते समये taxability में हम unknown select कर लेते हैं। और हमने भी यही किया है। तो चलिए अब इस पर enterprise करते हैं। अब यदि हम केवल इस transaction में इस mismatch को ठीक करते हैं। तो भविश्य में जब भी हम इस stock item को लेकर कोई transaction करेंगे। इसी तरह का mismatch फिर आएगा। इसलिए इसका सही हल यह है कि हम किसी भी level पर tax rate set कर दें। अब चूंकि हम अपनी company में stock items पर tax rate set करते आ रहे हैं। इस लिए इस item को भी alter करके tax rate set कर देते हैं। उसके लिए पहले escape की, press करेंगे। अब यहां number of vouchers with incomplete, oblique mismatch in information पर जाकर enter press करेंगे। यह देखे, हमने national traders को जो sell की थी वो दिखाई दे रही है। हम इस पर control के साथ enter press करेंगे। आप देख सकते हैं, voucher open हो गया है। अब हम stock item पर जाकर control और enter press करेंगे। stock item alteration screen आ रही है। अब यहां पर हम tax rate set कर देते हैं। अब इस voucher को accept कर लेते हैं। यह देखे, tax rate, oblique, tax type, not specified वाला जो mismatch था वो ठीक हो गया है। और इसी के साथ B2B में voucher की संख्या 9 से बढ़कर 10 हो गई है। हमने mismatch के इस पार्ट को समझने के लिए पहले से ही एक company, uncertain oblique mismatch transactions 2 के नाम से, state में मधप्रदेश सेलेक करके बना ली है। साथ ही इसमें जरूरी lasers और stock items बना कर कुछ transactions भी record कर लिये हैं। अब सबसे पहले हम GSTR2 report देख लेते हैं। Uncertain oblique mismatch transactions के पहले पार्ट में हम आपको बता चुके हैं कि GSTR2 में शामिल होने वाले किसी transaction में यदि कोई mistake होती है, तो वो invoices with mismatch in information में तो दिखाई देती है, उसके साथ ही वो इस section में संबंधि टेबल में भी दिखाई देती है। यह देखिए यहाँ invoices with mismatch in information के सामने दो लिखा है, यानि कि हमने दो transactions में किसी प्रकार के mistake की है, तो हम इस पर जाकर enterprise कर रहे हैं, एक बार और enterprise करेंगे, यह देखिए यहाँ पर दो purchase दिखाई दे रही हैं, एक वो है जो हमने संदीप traders से की थी और दूसरी वो है जो हमन गीता traders से की थी, अब इन दोनों purchase में हमने किस प्रकार के mistake की है, वो type of mismatch oblique incomplete info वाले कॉलम में दिखाई दे रही है, पहले voucher में एक mismatch है और दूसरे voucher में दो mismatch हैं, इस तरह हम देख रहे हैं कि दो vouchers में कुल तीन mismatch हैं, कहने का तात पर यह है कि किसी भी voucher में एक या एक से ज्यादा mistakes भी हो सकती हैं, अब हम B2B invoices पर चलते हैं, यह देखिए अभी हमने mismatch वाली जो दो entries देखी थी वो यहां भी दिखाई दे रही हैं, कहने का मतलब यह है कि इस section में transaction दिखाई देने के बाद भी उसमें गलत हो सकती है, इसलिए हमें GSTR2 में invoices with mismatch in information को विशेश रूप से देखना चाहिए, जैसे यदि किसी transaction में कोई गलती हो, तो वो हमें पता चल जाए और हम उसे सुधार सकें, चलिए अब invoices with mismatch in information पर चलते हैं और mismatch को solve करते हैं, यह आप देख सकते हैं, list of exceptions आ रही है, जिस number of vouchers with incomplete or blank mismatch in information लिखा हुआ है, और इसके आगे to लिखा हुआ है, यानि कुल दो vouchers में mistake हुई है, और इन में किस तरह की mistake है, वो नीचे अलग-अलग heading में दिखाई दे रही है, इन heading के आगे संख्या भी लिखी है, कि इस तरह की mistake कितने voucher में हुई है, यहां पर एक महत्प होती है, और इसकी वज़ो यह है, जैसा कि अभी हमने आपको बताया था कि एक invoice में एक से ज्यादा mismatch हो सकते हैं, चलिए हम एक एक करके इने solve कर लेते हैं, इसमें से पहला है, mismatch due to tax amount modified in voucher, इसका मतलब है, voucher में tax amount में परिवर्तन के कारण हुआ mismatch, सरल भाशा में समझें, तो यह mismatch तब होता है, जब हम लापर वाही में या जल्दबाजी में CGST, SGST या फिर IGST के लेजर में गलत text type चुन लेते हैं, या voucher में CGST और SGST में से केवल एक ही लेजर सिलेक करते हैं, या फिर CGST और SGST दोनों के अलग-अलग लेजर सिलेक ना करते हुए, दो बार CGST या दो बार SGST सिलेक कर लेते हैं, और entry को accept कर लेते हैं, इसका परिणम यह होता है कि हम stock item, लेजर या फिर किसी भी level पर जो tax rate सेट करते हैं, tax उसके हिसाब से calculate ना होकर गलत calculate हो जाता है, हम इस पर enterprise कर रहे हैं, आप देख सकते हैं, यहाँ पर दो vouchers दिखाई द रहे हैं, हम इसमें पहला transaction देखते हैं और पता करने की कोशिश करते हैं कि इसमें क्या mistake हुई है, यह देखिए, यहाँ सबसे उपर वाली line में दिखाई दे रहा है कि हमने संदीप traders से tax हित कुल 2,600,000 का माल खरीदा है, जिसमें tally की calculation के हिसाब से 30,600 रुपए tax included है, और हम ने जो transaction record किया है, उसके हिसाब से भी tax 30,600 रुपए ही है, यानि इसमें कोई difference नहीं है, तो ये तो ठीक है, चलिए अब नीचे देखते हैं, यहाँ इस purchase पर tally की calculation के हिसाब से 15,300 रुपए central tax लगना चाहिए था, पर हमने 30,600 रुपए central tax लगा दिया है, और यही कारण है क यानि हमने 15,300 रुपए tax ज्यादा लगा दिया है, इसी तरह 15,300 रुपए state tax लगना चाहिए था, पर state tax में हमने कुछ भी नहीं लगाया है, और यही कारण है कि difference में tax का पूरा amount 15,300 लिखा दिखाई पड़ रहा है, अब अगर हमें यहाँ ज्यादा कुछ समझ नहीं आ रह करते हैं, उसके लिए control के साथ enter की प्रेस करेंगे, यह देखे, voucher alteration screen आ रही है, यहाँ तो हमने cgst और sgst तोनों के लेजर्स लगाए हैं, और tax भी ठीक से ही calculate हुआ है, फिर भी इस प्रकार का mismatch क्यों आ रहा है, चूंकि tally इस mismatch में बता रहा है कि sgst नहीं लगाया गय है, तो चलिए पहले हम sgst पर जाकर control के साथ enter प्रेस करते हैं, और देखते हैं कि उसमें क्या समस्या है, यहाँ पर हम उपर से check कर लेते हैं, यह देखे, name सही है, under में हमने duties and taxes group select किया है, यह भी सही है, type of duty oblique text में gst लिया है, यह भी सही है, पर यहाँ देखे, text type में हमने state text के स्थान पर central text select कर रखा है, जिसके कारण central text दो बार calculate हो रहा है, हमेशा याद रखे, cgst के लिए central text, sgst के लिए state text और igst के लिए integrated text select करना चाहिए, चलिए हम इस mistake को ठीक कर लेते हैं, अब इस voucher को save कर लेंगे, यह देखिए, दोनों transaction में जो mismatch थे वो ठीक हो गए हैं, और यहाँ से चले गए हैं, अब आप सोच रहे होंगे कि हमने तो एक voucher में mistake ठीक की, तो दूसरे की अपने आप कैसे ठीक हो गई, तो ऐसा इसलिए हुआ है, क्योंकि दूसरे transaction में भी, s SGST के laser में यही समस्या थी, अब जैसे ही हमने SGST का laser ठीक किया, दूसरी voucher का mismatch भी अपने आप ठीक हो गया, अब हम skip की press करके बाहर चलते हैं, यह देखिए, हमने यह वाला mismatch solve कर लिया है, फिर भी यह यहाँ पर दिखाई पढ़ रहा है, हम skip की से वापस बाहर चलते हैं अब फिर से invoices with mismatch in information पर चलते हैं, यहाँ आप देख सकते हैं, हमने जो mismatch solve किया था, अब वो यहाँ से हट चुका है, अब यहाँ पर एक ही mismatch बचा है और वो है, information required for generating table-wise detail not provided, चलिए इस पर चलकर enter press करते हैं, इसमें लिखा है कि supplier oblique original invoice number is not specified, और exceed 16 characters and date is not specified, इसका मतलब यह है कि आपने इस transaction में supplier का invoice number और invoice date नहीं डाली है, या फिर invoice number 16 अंकों से अधिक का है, हम इस पर control के साथ enter press करेंगे, यह देखें, इस voucher में हमने गीता traders से जो purchase की थी, उसका invoice number और date नहीं डाली है, तो पहले हम गीता traders से जो invoice प्राप्त हुआ है, उसे देख लेते हैं, यह यहाँ पर आप देख सकते हैं, उसका invoice number 44 है, और invoice date तो April है, चलिए अब यहाँ पर हम supplier का invoice number और यहाँ उसकी date डाल देते हैं, और अब इसको accept कर लेंगे, यह देखिए, ऐसा करते ही mismatch solve हो गया, अब हम GSTR 1 report पर चलते हैं, यहाँ B2B में पहले से ही चार vouchers दिखाई दे रहे हैं, और uncertain transactions में एक transaction दिखाई दे रहा है, चलिए इस पर चलते हैं और देखते हैं कि इसमें कौन सा mismatch है, यहाँ पर एक mismatch दिखाई दे रहा है, mismatch due to tax amount modified in voucher, इस mismatch के बारे में हम आपको पहले समझा चुके हैं, चलिए इसे भी solve कर लेते हैं, इस transaction में CGST तो calculate हुआ है, पर SGST का amount नहीं दिखाई दे रहा है, यानि हम SGST का ledger select करना भूल गए हैं, हम SGST का ledger यहीं से select कर सकते हैं, उसके लिए enter press करेंगे, इस तरह की screen दिखाई देगी, एक बार और enter press करेंगे, अब SGST का ledger select करेंगे, और difference वाले column में से tax का amount देखकर यहाँ पर type कर देंगे, हम इसे control A से accept कर सकते हैं, पर हम आपको इस mismatch को ठीक करने की एक और method बताना चाहा रहे हैं, इसलिए escape की press करते हुए वापस पीछे चलते हैं, अब हम control के साथ enter press करके voucher open कर लेते हैं, यह देखे, हम SGST का ledger select करना भूल गए हैं, ऐसा तब हो जाता है जब हम voucher को जल्दी जल्दी में control A से save कर लेते हैं, यदि हम voucher में CGST, SGST या IGST select करना भूल जाते हैं, और enter press करते हुए voucher को accept करते हैं, तो हमें इस तरह की warning आती है, जिससे हम समझ जाते हैं कि हमने text के ledger select नहीं किये हैं, पर यदि हम voucher को control A से save करते हैं, तो इस तरह की कोई warning नहीं आती है और voucher accept हो जाता है, हम SGST का ledger select कर लेते हैं, और अब इस voucher को accept कर लेंगे, यह देखे, mismatch solve हो गया है, अब B2B में भी vouchers चार से बढ़कर पांच हो गए हैं, चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अब हम एक और mismatch, nature of transaction, taxable value, rate of tax modified in voucher को समझ लेते हैं, यह mismatch किस कारण से आता है, इसे हम एक उदारण से समझ लेते हैं, मान लीजिए हमने 2 अप्रेल को, अपने कस्टमर महक ट्रेडर्स को 20 अजार रुपे प्रतिनक के भाव से, LG TV 20 इंचेस के दोनग उधार बेचे, आईए इसका sales voucher बना लेते हैं, यह हमने sales voucher उपन कर लिया है, और जब हम उसका voucher बनाने गए, तब हमें ध्यान आया, कि पहले LG TV 20 इंचेस पर 18% GST था, जो की आज से ही चेंज होकर 28% हो गया है, तो हम transaction level पर ही, अभी tax rate चेंज करके बिल बना लेते हैं, अब transaction level पर tax लगाने के लिए, हमें F12 की प्रेस करके, modify tax rate details of GST को yes करना होगा, transaction level पर tax कैसे लगते हैं, यह हम आपको अपनी वीडियो नमबर 87, tax rate hierarchy में अच्छे से समझा चुके हैं, अब हम date change कर लेते हैं, यहाँ party select करेंगे, अब sales account select करेंगे, यह दिखिए sales account select करते ही, tax classification details की एक screen आ रही है, यदि आपकी screen भी इसी तरह की दिखाई पढ़ रही है, तो ठीक, और यदि इसकी जगह आपकी screen इस तरह की दिखाई पढ़ रही है, तो F12 प्रेस करें, अब यहाँ दिखाई पढ़ रहे options में से, allow override accessible value और override tax rate को yes करें, और इस screen को save कर लें, ऐसा करते ही आपकी screen भी इसी तरह की दिखाई देगी, आब इसके माध्यम से हम transaction level पर tax rate सेट कर सकते हैं, सबसे पहले nature of transaction में से हम not applicable सेलेक कर लेंगे, और यहाँ हम integrated tax के आगे new rate में 28% टाइप कर रहे हैं, और एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ रहे हैं, यहाँ LG TV 20 inches सेलेक करेंगे, यहाँ पर quantity और यहाँ पर rate, अब जैसे ही हम आगे बढ़ते हैं, एक छोटी सी screen आती है जिसमें taxable value डालने के लिए कहा जाता है, पर हमें इसमें कुछ भी डालने के आवशक्ता नहीं है, इसलिए हम एंटर प्रेस करके आगे बढ़ जाएंगे, अब GST के लेजर सिलेक करेंगे, यह देखिए 14% से CGST और 14% SGST केलकुलेट हो गया है, अब जैसे ही हम इस voucher को accept करने जाते हैं, तो एक छोटी screen आती है, और यह screen केवल ट्रांजिक्शन लेवल पर tax rate सेट करने के कारण आती है, इस screen के बारे में हम आपको tax rate hierarchy वाली वीडियो में detail में बता चुके हैं, हम Y या enter key प्रेस करके इस voucher को accept कर लेंगे, अब हम GSTR 1 पर चलते हैं और अभी हमने जो entry key है उसका effect देख लेते हैं, तो उसकी report हमें B2B में दिखाई देनी चाहिए, पर हम यहाँ देख सकते हैं कि B2B में तो पहले की तरह ही 5 voucher दिखाई पड़ रहे हैं, यानि कि अभी हमने जो entry key है वो यहाँ पर नहीं आई है, और ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि हमने transaction level पर tax rate सेट किया था, जिसमें voucher सेव करते समय ये वाली स्क्रीन आई थी, और हमने इसे enterprise करके accept कर लिया था, बस यही कारण है कि entry uncertain transactions में चली गई है, तो चलिए हम भी uncertain transactions पर चलते हैं, यह देखें यहाँ पर mismatch दिखाई दे रहा है, यानि कि voucher पर transaction level में GST details को modify किया गया है, चलिए देखते हैं कि इस प्रकार के mismatch को कैसे solve करते हैं, उसके लिए enterprise करेंगे, यह यहाँ पर महक traders को की गई sell दिखाई दे रही है, इसमें ये भी दिखाई दे रहा है कि हमने LG TV 20 inches के stock item पर 18% tax rate set किया था, पर इस voucher में हमने transaction level पर 28% tax लगाया है, अब यदि हम इसको यहीं से, जैसा है वैसा ही, यानि 28% के साथ ही accept करके GST return में शामल करना चाहते हैं, तो यहाँ दिखाई दे रहे, accept as is पर click करें, या इसका shortcut alter के साथ J की press करें, एक message आएगा कि क्या आप इसे जैसा है वैसा ही accept करना चाहते हैं, हम yes के लिए under press कर रहे हैं, यह देखिए ऐसा करते ही transaction mismatch से बाहर हो गया है, अब हम escape key से बाहर चलते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि B to B में transactions 5 से बढ़कर 6 हो गए हैं, तो दोस्तों इस वीडियो में और इसके पहले वाली वीडियो में, आपने कुछ mismatches को देखा और समझा कि वे किन गलतियों के कारण होते हैं और उन्हें कैसे solve करते हैं, इनके अलावा भी और भी कई तरह के mismatch हो सकते हैं, जिनने आप हमारे पताय अनुसार और अपने विवेक से resolve कर सकते हैं, mismatch solve करने के बाद आप अपने Chartered Accountant को अपनी कंपनी का डेटा पेश दे, इसके आधार पर वो पोर्टल पर GST Returns सब्मिट कर देगा,